ये इस हॉल में फटाक से बैठो जहां पे जगह है, या तो सामने वाले क्लास में शिफ्ट हो जाओ, दोनों में से एक करो। ऐसे खड़े रहने से कौन जगह देगा, ना रियल लाइफ में ना क्लास में। ऐसे खड़े रह के कोई जगह देता है क्या? बराबर है कि नहीं? जगह बनाना पड़ता है। हाँ। अगर सामने वाला भी हॉल है तो आप बाजू वाले क्लास में शिफ्ट कर सकते हो, वो भी अपना ही है, ठीक है। <clears throat> चलो बच्चों, we are starting in 1 minute 60 seconds to go. Just one more question before I start, जो मैं ऑलरेडी पूछ चुका हूँ, अभी थोड़ा स्टूडेंट कंपोजिशन चेंज हुआ इसलिए। कितने स्टूडेंट्स के बाद अभी भी नोट्स का हार्ड कॉपी है? ये नोट्स का हार्ड कॉपी है, ऐसे कितने लोग हैं? ठीक है, तो मेजोरिटी लोगों के पास नहीं है, मतलब आप बाद में कलेक्ट करोगे ना, आज करोगे ना? Good afternoon friends. So I, Vinod Reddy, welcome all of you to this super interesting subject of very interesting level of CA curriculum. So सबसे interesting level कौन सा है CA का? Foundation, inter, final. Inter क्यों ये इंटरेस्टिंग है ये भी मैं आपको बताऊंगा आज थोड़ी देर के बाद, ठीक है बच्चों। वैसे तो आपको आदत रहेगी कि सर फाउंडेशन में यही बोले रहेंगे कि फाउंडेशन सबसे इंपॉर्टेंट है, फाइनल में यही बोलते हैं कि अब ये तो लास्ट स्टेज है, इंटर में बोल रहे हैं इंटर सबसे इंपॉर्टेंट है, बट मैं आपको लॉजिक के साथ बताऊंगा कि ये आपके जिंदगी का इनफैक्ट सबसे इंपॉर्टेंट टाइम क्यों है। थोड़ी देर में मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो I welcome all of you to this very interesting subject of the most important level of CA curriculum. Okay, this cost and management accounting is the name of the subject. It is paper number 4. Paper number 4. Like everyone knows, CA intermediate level पे अभी दो ग्रुप है। पहले भी दो ग्रुप हुआ करते थे, बट पहले दो ग्रुप में 4 प्लस 4 8 सब्जेक्ट हुआ करते थे, बराबर है। अब कितने सब्जेक्ट्स है? 6 सब्जेक्ट्स है, 3 प्लस 3। तो ये costing ग्रुप 1 में है या ग्रुप 2 में है? ग्रुप 2 में है ऑब्वियसली, ओके। बट आज आप लास्ट टाइम बोले जिंदगी में कि सर ये ग्रुप 2 में है, आप बोलोगे सर सीए इंटरमीडिएट में हमें 6 सब्जेक्ट है। क्या बोलोगे? सीए इंटरमीडिएट में 6 सब्जेक्ट है। ग्रुप 1 ग्रुप 2 ऐसा कुछ मुझे पता नहीं है। 6 सब्जेक्ट में मुझे मिनिमम 300 मार्क लाना होता है पास होने के लिए, एंड मैं 400 लाके रहूंगा कम से कम, बराबर है। आप ये नहीं बोलेंगे कि भाई मैं ग्रुप 1 ही करूंगा, ग्रुप 2 करूंगा। अब आपको लग रहा है ऐसे क्यों सर, इसके पहले तो कई सारे स्टूडेंट्स हमने देखे जो बोलते थे कि भाई मैं ग्रुप 1 क्लियर हो गया, मैं ग्रुप 2 क्लियर हो गया, मैं ग्रुप 1 पहले करूंगा, ग्रुप 2 बाद में करूंगा। तब क्योंकि आर्टिकलशिप के लिए आप एलिजिबल होते थे, एक भी ग्रुप पास हो गए तो। अब ऐसा कुछ होने वाला है क्या? नहीं। तो जब तक आप दोनों ग्रुप पास नहीं होते हो तब तक you are not eligible for articleship. तो अब बोलने का कि सर सीए इंटरमीडिएट में एक ही ग्रुप है 6 सब्जेक्ट का। कितने सब्जेक्ट का? 6 सब्जेक्ट का। पहले 8 सब्जेक्ट थे, अब कितने सब्जेक्ट्स है? 6 सब्जेक्ट्स। ओके, अच्छा ये कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग जो सब्जेक्ट हम डिस्कस करने जा रहे हैं, ये पहले सिलेबस में था क्या? पहले सिलेबस में था क्या? कितने मार्क्स के लिए था? 100। आप कितने मार्क्स के लिए? 100। तो इसमें कोई चेंज नहीं है। आपको लगेगा कि सर इंटरनल कोई चेंजेस है क्या? तो इंटरनल चेंजेस है, इंटरनल चेंजेस है, सब्जेक्ट के अंदर चेंजेस है। सर कुछ एडिशन है क्या? कोई एडिशन नहीं है। सर कोई डिलीशन है क्या? Yes, there is a deletion. एक चैप्टर था कॉन्ट्रैक्ट costing. कौन सा? कॉन्ट्रैक्ट costing. पहले एक चैप्टर हुआ करता था जॉब एंड कॉन्ट्रैक्ट costing, ऐसा एक चैप्टर था। अब उस चैप्टर का नाम है जॉब costing. अब उस चैप्टर का क्या नाम है? जॉब costing. तो हाफ चैप्टर निकाल दिया, ऐसे आप बोल सकते हो। सिलेबस से it has been deleted, half chapter has been deleted from syllabus. Plus there is one change. और क्या चेंज है? पहले, इसके पहले, ओके, मतलब जो नवंबर 23 को भी CA inter costing का पेपर लिखेंगे उनके लिए there are no multiple choice questions, there were no multiple choice question. पूरा का पूरा 100 मार्क्स का डिस्क्रिप्टिव पेपर हुआ करता था।
ऑप्शन के साथ 120 मार्क का रहता है, समझ रहा है क्या? तो 120 मार्क का पेपर डिस्क्रिप्टिव हुआ करता था। अब इट इंक्लूड्स 30 एमसीक्यूज, 30 एमसीक्यूज, 30 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रहेंगे बच्चों। तो 70 मार्क्स का डिस्क्रिप्टिव एंड 30 मार्क्स का एमसीक्यू बेस्ड पेपर रहेगा। एंड एमसीक्यू में तो हम सब लोग एक्सपर्ट है यार। एंड एमसीक्यू में जो लोगों ने मेरा सीए फाउंडेशन किया है वो तो जानते हैं कि भाई हम एमसीक्यू कैसे डील करते हैं। यस और नो? यस और नो? एमसीक्यू के लिए ज्यादा और कंसेप्चुअल क्लैरिटी की ज्यादा जरूरत है क्या as compare to descriptive? Yes, क्योंकि डिस्क्रिप्टिव में आंसर करेक्ट है, थोड़ा रॉन्ग है, थोड़ा करेक्ट है, ऐसा कुछ होता है। एमसीक्यू में होता है क्या थोड़ा रॉन्ग है, बस ए, ए लिख ही रहा था, बी को टिक कर दिया, उसके बाजू में ही है, ऐसा होता है क्या? नहीं, उसमें दो ही आंसर है, एक करेक्ट आंसर और दूसरा रॉन्ग आंसर। थोड़ा करेक्ट ऐसा कुछ है नहीं। बट डिस्क्रिप्टिव पेपर में क्या रहता है? डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन है, समझो समझो एक क्वेश्चन पूछा गया आपको कि भाई find out, uh, overhead distribution, calculate labour hour rate. समझो आपने ओवरहेड डिस्ट्रीब्यूशन करेक्ट कर लिया, लेबर आवर रेट में मिस्टेक हो गया। हो सकता है कि आपको 10 में से 6 मार्क मिलेंगे, हो सकता है कि 10 में से 4 मिलेंगे। स्टेप वाइज मार्क्स होते हैं क्या? लगता है आपको स्टेप वाइज मार्क्स होते हैं या नहीं होते? होते। डिस्क्रिप्टिव पेपर में स्टेप वाइज मार्क्स होते, बट एमसीक्यू में ऐसे कुछ है क्या? नहीं। तो now that conceptual clarity has become extremely important then, कि हम भाई कितना अच्छे से सब्जेक्ट हम समझते, कितना अच्छे से हम सब्जेक्ट को समझ सकते, करेक्ट और नॉट? तो आप बताओ, आपको कोई यहाँ पे जो आके बैठे, यहाँ पे कितने सिटी से, कि न जाने कितने स्टेट से यहाँ पे थाउजेंड स्टूडेंट्स आके बैठे, तो आप मुझे बताओ, आप यहाँ पे टाइम पास करने तो नहीं आए ना? टाइम पास करने आए क्या, या नाच गाने आए क्या? यहाँ पे क्या करने आए फिर? पढ़ने आए ना सिर्फ, एंड पढ़ पढ़ के थक गए तो और थोड़ा पढ़ेंगे, करेक्ट और नॉट? पढ़ पढ़ के थक गए तो और थोड़ा पढ़ेंगे, और क्या करेंगे यार, करेक्ट और नॉट? हम लोग अपने जिंदगी का सबसे इंपॉर्टेंट लेवल के साथ डील कर रहे हैं, करेक्ट और नॉट? और वो कौन सा है? सीए इंटरमीडिएट। अब आपको लगेगा कि सर क्या सस्पेंस रख रहे हो सर, क्यों सीए इंटरमीडिएट इंपॉर्टेंट है? अच्छा मुझे बताओ, आप इसके पहले सीए फाउंडेशन में थे या ग्रेजुएशन में थे? कुछ लोग आप में से, आप में से सब लोग या तो सीए फाउंडेशन पास थे या बीकॉम, बीबीए, कुछ तो आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है। Maximum of you have passed CA foundation exam, right? अच्छा बताओ, आपका जो क्लासमेट है जो कोई सीए फाउंडेशन फेल हुआ, पास नहीं हो पाया, वो कहां है आज? क्या कर रहा है आज? रहेगा कोई क्लासरूम में रिवीजन बैचेस वगैरह करता रहेगा, या रहेगा यूट्यूब पे, करेक्ट और नॉट? कोई बूस्टर रिवीजन, कॉम्प्रिहेंसिव रिवीजन करता रहेगा, मतलब वो क्लासरूम में ही है बेसिकली, आज क्लासरूम में है। एंड तुम कहां हो? तुम भी क्लासरूम में हो, सिर्फ फर्क है कि तुम CA inter की क्लास में हो, वो अभी तक फाउंडेशन के क्लास में। अच्छा, इसके पहले तुम जब ट्वेल्थ में थे, वो ट्वेल्थ जो पास हो गया वो सीए फाउंडेशन में आया, जो बाई चांस फेल हो गया, समझो ऐसे तो होता नहीं है ट्वेल्थ में कोई फेल, बट हो गया, वो कहां है?
ट्वेल्थ में ही पढ़ाई कर रहा है। बट इसके बाद में अब जो एग्जाम आप देने जा रहे हो सीए इंटरमीडिएट, अब ऐसा नहीं होगा कि पास होने वाला भी क्लास में है, फेल होने वाला भी क्लास में है। समझ रहा है कि मैं क्या बोल रहा हूं? आप में से पास होने वाला कहां जाएगा? आर्टिकलशिप में जाएगा, डायरेक्ट कॉर्पोरेट वर्ल्ड को एक्सपोज हो जाएगा। समझ रहा है कि नहीं? उसके पापा जब उसको फोन करेंगे कि बेटा कहां है, वो बोलेगा पापा ऑडिट करने दिल्ली आया, अभी मेरा पंद्रह बीस मिनट में फ्लाइट है, ओके आपको एक घंटे डेढ़ घंटे में पुणे एयरपोर्ट से फोन करता हूं पापा पहुंच के। आपके पापा तो आधे गांव को बता देंगे, बराबर है या नहीं? यस और नो? हो सकता है कि आपका ये शेड्यूल रहेगा, एक साल के बाद आप जो पास होने वाला बंदा यहां पे रहेगा एंड जो फेल होने वाला कहां रहेगा? पप्पा बूस्टर रिवीजन, पप्पा प्रेस्टीज पॉइंट के सामने कच्ची दाबेली खा रहा हूं, है या नहीं? पापा इधर जूस पे राइट पी रहा हूं अभी, थोड़ी देर के बाद बूस्टर रिवीजन है, बैठता हूं पढ़ाई करते लाइब्रेरी में, है या नहीं? तो डिफरेंस तो रहेगा ना बच्चों, करेक्ट है? कब एग्जाम देने जा रहे हो आप सीए इंटरमीडिएट का? सीए इंटरमीडिएट का एग्जाम कब देने जा रहे हो आप? मई 24, बराबर है ना? मई 24 में आप में से I know कुछ बच्चे नवंबर 24 भी लिखने वाले, डायरेक्ट एंट्री वाले, ओके। सो मई 24 सीए इंटरमीडिएट एग्जाम देने वाले आप, ओके। तो ये बैच किसके लिए एप्लीकेबल है वो बता रहा हूं मैं। मई 24 एग्जाम के लिए कोई लिख रहा है एप्लीकेबल, नवंबर 24 के लिए एप्लीकेबल, ओके। ये बैच जो भी रिकॉर्ड होगा उसके लिए इट इज एप्लीकेबल। जो सीएमए का इंटरमीडिएट का एग्जाम लिखने वाला है उसके लिए भी applicable, barring one chapter, barring one chapter जो मैं आपको सेपरेटली पढ़ाऊंगा। समझ रहा है मैं क्या बोल रहा हूं? So this batch is for CA intermediate as well as CMA intermediate, November as well as May exam, mainly May 24 exam. But आप में से कुछ बच्चे ऑब्वियसली नवंबर 24 भी लिखने वाले, उनके लिए ये एज इट इज एप्लीकेबल है। समझ रहा है बच्चों ये? ओके। आपको एक बात बताओ बच्चों, आपको लग रहा है कि सर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस इंट्रोड्यूस हुए, इसकी वजह से आपने कुछ चेंजेस किए क्या? फिर आपको बता दूं बच्चों, मैं जब से सीए इंटर पढ़ाता हूं, ओके, तब से मेरे बुक में एमसीक्यूज है, even though it was not in the syllabus, even though it was not in the syllabus. In fact last batch में मैंने जोकिंगली ये भी बोला था कि मैं आपको एमसीक्यू भी कवर करवाऊंगा, बाई चांस कभी इंस्टीट्यूट का मूड बन गया कि इसमें भी एमसीक्यू डालेंगे तो अपना बैच तो वैसे भी एप्लीकेबल हो जाएगा, तो इंस्टीट्यूट ने एमसीक्यू डाली दी इस चैप्टर में या इस सब्जेक्ट में भी। पहले सिर्फ चार सब्जेक्ट में एमसीक्यू हुआ करते थे, पता है क्या आपको ये? आठ में से चार सब्जेक्ट में पहले भी एमसीक्यू थे। कितने सब्जेक्ट में? चार। आठ में से चार सब्जेक्ट में एमसीक्यू थे पहले भी, बट costing में नहीं थे। बट अब costing में भी multiple choice questions are going to be asked which are already covered, and अब स्पेसिफिकली आईसीएआई ने एमसीबी, एमसीक्यूज इंट्रोड्यूस कर दिए, तो इसलिए मैंने एमसीक्यू, एमसीक्यू का क्वांटम अपने स्टडी मटेरियल में और बढ़ा दिया। आप समझ रहे हो क्या बच्चों? तो इसके बाद में जब भी और कुछ एमसीक्यूज इशू हो जाएंगे, जो भी कोई सोर्स से मिल जाएंगे, हम सब आपको इशू करते रहेंगे, राइट। या जो फेस टू फेस अटेंड कर रहे हैं उनको हार्ड कॉपी के फॉर्म में, जो ऑनलाइन है, राइट, उनको हम Telegram, Vinod Reddy Telegram channel आज क्या ज्वाइन कर लेना बच्चों। मुझे कोई सब्सक्राइबर बढ़ाने का शौक नहीं उसमें, आपके लिए इंफॉर्मेशन, मैं उसमें डांस के वीडियो नहीं डालता हूं, सिर्फ फ्री रिसोर्स डालता हूं। क्या डालता हूं?
फ्री रिसोर्स जो आपको काम में आता है। समझ रहा है क्या? फॉर एग्जांपल मुझे कोई समझो, अ, नया पेपर इंस्टीट्यूट का अलग टाइप का क्वेश्चन मिल गया मुझे, ओके, वो सॉल्व करके मैं सॉल्यूशन के साथ वहां पे डाल रहा हूं। अगर आप आज Vinod Reddy Telegram channel open करके देखोगे, उसमें पिंड फाइल जाके देखो तो आपको दिखेगा कि मैंने लास्ट बैच का हर एक चैप्टर का जो मैं क्लास में लिखता हूं नोट्स, जो कि 120 पेज हो जाता है, कोई चैप्टर 130 पेज हो जाता है, कोई 160 पेज होता है, वो हर चैप्टर राइट आपके Telegram चैनल पे मैंने भेजा हुआ है। तो बाय चांस आपका क्लास में कुछ मिस हो जाता है, यहां पे लिखना रह गया, ओके, कुछ कॉपी करना रह गया, तो आपको वो Telegram पे एज इट इज मैंने जो क्लास में लिखा है वो आपको मिल जाता है। आप समझ रहे हो क्या बच्चों? तो सबसे नंबर वन आपको क्या करना है बोलो, Telegram चैनल ज्वाइन करना है। क्या Telegram चैनल का नाम? ca Vinod Reddy. समझ में आ रहा है? ये Telegram चैनल ज्वाइन कर लेना है। अगर आपको नहीं मिल रहा है तो यहाँ पे क्यूआर कोड कहीं पे मिल जाएगा आपको, या आपके बुक पे भी क्यूआर कोड मिल जाएगा, ओके। या ca Vinod Reddy Instagram पे जाओ, वहां पे ऐसे लिंक ट्री होता है, उसमें भी आपको सब लिंक्स मिल जाएंगे। बट प्लीज ज्वाइन कर लेना। एंड उसमें मैंने वॉल्यूम वन, ये अपना सीए इंटरमीडिएट का वॉल्यूम वन बुक है, ये है वॉल्यूम टू और ये है वॉल्यूम थ्री, ओके। तो इतना बुक्स अपने को सिर्फ सीए तीन सब्जेक्ट के नहीं है, एक सब्जेक्ट का बुक है, okay, cost and management accounting. तो ये अराउंड, ये चलो नंबर ऑफ पेजेस में आपको डरा नहीं रहा अननेसेसरी, तो ये तीन बुक है, तो ये आपको शायद समझता ही होगा कि कितना अपना costing का सिलेबस है। अच्छा बच्चों बताओ, आपको अगर कोई ऐसे बोले कि चलो मैं आपको शॉर्टकट में आ, बीस घंटे में पूरा costing करवाता हूं एंड आपको अस्सी मार्क्स आएंगे, ऐसा कोई बोलेगा तो? ऐसा कोई बोलेगा तो आपको यूट्यूब पे मिल जाएगा वीडियो, मैं दिखाऊं क्या? इनफैक्ट मैं भी बोल देता हूं कभी कभी, इतना कर लो, है कि नहीं, हो जाएगा इस बार अस्सी पार। आप समझ रहे हो क्या? आपको लगता है कैसे होता है? ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। हाँ, बट किसी ने Regular Batch ऑलरेडी किया हुआ है उसको सिखाया जा सकता है सिक्सटी आवर्स में। कितने आवर्स में? सिक्सटी आवर्स में। जो टू हंड्रेड आवर्स में मैं आपको यहां पे पढ़ा रहा हूं, मैं आपको सिक्सटी आवर्स में रिवाइज करवा सकता हूं ना। जैसे कि आई एम श्योर आप में से बहुत सारे बच्चे हैं जिन्होंने मेरा सीए फाउंडेशन का कॉम्प्रिहेंसिव रिवीजन किया था। जो मैं दो सौ घंटे मैथ्स पढ़ाया Regular Batch में, वो सिक्सटी आवर्स में मैंने क्वेश्चन सॉल्व करवा के लिए थे कि नहीं उतने? सिक्सटी आवर्स में एक भी, एक भी वैरायटी ऑफ क्वेश्चन छोड़ा नहीं था, वो सिक्सटी आवर्स में सब कुछ कवर था, एक वैरायटी का भी क्वेश्चन छोड़ा नहीं था। बड़ा बताओ बच्चों, कोई जिंदगी में पहली बार वही कर रहा है, थोड़ा सा वो फास्ट लग सकता है कि नहीं उसको? No doubt I am not saying कि कंप्लीटली इनएप्लीकेबल है, बट कहीं ना कहीं पहले अगर आप पढ़ के आए तो वो बैच ज्यादा यूजफुल है ना। तो ये अपना कौन सा बैच है अभी जो आज चालू होने जा रहा है, बोलो? Cost and management accounting Regular Batch. कौन सा बैच? यहां पे मैं आपको स्क्रैच से सिखाऊंगा। स्क्रैच से मतलब व्हाट इज कॉस्ट से चालू करूंगा। कहां से? व्हाट इज कॉस्ट। आपके दिमाग में कंसेप्ट घुसने तक मैं आपको यहां पे पढ़ाऊंगा। आपको लगता है कि कुछ लोगों को लगता है नहीं सर इतने भीड़ में हजार बच्चों में आप हमको कहां पे ध्यान देंगे। आप दो चार दिन देखो मैं कैसे कैसे ध्यान देता हूं, देखो। ओके, आज तो मैं थोड़ा सा आपको, आज मैं देखो फॉर्मल ड्रेस पहन के आया, अच्छा अच्छी बातें कर रहा हूं, है कि नहीं, बट इतना अच्छा भी मैं नहीं हूं।
आप समझ रहे हो? बट इतना खराब भी नहीं हूं, जहां तक मैं यहां पे हूं मैं थोड़ा सा डिसिप्लिन मेंटेन करने की कोशिश करूंगा। क्या लगता है आपको, उतना डिसिप्लिन होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? डिसिप्लिन मेंटेन होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? या नाच गाना होना चाहिए? नाच गाना कभी तो बहुत थक गए तो ठीक है यार, है या नहीं? कभी तो बहुत थक गए तो। बट अपना क्या हुआ है, अपन सेल्फ क्लेम्ड थक गए और अपन सेल्फ क्लेम्ड हार्ड वर्किंग है, अपन सेल्फ क्लेम्ड कंसिस्टेंट है, डेडिकेटेड है। कैसे, किसने बताया आपको? खुद ही डिक्लेयर कर दिया रोज Instagram पे देख देख के। Life of a CA student is not easy, है कि नहीं? हाफ सीए, हाँ बराबर है कि नहीं? It's not an easy job to be a chartered accountant या to be a CA student, day and nights, बराबर है कि नहीं? Thousands of pages, hundreds of sections, thousands of sub sections, hundreds of clauses, sub clauses, an ordinary person cannot do it. Rest of the abnormals are chartered accountants. ऐसा ऐसा कुछ तो लोग स्टेटस अपलोड करते, इधर देखो मेरे पास देखो यार, है कि नहीं? बाद में देखो उसको, है ना, है कि नहीं? अरे यार मैं इतना आज फॉर्मल ड्रेस पहन के आया, दाढ़ी को कलर करके आया, है कि नहीं? और आप लोग उसको देख रहे हो यार, कमाल है यार, है कि नहीं? दो चार दिन के बाद ये जब सफेद हो जाएगी तब देखना यार उसको यार। आज तो मुझे बोलो ना यार सर आप अच्छे दिख रहे हो करके। ओके चलो, तो मैं बोल रहा था कि हम सेल्फ क्लेम्ड हार्ड वर्किंग नहीं रह सकते बच्चों, हमें एक्चुअल में हार्ड वर्किंग, हार्ड वर्किंग बनना पड़ेगा to clear CA intermediate exam. Okay, generally क्या होता है हमारे साथ में, ओके, हमें कोई तो बताता है, सीए स्टूडेंट्स को जनरली कोई तो बताता है कि तुम बहुत हार्ड वर्किंग हो, क्योंकि उसमें उसका भी एक थोड़ा मोटिव होता है, क्योंकि जनरली अपन किसकी तारीफ करें तो रिटर्न में वो तारीफ ही करता है ना, बराबर है कि नहीं? मैं रोज उसको बोलूं क्या हार्ड वर्किंग, क्या हार्ड वर्किंग, क्या डेडिकेटेड, वो मुझे बोलने वाला है कि तुम पागल हो, बराबर है कि नहीं? वो मुझे क्या बोलेगा, अच्छा ही है, are you getting this? But मेरा वो नेचर नहीं है भाई, मैं बहुत बहुत स्ट्रेट मुंह पे रियलिटी बता देता हूं। आप समझ रहे हो? आप में से बहुत सारे लोगों ने सुना भी होगा कहीं, बहुत मुंह पे रियलिटी बता देता हूं मैं, क्योंकि ultimately what matters my friends is result. ये जो पूरा शो चल रहा है, समझ रहा है, ये बैचेस आप अटेंड कर रहे हो, ये इतना बड़ा लाइटिंग है यहाँ पे, ऑनलाइन ऑफलाइन नोट्स, ये वो, ये सबके स्पॉन्सर्स कौन है भाई? कौन है स्पॉन्सर्स इसके? तुम कहां हो यार, तुम्हारे माँ बाप है, है या नहीं? ये सबके स्पॉन्सर्स कौन है? तुम्हारे माँ बाप है। तो अपन उनके साथ चीट नहीं कर सकते यार। स्पॉन्सर्स को जो चाहिए वो अपने को देना पड़ेगा, और उनको क्या चाहिए? उनको चाहिए रिजल्ट। उनको ये नहीं चाहिए कि मेरा बच्चा नाच रहा है, करेक्ट और नॉट? एंड बच्चा क्यों नाच रहा है? क्योंकि बच्चों को बताया गया बार बार कि तुम बहुत हार्ड वर्किंग हो, तुम बहुत हार्ड वर्किंग हो, तुम बहुत डेडिकेटेड हो। एंड बच्चा खुद बोल रहा है कि I am very dedicated, and उसको लग नहीं रहा है कि वो झूठ बोल रहा है, उसको यही लग रहा है कि वो सच बोल रहा है। क्यों? क्योंकि बार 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 बताया गया उसको वही कि तुम कौन-, अच्छा मुझे बताओ, चलो यूपीएससी का कितने लोग बैठते और कितने पास होते बताओ? कितने लोग बैठते और कितने पास होते? एक परसेंट पास होते क्या, या उससे कम होते? उससे कम। अच्छा, अभी थोड़ी दिन पहले महाराष्ट्र में एक तलाटी का एग्जाम था, तलाटी समझता है क्या आपको? उसको चार सौ सीट के लिए सात लाख लोगों ने फॉर्म भरा था। पुलिस भर्ती जो रहता है ना कांस्टेबल, उसमें दो हजार सीट के लिए बारह लाख लोगों ने फॉर्म भरा है महाराष्ट्र में। समझता है आपको? कितना परसेंट हुआ? कितना परसेंट हुआ? अच्छा, आईआईटी एंट्रेंस में कितने लोग बैठते, कितने आईआईटी में जाते? दो तीन परसेंट या ज्यादा बोल रहा हूं मैं? बोलो बोलो बोलो, ज्यादा बोल रहा हूं। कितने लोग नीट का तैयारी करते हैं और कितने लोग उसमें से एमबीबीएस को जाते हैं? कैसे सीए का exam toughest in the world हुआ? कैसे हुआ बताओ ना, कैसे हुआ? सेल्फ क्लेम्ड। रोज अपने को बताया गया, रोज अपने को बताया गया कि ये टफेस्ट एग्जाम। मुझे बताओ पच्चीस परसेंट पास हो गए यार सीए फाउंडेशन, एंड सौ में से चालीस लोगों को तो खुद को मालूम था वो पास नहीं होने वाला है, बराबर है कि नहीं? यस और नो? तो साठ में से पच्चीस पास हो गए, कौन सा टफ एग्जाम है? बराबर है या नहीं? पचास साठ बंदे सीरियस थे थोड़ा बहुत, उसमें से पच्चीस पास हो गए, है या नहीं? ये टफेस्ट कोर्स हमारे साथ वो ये हुआ है। आपने वो मूवी देखा है क्या, दृश्यम? दृश्यम देखा रहेगा ना? अच्छा, वो दृश्यम में जो भी हो तबू को जो भी लोग आके बोलते हैं ना कि ये दो तीन तारीख को या जो भी है दो अक्टूबर तीन अक्टूबर का इधर ही था, बोलते कि नहीं? अच्छा मुझे बताओ कितने लोग बोलते हैं वो थिएटर वाला आके बोलता है कंफर्म इसने आके मूवी देखा है उस डेट को, बोलता है कि नहीं वो? अच्छा, वो एटीएम वाला उधर प्रूफ दिखता है। अच्छा, वो बस वाला क्या बोलता है, कंफर्म वो सत्संग अटेंड करने आया था, करेक्ट। और पाव भाजी वाला वही बोलता है, बराबर है कि नहीं? अच्छा मुझे बताओ, ये वो लॉज वाला भी यही बोलता है, बराबर है कि नहीं? ये इधर आके रुके थे। अच्छा, पांच छह एविडेंसेस है ना। अच्छा मुझे बताओ, सब लोगों के मुंह पे कॉन्फिडेंस रहता है कि वो सच बोल रहे। अच्छा, वो सच बोल रहे हैं या झूठ बोल रहे हैं, उनको खुद को क्या लगता रहता है? वो सच बोल रहे हैं, इसलिए उन, उनके कॉन्फिडेंस बहुत ज्यादा रहता है, क्योंकि उनको मालूम होता है कि वो सच बोल रहे। अगर वो उनको मालूम होता झूठ बोल रहे हैं तो कहीं ना कहीं फेस, फेशियल एक्सप्रेशन पे, बॉडी लैंग्वेज में आ ही जाता ना उनको बता। अच्छा, वो सच बोल रहे थे क्या एक्चुअल में? झूठ बोल रहे, करेक्ट और नॉट? बट वो झूठ बोल के भी उनको क्यों लग रहा है कि वो सच बोल रहे?
कि उनको बताया वैसे गया, उनको तीन चार सोर्सेज से बताया गया, वो बस स्टॉप पे मिला उनको, अरे इनको नहीं मिले थे क्या अपन सत्संग अटेंड करने आए थे, अरे वो नहीं क्या हम लोग आपके साथ आए थे उस दिन वो थिएटर में बैठ के देखे, अरे क्या पाव भाजी आपकी अच्छी थी, वो नहीं क्या सत्संग अटेंड करने तब आ-, आए थे। तुम्हारे साथ भी यही हुआ है, तुम्हें पता भी नहीं कि तुम झूठ बोल रहे हो कि सीए टफ है बोल के। क्यों तुम सीए टफ है बोल के बोल रहे हो? तुमको यही बताया गया चार बार, रोज बताया गया, अलग अलग सोर्सेज से बताया गया, Instagram यही बोल रहा है, Facebook यही बोल रहा है, टीचर्स यही बोल रहे हैं, करेक्ट और नॉट, बाकी के स्टूडेंट यही बोल, एंड स्टूडेंट, अच्छा सुनो, अपन अपने लिए इंटरनल बात है, कोई दूसरा आउटसाइडर आ गया ना तो मैं भी बोलूंगा ये CA student consistent, dedicated, hard working, determined, motivated, ऐसा वैसा। अपने लिए तो अंदर की बात है ना भाई, बराबर है कि नहीं? लोगों को अपन बोल भी लेंगे, अपने लिए तो मैं नहीं जानता क्या? अच्छा मैं स्टूडेंट, मैं आप पैदा होने के पहले से मैं पढ़ा रहा हूं इतने साइजेस ऑफ बैचेस के लिए, आप समझ रहे हो क्या? तुम्हारा पैदा होने का प्रोसेस जब चल रहा था ना, तब मैं प्रोसेस costing चल रहा था, है कि नहीं? तब मैं प्रोसेस costing पढ़ा रहा था, आप समझ रहे हो क्या? इसको अदरवाइज मत लेना भाई, जोक था। आप समझ रहे हो क्या? तो स्टूडेंट हार्डवर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है, ये मैं जानता हूं या नहीं जानता हूं? हमारी आधी जिंदगी, आधी से बड़ी ज्यादा जिंदगी स्टूडेंट के साथ गई है यार। My age is 41, I am teaching since last 20 years. 2004 से मैं पढ़ा रहा हूं, जून 2004 से, तो 19 साल से ज्यादा एक्सपीरियंस है तुमसे, ए तुम्हारे करीबन एज से ज्यादा। इज इट राइट और नॉट? तो डेफिनेटली मैं आपको कुछ गलत तो एडवाइस नहीं दे रहा हूं ना। तो सबसे पहले दिमाग से ये निकाल दो कि सीए टफ कोर्स है। समझा के मैं क्या बोल रहा हूं? सबसे पहले क्या दिमाग से निकाल दो, सीए टफ कोर्स है, ये दिमाग से निकाल दो, राइट। जो भी पास होता है, जो भी बंदा पास होता है, वो सिर्फ अपना, राइट, वो जो, अ, इमेज है वो और स्ट्रांग करने के लिए थोड़ा सा और बोल देता है कि ये बहुत ही टफ था, नहीं तो उसको इज्जत कौन देगा? वो बोलेगा नहीं रे कुछ नहीं है, कोई भी पास हो जाता है, उसको क्या इज्जत रही फिर, बराबर है कि नहीं? बट भाई अभी इतने साल के बाद ना ऐसा बच्चों को गलत गाइड करना अच्छा नहीं लगता यार। ये कोई टफ कोर्स नहीं है, कोई टफ कोर्स, पढ़ने वाला हर बंदा पास होता है, पढ़ने वाला हर बंदा। अब आप बोलोगे कि सर ये तो बड़ा कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट कर दिया आपने, दुनिया के लोग कंसिस्टेंट हार्ड वर्किंग बोलते हैं सर एंड फेल हो जाते हैं। अरे यार एक आधा एक्सेप्शन, एक का दुक्का एग्जाम्पशन, एक एक्सेप्शन छोड़ दो, बाकी मुझे ऑनेस्टली बताओ, कोई दिल पे हाथ रख के बोल सकता है कि अब मैं 100% अपना दिया, राइट, जो पॉसिबल था वो हर प-, चीज कर ली एंड मैं फिर भी फेल हो गया। ऐसे बहुत कम बंदे मिलेंगे आपको, आप समझ रहे हो बच्चों? ऐसे बहुत कम बंदे मिलेंगे कि जो बोल रहा है कि मैं सब कुछ कर दिया एंड फिर भी फेल हो गया। ऐसा नहीं होता है बच्चों, जो भी मेहनत करेगा डेफिनेटली पास हो जाएगा। अच्छा, उसके लिए आपके पास हर पॉसिबल फैसिलिटी है, हर पॉसिबल फैसिलिटी है, करेक्ट है? आप अभी जो भी बोल रहे हैं छह सब्जेक्ट का अपना एक ही ग्रुप ऐसा डिसाइड हुआ है ना, राइट? तो सबसे पहले तो मैं एक्चुअली ग्रुप वन ग्रुप टू एक डिस्कशन में कई बार इंट्रोडक्शन में बोल देता कि भाई तुमने ऐसे करना है वैसे करना है। अब सारा डिस्कशन खत्म, बराबर है ना? अपने को मई ट्वेंटी फोर में ca inter के छह सब्जेक्ट अपीयर करना है, छह सब्जेक्ट अपीयर करना है मई ट्वेंटी फोर एग्जाम में, एंड पास भी होना है, बराबर है? एंड जुलाई अगस्त में अपने को आर्टिकलशिप ज्वाइन करना है, जुलाई अगस्त में आर्टिकलशिप ज्वाइन करना है। अगले इंडिपेंडेंस डे को, राइट, तुम फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट चाहिए। क्या चाहिए? तुमने फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट चाहिए। आप समझ रहे हो बच्चों? तुम्हारे पापा तुमको फोन करके पूछेंगे अगले इंडिपेंडेंस डे को, बेटा दस हजार भेज दूंगा, तो आप पापा को बोलो पापा मुझे पंद्रह हजार का स्टाइपेंड है, आपको पांच हजार चाहिए तो बोलो, है कि नहीं? मेरा काम दस हजार में हो जाता है, आपका आपको और पांच हजार रुपए चाहिए तो आप ले सकते हो, पोलाइटली बोलना। आप समझ रहे हो क्या? कुछ माज मत करना हो पंद्रह हजार का। आप समझ रहे हो क्या बच्चों? क्योंकि आप ला, क्योंकि ये जो आप टाइम इन्वेस्ट कर रहे हो, आर्टिकलशिप करोगे, it's all investment my friends, you are meant for earning lakhs and crores of rupees, okay? सिर्फ इसके साथ फिलोसॉफी मत जोड़ो कि पैसा ही सब कुछ नहीं है, ऐसा भी है वैसा भी है, ये है, पैसा भी सब कुछ नहीं है। ये सिर्फ वही बोलता है जिसके पास दुनिया भर का पैसा है, बराबर है या नहीं? एंड जो लोग पैसा सब कुछ नहीं है बोल के मोटिवेशनल लेक्चर लेते ना, वो उस मोटिवेशनल लेक्चर के दो लाख लेते। उस मोटिवेशनल लेक्चर देने के लिए कितना चार्ज करते हैं? दो लाख चार्ज करते हैं। तो फिलोसॉफी मत जोड़ो, समझ रहा है क्या? मार्क्स लाओ, क्या लेके आओ? मार्क्स लेके आओ। अननेसेसरी फिलोसॉफी, अपना फिलोसॉफी के पीछे अपना इनकॉम्पिटेंस छुपाने का नहीं। किसके पीछे? फिलोसॉफी के पीछे अपना इनकॉम्पिटेंस छुपाने का नहीं, राइट? मार्क्स लेके आने का, समझ रहा है क्या? स्टेट मार्क्स, कोई रीजन काम नहीं करता है, कुछ नहीं करता है। आप समझ रहे हो क्या? कोई चालीस साल पहले का इंसान बोल रहा है कि नहीं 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 मैं भी बहुत पढ़ता था, वो प-, घर से सपोर्ट नहीं मिला, नहीं तो मैं भी सीए बनता हूं। कितना ध्यान से सुनते हो आप उसको? कितना ईमानदारी से बताओ, कितना ध्यान से सुनते हो आप? आप क्या बोलते हो? बस कर भाई, सीधा सीधा बोलना पड़ा है नहीं करके, करेक्ट और नॉट? वो सब बोलने की बातें हो गई यार। अब आज की डेट में तुम्हारे पास रिसोर्स कम है क्या भाई? तुम्हारे पास रिसोर्स कम है क्या? मैं इस सब्जेक्ट में आपको हर एक क्वेश्चन, हर कहां कोने में इंस्टीट्यूट ने कहीं दिया रहेगा वो भी क्लास में करवाऊंगा। मेरे कोई भी फाउंडेशन के स्टूडेंट को जाके पूछ लो, आप में से बहुत सारे स्टूडेंट है भी ऑलरेडी, आप बताओ भाई कुछ तो अपन छोड़ते हैं क्या यहाँ पे? आप समझ रहे हो क्या? सिलेबस का कोना कोना अपन सीखेंगे, okay, as far as costing is concern. आप समझ रहे हो बच्चों? कितने चैप्टर्स है इसमें पता है किसी को?
आईसीआई स्टडी मटेरियल देखा है कभी? आईसीआई स्टडी मटेरियल में 15 चैप्टर्स है। कितने हैं? 15 चैप्टर। तो ऑब्वियसली अपने नोट्स में भी 15 चैप्टर्स है। वो कैसे मैंने दिए हुए हैं यहाँ पे, क्या मैं बताऊंगा थोड़ी देर के बाद आपको बताऊंगा। ओके, चलिए आज का लेक्चर में आपको थोड़ा इंट्रोडक्शन लेते हैं, फिर थोड़ा सा सिलेबस एंड में स्टार्ट करेंगे। चलेगा ना बच्चों? चलेगा क्या? ओके, तो एंड बट, बट कल से आप ये एक्सपेक्ट मत करो कि रोज ही सर मोटिवेशन करेंगे, रोज ही कुछ इधर उधर की बातें बनाएंगे, बताएंगे, ऐसा वैसा, ये नहीं करेंगे अपन, ठीक है। एंड, uh, बाय चांस आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स है, बहुत सारे मतलब एक 20% तो आप में से लोग हैं जो आज, uh, डेमो अटेंड कर रहे हैं, बराबर है ना। वो लोग आज, uh, क्लास के एंड में, uh, शाम को डिस्कशन करेंगे कि मैंने यहाँ पे क्लास किया, मैं उधर किया, तेरा कैसा एक्सपीरियंस रहा, मेरा कैसा एक्सपीरियंस रहा, फिर वो डिसाइड करेंगे अरे यार वो तो बुढ़ा था, हाँ वो तो दिखने को अच्छा नहीं था। यहाँ मेरे भाई, मैं एकदम ईमानदारी से बताऊं आपको, आप में, में वो एबिलिटी ही नहीं है कि आप जज कर सको। आप में वो एबिलिटी ही नहीं है कि आप जज कर सको। आपने वो मूवी देखा है क्या, क-, रजनीकांत का कबाली? बहुत कम लोगों ने देखा रहेगा, बड़ा ही खराब पिक्चर है, ठीक है। मैं उसका जब ट्रेलर देखा था ना बच्चों, मुझसे ऐसा रहा नहीं जा रहा था कि कब वो मूवी आएगा। समझ रहा है कि मैं क्या बोल रहा हूं? रहा नहीं जा रहा था कि कब ये मूवी रिलीज होगा। आपने कोई मूवी का खराब ट्रेलर देखा है क्या आज तक? खराब ट्रेलर, खराब मूवी तो 100 है, 100 क्या हजार है, बॉलीवुड के 10 में से 9 तो फ्लॉप ही है आजकल, बराबर है कि नहीं? खराब ट्रेलर देखा है क्या बताओ? खराब ट्रेलर, ट्रेलर जनरली अच्छा ही होता है, ट्रेलर मूवी अच्छा हो या ना हो, तो आप एक लेक्चर के बेसिस पे आप जज करोगे, बड़ा मुश्किल काम है। आप समझ रहे हो? लगे तो एक काम करो, आपके पास कुछ costing के 4-5 क्वेश्चन लिखे हुए रहेंगे, तो आके मुझे क्लास के बाद पूछो, हाँ भाई प्रोसेस costing में कितने स्टेप, मार्जिनल costing में number of questions, total number of formula in standard costing, done, 9.5 out of 10। कौन, कौन जज कर रहा है? सीए फाउंडेशन में 203 मार्क, बराबर है कि नहीं? किसको जज कर रहा है? जो तुम्हारे पैदा होने से पढ़-, पहले से पढ़ा रहा है। अब यहां तक इतने साल में ये कट थ्रोट कंपटीशन वाले इंडस्ट्री में हम लोग यहां पे है, तो that belief, trust is very important my friends. आप समझ रहे हो क्या? अगर आप रोज होके आप टेस्टिंग मोड पे रहोगे तो उसमें ही 10 लेक्चर निकल जाएंगे, है या नहीं? तब तक तो मेरा एक चैप्टर, एंड मैं आई एम नॉट अ टीचर कि आपको, अ, खुश करने के लिए 10 दिन तक एंटरटेन करूं। मैं कल से सिलेबस पे उतराऊंगा। समझ में आ रहा है क्या आपको ये? कल से, इनफैक्ट आज लास्ट में ही थोड़ा पढ़ा ही लूंगा। आप समझ रहे हो क्या? तो हम लोग सिलेबस पे फोकस करेंगे बच्चों, समझ रहा है क्या? जो मैंने आपको नोट्स दिए हुए हैं, ये जो नोट्स है वॉल्यूम 1 2 3, ये नोट्स के बारे में मैं डिटेल में बताऊंगा आपको। बट ये जो नोट्स है ना, अगर आप ओपन करके देखोगे, बहुत सारे लोगों के पास है भी अभी, तो आप इसमें देखोगे तो कलर छोड़ के सब ब्लैक एंड व्हाइट है।
ये कवर छोड़ के, ये कवर छोड़ के सब ब्लैक एंड व्हाइट है। आपको एक बात बता दूं बच्चों, जो आईसीएआई का पेपर रहता है ना, वो भी ब्लैक एंड व्हाइट रहता है, वो भी ब्लैक एंड व्हाइट रहता है। एंड जिसपे अपन लिखते हैं ना आंसर शीट, वो भी ब्लैक एंड व्हाइट होता है। समझता है क्या? जो लिखना रहता है ब्लू या ब्लैक कलर से, वो अपने को रहता है। आप समझ रहे हो क्या? तो ये जो मैंने पेजेस बीच में ब्लैंक दिख रहे हैं क्या बहुत सारे, करीबन तुम्हारा आंसर शीट ऐसा ही रहता है। आईसीएआई का आंसर शीट ऐसा ही रहता है। आप समझ रहे हो क्या? तो अपन ऐसे ही पेपर पे प्रैक्टिस करेंगे। हम कोई टेबल में आंसर, ये आंसर, वो आंसर, मैंने खुद यहां पे कोई हिंट नहीं दिया है कि भाई यहां पे टेबल में फिल इन द ब्लैंक्स नहीं है। ओके, तो जैसे मैं आपको बताया कि इस बैच में सबसे इंपॉर्टेंट हमने इस बार लॉन्च किया है नो नोटबुक कंसेप्ट। कौन सा? No notebook concept. No notebook concept के दो प्राइम रीजंस है। ओके, सबसे पहले कि सुनो सुनो बच्चों, सबसे पहले कि आपको जो नोट्स, ओके, उसका आंसर कहाँ है ये ढूंढना नहीं पड़ेगा, क्योंकि जनरली costing में ना बच्चों सिलेबस कंप्लीट करते करते अगर लास्ट बैच आप देखोगे तो पांच नोटबुक भर जाते हैं दो सौ पेज के। कितने? पांच, पांच नोटबुक भर जाते हैं। तो फिर वो पांच नोटबुक में कौन सा चैप्टर कहां पे है, किसका आंसर कहां पे है, right, becomes difficult sometimes. Number one. Number two, class में costing का बैच हमेशा ही ये साइज में रहता है, कभी तो नहीं, समझता है क्या? तो अगर बेंच पे, एक बेंच पे तीन बच्चे बैठे हैं तो तीनों के नोट्स, तीनों के notebook, okay, it becomes again tough. तो अब आपके सामने सिर्फ क्या रहेंगे, तीन बुक रहेंगे, वो भी कल से सिर्फ वॉल्यूम वन ही लेके आओ, वॉल्यूम टू थ्री मत लेके आओ। अभी जिन्होंने नोट्स कलेक्ट किए कल से आप सिर्फ क्या लेके आओगे, वॉल्यूम वन लेके आओ। बट आपको ये रोज क्लास को लेके आना है बच्चों, सिर्फ वॉल्यूम वन लेके आओ फिर, ओके। तो इतना ही लेके आना है। साथ साथ में पेन, कैलकुलेटर, वो बेसिक चीजें आपको पता है, स्केल कंपलसरी है, pen, scale, pencil, calculator. Calculator जो नॉर्मल कैलकुलेटर होता है आप सबको पता है, ओके, वो आपको लेके आना है। इसमें मैंने क्या किया हुआ है, सब कुछ, everything I have given over here. Like last batch के नोट्स था, उसमें जो एमसीक्यू ऐड करके कुछ थ्योरी क्वेश्चन जो उन्होंने थ्योरी कुछ ऐड किया हुआ है वो ऐड करके मैंने आप जैसे कि एक क्वेश्चन है समझो यहाँ पे, ओके, मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे सॉफ्ट कॉपी के फॉर्म में भी। जैसे कि आप देखो ये आपके नोट्स का ही सॉफ्ट कॉपी मेरे पास है, दिख रहा है कि आपको ये? तो ये फर्स्ट चैप्टर है Basic Cost Concepts, ओके, ये आपको दिख रहा है क्या इसका थ्योरी जो भी कुछ है, क्या है क्या नहीं वो तो मैं डिटेल में सिखा दूंगा आपको बाद में। उसके बाद में ये कॉस्ट शीट दिख रहा है कि आपको ये, उसके बाद में स्टैंडर्ड फॉर्मेट, उसके बाद में एमसीक्यूज। अब देखो यहां पे आपको दिखेगा एक क्वेश्चन आया, व्हाट इज कॉस्ट, दिख रहा है क्या आपको ये? इसका आंसर मैं नीचे लिख के लूंगा, आप लिखेंगे खुद। उसके बाद में व्हाट इज costing दिख रहा है क्या आपको ये, ये लिख के लेंगे। उसके ये थियरी क्वेश्चन है कुछ। उसके बाद में क्लासिफिकेशन ऑफ कॉस्ट, ये क्लास में कंप्लीट करेंगे हम लोग, ओके। उसके बाद में ये कुछ क्वेश्चंस मैंने दिए हुए, इसका आंसर हम क्लास में कंप्लीट करेंगे। ध्यान दे रहे हो क्या बच्चों? इसी का हार्ड कॉपी आपके पास है, समझे क्या मैं क्या बोल रहा हूं? अब देखो ये अगला क्वेश्चन, ये थोड़ा बड़ा क्वेश्चन आ गया, इसको आंसर लिखने के लिए जगह छोड़ी है मैंने। कुछ लोगों का राइट, जब मैं बताया कि भाई ऐसा है तो वो बोले कि नहीं सर, बट उससे तो क्या हो रहा है, स्टूडेंट को हिंट मिलेगा आंसर का एंड उसका माइंड डेवलप होगा ही नहीं खुद से। कैसे नहीं, कहां है मुझे बताओ इसका हिंट?
बताओ मुझे ये क्वेश्चन का हिंट क्या है, क्या डिफरेंस है फिर? पहले सिर्फ ये क्वेश्चन एक बुक में रहता था और आंसर आप नोटबुक में लिखते थे, अब सिर्फ इसके नीचे लिखोगे। हाँ, मैं अगर इसका टेबल बना के देता पर्टिकुलर अमाउंट एंड उसमें आपको चार नंबर देता और दो नंबर आपसे भरवा के लेता तो वो हिंट होता। यस और नो? अच्छा, ये अगला क्वेश्चन है। ओके, ये देखो, ये अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट दिख रहा है क्या आपको? बताओ मुझे कहां हिंट है इसका? हिंट है क्या कहीं पे? नहीं, तो ये इसके नीचे सॉल्व करेंगे, बट आपका एफर्ट्स बच गया ना बाद में का। यस और नो? एंड ये क्लास में कंप्लीट होने वाला है अभी। ये यहां पे इसका आंसर आपके साथ मैं भी लिखूंगा साथ में नीचे, मैं हर क्वेश्चन का आंसर आपके सामने, मेरे पास कोई सोल्यूशन शीट नहीं है, कुछ नहीं है, मैं भी आपके साथ हर क्वेश्चन सॉल्व करूंगा यहाँ पे। एंड इसका सॉफ्ट कॉपी भी मैं Telegram पे शेयर करूंगा। समझा क्या मैं क्या बोल रहा हूं? यस और नो? तो कहना है आपका नोटबुक भी आपके सॉफ्ट कॉपी के फॉर्म में रहेगा, आपके पास रहेगा ही नहीं, क्वेश्चन आंसर दोनों आपके पास रहेगा Telegram पे। तो बाई चांस आपका कुछ मिस हो गया, नोटबुक मिस हो गई, कुछ हो गया, एनी कॉन्टीजेंसी, तो आपके पास फ्री रिसोर्स अवेलेबल है जो टेली, इसलिए मैंने आपको बोला Telegram को सब्सक्राइब करो। मुझे उसका नंबर ऑफ सब्सक्राइब बढ़ाने से कुछ भी पैसे नहीं मिलते, आप समझ रहे हो क्या? आपके लिए वो फ्री रिसोर्स अवेलेबल रहेगा। तो यहां पे मैं इसका आंसर लिखूंगा। चलो देखो ये अगला क्वेश्चन आया यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर नाइन, इसके आंसर के लिए, हाँ बट एक हिंट इस, इतना आपको समझेगा कि भाई ये क्वेश्चन नंबर नाइन को अप्रोक्सीमेटली कितनी जगह लगती है, ये आपको पहले ही समझेगा, जो पहले नहीं समझता था। बट ये कोई बहुत बड़ा हिंट है क्या भाई? अप्रोक्सीमेटली कितनी जगह लगती है ये आपको समझेगा, क्योंकि बराबर मैंने एक अप्रोक्सीमेटली एक स्टूडेंट जो बड़े बहुत बड़े फॉन्ट में लिखता है उसको कितनी जगह लगती है उसके अकॉर्डिंगली यहां पे जगह छोड़ी है। तो कुछ लोगों को हो सकता है कि ये स्पेस भी ज्यादा लगे, ओके, बट जो एकदम बड़े हैंड फॉन्ट में लिखता है, बड़े इसमें लिखता है, उसके एंगल से जगह छोड़िए। कुछ लोगों को लगता है नहीं सर मैं यहां पे लिखूंगा ही नहीं, मुझे यहां पे लिखने में इंटरेस्ट नहीं, कोई बात नहीं भाई, आपके पास नोट्स है, आप नोटबुक लिखा है या नहीं? अरे ये बुक बोल रहा है कि यहीं पे आंसर लिखो, आपके पास जो भी अपना पहले वाला कंसेप्ट जो है पेज नंबर डालने का, प्रॉब्लम नंबर डालने का, वो आप नोटबुक में करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप समझ रहे हो क्या? ओके, तो ये तीनों बुक्स आपको राइट आज कलेक्ट करना है। ओके, आजकल जब भी आपको टाइम मिले, क्योंकि ऑफिस में भी बहुत रश है, आप जानते हो। ओके, तो ये आप आज कलेक्ट करोगे एंड ये नोट्स राइट बच्चों एक दो दिन में आपके पास रहना बहुत जरूरी है, क्योंकि मुझे सिलेबस स्टार्ट करना है। दो तीन दिन में आपको ऐसे ही कुछ तो सीए क्यों इंपॉर्टेंट है, सीए को कितना स्कोप है, ये सुनने में इंटरेस्ट है क्या? नहीं है। वो अपन बाद में भी जैसे जैसे टाइम मिलेगा वैसे कभी एक्स्ट्रा करिकुलर नॉलेज आ ही जाता है जो सब्जेक्ट के अंदर लिंक्ड है, किसी तो कंसेप्ट को लिंक्ड है, ये तो आ ही जाता है ना बाद में बच्चों। तो अपन डायरेक्टली सिलेबस को स्टार्ट करते हैं। ओके, तो च-, जो पहला पॉइंट जो मैंने आपको बताया था कि भाई ये बैच किसके लिए एप्लीकेबल है, तो किसके लिए बैच एप्लीकेबल है, कौन से एग्जाम के लिए एप्लीकेबल है, कौन से एग्जाम के लिए एप्लीकेबल है? तो मैं कुछ पॉइंट लिख के भी लाया था आपके लिए कि भाई एक हर पॉइंट मिस ना हो जाए। तो ये बैच एप्लीकेबिलिटी क्लियर है, किसके लिए बैच एप्लीकेबल है?
बोलो, मई 24, नवंबर 24, CA inter as well as CMA inter. ये दिख रहा है सबको? Everyone is comfortable here? Okay, next G1 group 1 and group 2 में 6 सब्जेक्ट्स है। व्हाई costing नाउ? ये भी एक क्वेश्चन है, क्योंकि जनरली ऐसा होता है कि भाई हाँ सर पहले 3 सब्जेक्ट ग्रुप 1 के पढ़ाएँगे, बाद में ग्रुप 2 के। आज तक यही ट्रेंड चलता आ रहा था पुणे में, ग्रुप 1 के 4 सब्जेक्ट होते थे, उसके बाद में ग्रुप 2 के, समझ रहा है? तो अब हम क्यों करें, किसी के पास आंसर है क्या इसका, क्यों costing पढ़ रहे भाई अभी? तो मैंने आपको पहले ही आंसर दिया था, अब ग्रुप 1 ग्रुप 2 भूल जाओ। क्या बोलने का, 6 सब्जेक्ट्स है CA inter में, 6 सब्जेक्ट्स है। Is that clear? Set of का एडवांटेज है उसमें, यस और नो? प्लस अपने को 2 ग्रुप पास होके बहुत अच्छे फर्म में आर्टिकलशिप में लगना है हमारे भाई, है नहीं? अपने को अपने माँ बाप के साथ मजाक नहीं करना है, समझता है क्या? बहुत पढ़ पढ़ के अपने को राइट पास होना है, अपने दिमाग के सामने बस पास होना यही चाहिए, समझ रहा है? कब एग्जाम है आपको, मैंने थोड़ी देर पहले बात किया था, मई 24 में एग्जाम है आपका, बराबर है ना? अच्छा बताओ, मई 24 में CA inter का एग्जाम है, उसके बाद कब एग्जाम है आपका? चलो दोनों ग्रुप पास हो गए आप यहाँ पे, कब है एग्जाम आपका? अरे फाइनल का एग्जाम कब है? 2 साल के बाद या 3 साल के बाद? 2 साल का आर्टिकलशिप है, बट एग्जाम कब है सीए फाइनल का? 3 साल के बाद है, मई 27 में है। कब है? मई 27 में है। यू कैन दो महीने, दो साल का आर्टिकलशिप कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद में immediately you do not become eligible for CA final exam, बराबर है या नहीं? तो चलो आप एक चलो और थोड़ा टाइमलाइन अच्छे से देखते हैं। मई 24 दिए एग्जाम, पास कब हो जाओगे? जुलाई में। जुलाई में रिजल्ट आएगा ना? हाँ चलो अगस्त में, जुलाई में आर्टिकलशिप ज्वाइन कर ली समझो, जुलाई अगस्त फर्स्ट वीक में आर्टिकलशिप ज्वाइन कर ली, अगस्त 24 में आर्टिकलशिप ज्वाइन कर लिया, कब खत्म होगा? अगस्त 26। अगस्त 26 से आगे 6 महीने काउंट करो, तब तुम अब एप्लीके एलिजिबल नहीं हो, सीए बराबर है या नहीं? फाइनल के लिए एलिजिबल, एग्जाम के लिए एलिजिबल नहीं हो। हाँ चलो अगस्त 26 के आगे 6 महीने काउंट करो, हाँ बोलो फरवरी तक जाएगा ना वो, उसके बाद का कौन सा एग्जाम है? मई 27। कौन सा एग्जाम है? मई 27। तो मई 27 में आपका सीए फाइनल एग्जाम आएगा, बराबर है बच्चों? तो आप बताओ मई 24 में आप एग्जाम देके जुलाई में पास हो गए, ऐसा इसके पहले आपकी जिंदगी में कब हुआ था कि आप बोल रहे हो कि 3 साल के बाद एग्जाम है? कब हुआ था इसके पहले ऐसे? जुलाई 2024 में आप बोलोगे भाई 2027 में एग्जाम है, मतलब पूरा 2024 अभी बचा हुआ हाफ ईयर एग्जाम नहीं है, 2025 एग्जाम नहीं है, 2026 एग्जाम नहीं है, 2027 के 5 महीने के बाद एग्जाम है, 4 महीने खत्म होने के बाद। समझता है क्या? अराउंड 3 इयर्स कोई एग्जाम, मतलब मई 24 आप पास हो गए, डायरेक्ट पास हो गए, आपको पा-, आपको अगर मालूम है कि भाई मैं पास हो रहा हूं दोनों ग्रुप, आपको 3 साल के बाद एग्जाम है भाई, वो बीच में बीकॉम बीकॉम का एग्जाम आया अपन तो उसको गिनते भी नहीं यार, है या नहीं? विद ड्यू रिस्पेक्ट, आपको बीकॉम का एग्जाम टफ लगा कभी? बीकॉम के एग्जाम में तुम चाहो तो फेल नहीं हो सकते, है कि नहीं? किसी ने डिसाइड ही कर लिया कि मुझे फेल ही होना है तो भी नहीं हो पाएगा, क्योंकि उसने हाथ पेन रखा कि पास, बराबर है कि नहीं? पेन रखा कि पास, है या नहीं? आपको, आपको अब देखो, मैं बाद में ऐसे मुझे कुछ ऐसा इतना क्लिप निकाल के मत बोलना कि हमारे साथ कुछ तो ऐसा ये हुआ, बीकॉम के एग्जाम के साथ ऐसा कुछ कमेंट किए, बट रियलिटी है, सबको मालूम है, है या नहीं? सच्ची में बताओ, बीकॉम क्वालिफिकेशन के साथ में आज कुछ बहुत बड़ा काम कुछ कर सकते हो क्या आप? वैसे इसके साथ फिलोसॉफी नहीं जोड़ने का सिर्फ, है कि नहीं? Sir marks is not everything, degree is not everything, है कि नहीं? Degree is not everything, correct है कि नहीं? मेरे भाई degree is not everything, I know. आपको लगता है क्या मुझे मालूम नहीं रहेगा? I know degree is not everything, but मुझे ईमानदारी से एक क्वेश्चन का आंसर देता, दे, दे देना। मैं सीए नहीं होता तो आप बैठते क्या यहाँ पे? इतना ही नॉलेज होता मुझे, इतना ही नॉलेज, इनफैक्ट थोड़ा ज्यादा। बैठते क्या आप मेरे सामने? क्यों नहीं बैठते? डिग्री इज नॉट एवरीथिंग ना, बराबर है कि नहीं? ऐसा नहीं, degree works as a gate pass. उसके बाद में तुमने, हाँ, बट अगर समझो आपको हजार लोग बोल रहे हैं कि भाई Vinod Reddy CA inter costing, CA नहीं है छोड़ दो, कोई फर्क नहीं पड़ता है, आप कर लेते फिर भी। बट क्योंकि मैंने कॉम्पिटेंस अपना प्रूव किया है ना। बट बताओ 2004 में जब मैं पढ़ाना चालू किया तब अगर मैं नॉन सीए होता तो इतना आसान काम था क्या? तो this degree will work as a gate pass to the corporate world. 100 लोग हैं वहां पे जो जॉब करना चाहते हैं, 10 लोग आप रहेंगे जो डिग्री के साथ रहेंगे, आपको प्रेफरेंस मिलेगा कि नहीं? वहां के बाद में कॉम्पिटेंस आप दिखाओ, आप और आगे चले जाएंगे, करेक्ट और नॉट? बट वो कॉम्पिटेंस दिखाने का मौका तो आपको मिलना चाहिए ना, कोई भी प्रोफेशन में, कोई भी वर्ल्ड में, यस और नो, वो काफी हद तक वो डिग्री करेगा, करेक्ट और नॉट? डिग्री भाई नॉलेज कोई डायरेक्ट लिंक नहीं है, बट किसी को भी इवेल्युएट करना है कि भाई नॉलेज है किसको, तो वो क्या करेगा? वो यही देखेगा ना कि इसने CA inter CA final exam pass किया है, दुनिया के सबसे टफ एग्जाम है कि नहीं, दुनिया के सबसे टफ एग्जाम पास किया है, मतलब ये कॉम्पिटेंट बंदा है। आज तो यही है ना। तो डिग्री इज नॉट एवरीथिंग, वो दिमाग से निकाल दो मेरे भाई, करेक्ट है? डिग्री लेने के बाद बोलने का, कब बोलने का? डिग्री लेने के बाद बोलने का कि नहीं यार सीए मतलब ऐसा कुछ नहीं है, अब मेरा रियल जर्नी अब स्टार्ट हुआ, आप बोल सकते हो, अच्छा भी दिखेगा, करेक्ट और नॉट, सुनने वाले को भी अच्छा लगेगा, सीए होके बोल रहे हैं। बट तुम CA inter में 5 बार फेल हो गए, डिग्री इज नॉट एवरीथिंग, क्या बोलेगा अंदर से? अबे कैपिटल एंड बोल्ड सी बोलेगा कि नहीं? वो कैपिटल एंड तू पास होके बोलता तो कुछ सुनने को भी अच्छा लगता। इज इट राइट और नॉट? होता है या नहीं? डिग्री लेके थोड़ा आपको ऐसा ये वर्ड्स वगैरह अच्छे नहीं लगते क्या? तो मैं अवॉइड कर सकता हूँ बच्चों, कोई प्रॉब्लम नहीं। हाँ, थोड़ा सा मैं कैसे गांव से आया ना, थोड़ा मेरा लैंग्वेज खराब है, है कि नहीं? चलेगा, चल सकता है ना? बट मैं costing पढ़ाऊंगा आपको ऐसे कि आप जिंदगी भर नहीं भूलोगे। आप समझ रहे हो? मैं थोड़ा गांव से हूं, राइट? कुछ कुछ लोग आप में से रहेंगे, वो बोलेंगे नहीं सर हम कैसे सीए बनेंगे सर, हम तो गांव से आए। मैं खुद मराठी मीडियम पे मैं पढ़ा टेंथ स्टैंडर्ड तक, फिफ्थ स्टैंडर्ड में इंग्लिश पहली बार पढ़ा, एबीसीडी, फिफ्थ स्टैंडर्ड में एबीसीडी पढ़ा, मतलब तब तक तो इंग्लिश है ही नहीं, समझता है? फिफ्थ स्टैंडर्ड से इंग्लिश पढ़ा, टेंथ स्टैंडर्ड तक कंप्लीट मराठी मीडियम, वो इंग्लिश का एक पेपर छोड़ के, समझ रहा है? इलेवन ट्वेल्थ साइंस, इलेवन ट्वेल्थ, उसके बाद सीए फाउंडेशन को यहां पे आया। अब बताओ इससे खतरनाक कॉम्बिनेशन बताओ मुझे। गांव में पढ़ा वो भी टेंथ स्टैंडर्ड तक, ऐसे कोई भारी स्कूल में नहीं। चौथी तक तो हमारा झड़पी का स्कूल था, पेड़ के नीचे पढ़ता था, है कि नहीं? बारिश आई छुट्टी, समझ रहे हो? अच्छा, आपको लग रहा है कि सर आपको जो आपका स्ट्रगल स्टोरी बता रहे हैं क्या? कोई स्ट्रगल स्टोरी सुनाने की जरूरत नहीं है मुझे। जनरली लोग क्या करते हैं, वो स्ट्रगल स्टोरी सुनाते, लोगों को रुलाते, वो मुझे नहीं करना है। आप समझ रहे हो? स्ट्रगल बहुत, भाई मुझे रोज खाना मिलता था, आप मेरा पेट देखो आपको समझेगा, आप समझ रहे हो, मुझे रोज खाना मिलता था। जनरली क्या होता है, लोग डिग्री आते ही क्या बोलते थे, मैं भूखा मरता था। भाई हम कोई बहुत अमीर नहीं थे, बट मैं, मेरे पापा फार्मर थे, आज भी फार्मर है, और मेरी मम्मी रोज तीन टाइम खाना बनाती थी यार। आप समझ रहे हो क्या? तीन टाइम मतलब सुबह हमारा दस बजे स्कूल रहता था, सात बजे खाना खा के जाते थे हम लोग ग्राउंड पे खेलने के लिए, सुबह सुबह सवा सात बजे, सवा सात से दस खेलने का, दस बजे स्कूल, दस से चार उधर, बीच में डेढ़ बजे आके खाना खाते थे। कभी कभी अगर मम्मी को बोला कि मम्मी ये सब्जी पसंद नहीं है, तो मम्मी दूसरी भी बनाती थी कि भाई बेटा तुझे ये पसंद है ये खा ले। तो अननेसेसरी मैं स्ट्रगल की स्टोरीज बन के आपको इमोशनल नहीं करूंगा यार। आप समझ रहे हो क्या? अपने को बस पढ़ना है, आप समझ रहे हो क्या? And another thing is that आप वो टीचर का पर्सनल लाइफ ये वो इसका क्रेज थोड़ा कम करो, ये मेरा फ्रेंडली सजेशन है आपको। आप सिर्फ costing पे ध्यान दो। किस पे? costing. कहां पे करें भाई, मुझे सिर्फ लॉ पे ध्यान देना है, मुझे सिर्फ यहां पे टैक्स पढ़ना है, वो अप्रोच रखो आपका। समझ रहा है क्या बच्चों? क्योंकि आपको एक रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ में भेजा है तुम्हारे माँ बाप ने यहाँ पे। समझ में आ रहा है क्या? हो सकता है कुछ लोगों के माँ बाप ने राइट को किसी सौ लोगों ने सजेशन दिया रहेगा, अरे कहाँ भेज रहे हो पुणे, इधर ऑनलाइन करवाओ, इधर ये करो वो करो, अननेसेसरी उधर जाके बच्चे ये करते ऐसा ऐसा करते बिगड़ जाते ये करते। भाई आपने सबको इन, इन स्पाइट ऑफ that तुम्हारे माँ बाप ने भेजा ना यहाँ पे, तुम पे भरोसा रखे कि नहीं भाई बाकी जो भी है मेरा बेटा उधर जाएगा, मेरी बेटी उधर जाके क्लास करेगी, आपको भेजा है ना, तो वो भरोसा जो है उसके कुछ कीमत रखो, कुछ कदर रखो उसकी, बराबर है कि नहीं? एंड कुछ कर को करके दिखाओ मैं भाई, ओके। जो भी अगले ये सिक्स मंथ्स आप क्लासेस अटेंड करने जा रहे हो, कितने मंथ्स? सिक्स मंथ्स या सिक्स एंड हाफ मंथ्स? कितने मंथ्स? अराउंड सिक्स मंथ्स, थर्टी फर्स्ट जनवरी तक क्लासेस है ना अपने, बराबर है या नहीं? अभी अपना सब कुछ सब जानते हो तो मेरे ख्याल से सब टीचर ने बताया भी रहेगा इसके पहले। सोलह अगस्त से लेके कब तक है अपना बैच?
थर्टीएथ नवंबर तक, थर्टीएथ नवंबर तक costing का। उसके बाद में फर्स्ट दिसंबर से दो सब्जेक्ट और ऐड हो जाएंगे। कौन से दो subject? Audit and FMSM, audit and FMSM. And तब तक कौन से सब्जेक्ट फिनिश हो जाएंगे? Law, direct tax, costing, law, direct tax, costing and accounts खत्म हो जाएगा, बराबर है कि नहीं? फिर जीएसटी चालू हो जाएगा फर्स्ट दिसंबर से, एफएमएसएम स्टार्ट हो जाएगा फर्स्ट दिसंबर से, ऑडिट चालू हो जाएगा, वो थर्टी फर्स्ट जनवरी को खत्म हो जाएगा। February, March, April, you are completely free for your self preparation. PL आप बोल सकते हो आप उसको। उसमें फॉर्मल टेस्ट सीरीज होता है, टेस्ट सीरीज का शेड्यूल मैं आपको यहां पे देना है आपको, तो जनवरी में बताऊंगा। ऑनलाइन होता है, ऑफलाइन होता है, सब कुछ होता है प्रॉपर। जैसे अभी के बच्चों को हम लोगों ने टेस्ट सीरीज का शेड्यूल दिया हुआ है, उसमें पांच टेस्ट लिखे हुए, आप समझ रहे हो, तो वो देना है, आप वो कर सकते हो। ऑनलाइन ऑफलाइन सब ऑप्शंस उसमें अवेलेबल है, वो तो बाद में डिस्कस करेंगे। अभी तुम्हारा टारगेट क्या होना चाहिए, अभी क्या टारगेट होना चाहिए, सुनो ध्यान से अच्छे से, ओके। आपको रोज रोज कितने बजे आना है यहां पे क्लास के लिए? एट थर्टी, एट थर्टी से सेवन थर्टी तक आपका क्लास है, सही है? कितना आवर्स आपको पढ़ाई करना है उसके बाद? चार घंटे। देखो बच्चों, मैं आपको कुछ बताऊंगा अभी और आपको ऐसा लगेगा कि क्या पागल की तरह बातें कर रहा है, इतने करने से हम लोग सीए थोड़ी बनेंगे। आपको सारे क्लास अटेंड करना है, एक भी क्लास मिस नहीं करना है, एक दिन का एक क्लास भी मिस नहीं करना है, एंड आपको सिर्फ टू आवर्स पढ़ना है रोज। कितना? एक आध दिन वन एंड हाफ आवर्स होता है, कोई प्रॉब्लम नहीं। संडे को आप नहीं पढ़ते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। समझा मैं क्या बोल रहा हूं? समझा कि मैं क्या बोल रहा हूं? कितना आवर्स पढ़ना है? टू आवर्स। अब आप में से कुछ लोग क्या सोच रहे हैं, ये तो मैं यूं कर लूंगा, बाएं हाथ का खेल है मेरे। देखो तो एक हफ्ता, देखो एक हफ्ता कैसे होता है, सुबह उठने को आठ बजे कैसे, सात बजे कैसे होता है, समझ रहे कि नहीं? मैं जो बोल रहा हूं ना, it appears to be very easy on day number one, but it's not so easy, समझ रहा है? एंड डिफिकल्ट काम तो हम करेंगे ना फिर हम, यस और नो? अच्छा, बट अब क्या बोलोगे, नहीं सर मैं तो पांच घंटा पढ़ने वाला था, मैं ये तैयारी करके आया, पांच घंटा पढ़ के आना, पांच घंटा पढ़ने वाले हो क्या आप? मुझे बताओ, यहाँ पे, यहाँ से तुम साढ़े सात बजे लास्ट क्लास होगा तुम्हारा, दूसरे दिन सुबह साढ़े आठ बजे वापस यहाँ पे रहना है, राइट, बीच एंड दिन भर आप अटेंशन देना है, ऐसे नहीं कि भाई यहाँ पे गार्डन में बैठे, बराबर है कि नहीं? तो आप एग्जर्ट हो जाओगे ना यार। आपको लगता है आप दो घंटा से ज्यादा पढ़ पाओगे? जो भी रिस्पेक्टिव होमवर्क रहेगा उतना कंप्लीट करना है। एंड आपको लगेगा सर होमवर्क बहुत ज्यादा रहेगा, तो मैं आपका काम मेरे साइड से थोड़ा बहुत आसान कर सकता हूं। मैं एक भी होम एक्सरसाइज नहीं दूंगा on any day. Okay, I won't give any home exercise. I will complete everything in the class. I will complete everything in the class itself. समझ में आ रहा है क्या? जैसे मैं सीए फाउंडेशन डे नंबर वन को बोलता हूं कि मैं एज्यूम कर रहा हूं कि आपने इलेवन ट्वेल्थ में मैथ्स नहीं पढ़ा है। तो मैं एज्यूम कर रहा हूं कि भाई आप बाकू, बाकी सब्जेक्ट में बहुत ज्यादा टाइम दोगे, ओके, आपको और भी बहुत काम रहेंगे, मैं आपका काम थोड़ा बहुत कम कर सकता हूं, ओके, मैं आपको होमवर्क नहीं दूंगा। ज्यादा से ज्यादा मैं कभी आपको एक महीने भर में बोलूंगा कि भाई ये सेम टू सेम क्वेश्चन है, इतना कल देख के आ लेना, बट वो भी मैं सॉल्व करूंगा यहाँ पे। आप समझ रहे हो क्या? सब कुछ ये 1100 पेजेस हम क्लास में कंप्लीट करने वाले हैं, ओके। अब आपको लगेगा सर कि इसमें एग्जाम क्वेश्चंस भी होंगे क्या, आरटीपी एमटीके पे क्वेश्चंस, तो सब है इसमें, ओके। मैं आपको बता दूं, you need not refer ICAI study material, you need not refer ICAI study material, उसमें से सब कुछ मैंने अपने बुक में ले लिया। आप समझ रहे हो क्या? ये एक रीजन है कि मैंने सब कुछ यहां पे ले लिया। दूसरा रीजन, ICAI स्टडी मटेरियल में मिस्टेक्स है, लगे तो एक काम करो, ये वीडियो का उतना कट कर दो, 5 सेकंड का वीडियो बनाओ एंड, uh, इंस्टीट्यूट के प्रेसिडेंट को टैग करो Twitter पे, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि सच है ये। आप समझ रहे हो, क्योंकि सच्चाई यही है। इंस्टीट्यूट का material is not error free, it is not error free, समझ रहा है क्या? एंड तुम वो पोजीशन में नहीं हो कि तुम कॉन्फिडेंटली ICAI स्टडी मटेरियल सामने रख के बोलोगे कि नहीं भाई ये गलत है, मैं सही हूं। तुम्हें उतनी एबिलिटी नहीं है अभी भी, या उतना कॉन्फिडेंस नहीं है। समझ में आ रहा है कि आपको ये? तो प्लीज राइट, आप वो रेफर करो, बट ये सब होने के बाद जनरली वो स्टूडेंट के डाउट रहते हैं ना, सर वो आ, क्या पढ़ू सर, यहां से करूं क्या सर, ये भी करूं क्या सर, कब पूछते हैं स्टूडेंट हो? अभी तक उसको सब्जेक्ट का नाम पूरा प्रॉपर नहीं मालूम, क्या करूं सर, क्या वो अचानक से नहीं रहता क्या, घर से मां ने तिलक लगा के भेज दिया, जा बेटा, है कि नहीं, आ गए बच्चा तलवार इंटर, कहां है सीए costing, है कि नहीं, जय माहिष्मती। अरे भाई रोज पढ़ने का, रोज क्लास का आने का, शांति से बैठने का, समझ रहा है कि नहीं, समझने का कंसेप्ट, सब कुछ लिखने का, सब होता है बराबर। डे नंबर 1 को टीचर के पीछे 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 जाएगा, सर कैसे करूं सर, कैसे करते भाई, है कि नहीं, घर जाते पढ़ाई करते, कैसे करते, ऐसे बैठ के करते, है कि नहीं। मैं ऐसे बोलूं क्या, एक काम कर, ऐसा कुछ तो ये ले ले, ऐसा उल्टा आ जा, नीचे बुक रखने का, ऐसे उल्टा ऐसा पढ़ने का, कैसे पढ़ते हैं सब, कैसे पढ़ते बताओ, तुम कैसे पढ़े आज तक, कैसे पढ़े बताओ ना। या तो टेबल पे बैठे रहेंगे या नीचे बैठे रहेंगे, कुर्सी पे बैठे रहेंगे, बराबर है कि नहीं, सामने टेबल पे बुक रखे रहेंगे और पढ़े रहेंगे, ऐसे ही पढ़ते। पीछे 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 जो स्टूडेंट जाएगा, सर कैसे पढ़ू, वैसे ही पढ़ भाई जैसे दुनिया पढ़ती है, है कि नहीं। अच्छा सर ये बुक से करूं क्या सर, ये बुक के बाद मैं आरटीपी करूं क्या, अच्छा एक काम कर, ये बुक खत्म कर, उसके बाद आप मुझे पूछने के लिए क्या करना है, बहुत दम लगता है करने के लिए, समझ रहे कि नहीं। और वो डे नंबर 1 को आके सर इसके बाद आरटीपी भी करूं क्या, सर इसके बाद ये भी करूं क्या, अरे भाई पहले ओवर में है, तू बोल रहा है कि 40वें ओवर में अपन उसको 6 मारेंगे, भाई तू रहे वहां तक, है कि नहीं? अब उन लास्ट के 10 ओवर में 150 रन निकालेंगे। भाई तू पहले 5 ओवर की सोच अभी, है या नहीं? पहले कुछ कुछ लोग तो उससे आगे, सर सीए के बाद में ना मैं सोच रहा हूं सीएफए कर लूं। भाई तू अभी सीए फाउंडेशन पास हुआ है, है कि नहीं? सर मैं क्या सोच रहा हूं सीएफए। सर सीपीए एंड एसीसीए किसको ज्यादा स्कोप है भाई? सीए फाउंडेशन पास है अभी, है कि नहीं? भाई गोल्स शॉर्ट टर्म, समझ रहा है क्या? आज क्या सोचने का अपन ने, क्या सोचने का? मैं आज के सारे लेक्चर अटेंड करूंगा एंड 2 घंटे पढ़ूंगा, 6 घंटे सोऊंगा, दूसरे दिन 8:30 बजे यहां पे रहूंगा, बस। समझा क्या आपको? सीपीए करते, एसीसीए करते, सर इक्विटी research में क्या लगता है सर आपको फ्यूचर में ओपनिंग? अरे तुम्हारा, तुम सीए बनने तक ना ये दुनिया 360 डिग्री चेंज हो जाएगी और तब तक, राइट। अभी ये स्पीड से एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ये दुनिया को चेंज कर रहा है कि अपने को पता नहीं है कि चार चीज, 4 साल के बाद में ये क्लासरूम रहेगा या नहीं रहेगा। समझा क्या नहीं मैं क्या बोल रहा हूं आपको? आर यू अंडरस्टैंडिंग दिस? 4 साल के बाद क्या होगा क्या नहीं होगा, 10 साल के बाद किसका स्कोप रहेगा, ये आज बैठ के डिसाइड कर सकते हैं क्या भाई, है या नहीं? तो आज आपको करना क्या है, तो एक गोल्स रखो, आपके ऑब्जेक्टिव्स आपके बड़े बड़े रहने दो, बट गोल्स, गोल समझता है क्या? जो समझता है कि आपको एक कहीं ना कहीं उसको थोड़ा सा आपको शॉर्ट टर्म लेवल पे लाना पड़ेगा कि नहीं? आपका अभी टारगेट, अभी फ्यूचर, अभी की जो आपकी इसके बाद की जिंदगी है उसमें कुछ अगले 6 महीने की जिंदगी 31 जनवरी तक जो जब यहां पे हो, आपका टारगेट क्या होना चाहिए? हाँ बोलो, चलो एक काम करो, उसको भी 30 नवंबर तक बोलो, बाद में सेकंड ग्रुप में क्या करना है वो देखो। 30 नवंबर तक आपका शेड्यूल क्या होना चाहिए, क्या होना चाहिए बोलो? सर मैं रोज क्लास अटेंड किया, रोज 2 घंटे पढ़ाई किया, इंक्लूडिंग होमवर्क, इंक्लूडिंग होमवर्क, होमवर्क छोड़ के 2 घंटे नहीं, इंक्लूडिंग होमवर्क। किसी दिन होमवर्क रहेगा तो होमवर्क को मिला के टोटल 2 आवर्स, होमवर्क नहीं रहेगा तो टोटल पढ़ाई 2 आवर्स, उतना कर सकते हो क्या? आज मुझे प्रॉमिस करो डे नंबर 1 को कि सर इतना हम करेंगे। ओके सुनो, एक चीज उसके पहले बताता हूं। ओके बच्चों, मैं पिछले 20 साल से ना जाने ऐसे कितने बैचेस पढ़ा है। मैंने सीए फाइनल का costing एंड क्यूटी के 140 बैचेस लिए, फेस टू फेस, वर्चुअल नहीं। कितने? 2004 से पढ़ाता था मैं, जब मैं सीए फाइनल का एग्जाम दिया, मैं 2004 में, जून 2004 से पढ़ाता हूं। हर साल में 4000 स्टूडेंट्स पढ़ाता था सीए फाइनल के फेस टू फेस पुणे में, समझ रहा है? ओके, 2018 तक। उसके बाद में इंस्टीट्यूट ने वो सब्जेक्ट ही डिलीट कर दिया। आप समझ रहे हो क्या? उसके बाद पढ़ाने के लिए कुछ बचा ही नहीं उसमें, क्योंकि आईसीआई ने सब्जेक्ट डिलीट कर दिया। आप समझ रहे हो क्या? तो फाउंडेशन या ये सीपीटी जो पहले था वो मैं कब से पढ़ा रहा हूं? जब से आईसीआई ने शुरू किए। 2006 में आईसीआई ने पहले सीपीटी स्टार्ट किया था, तब से मैं पढ़ा रहा हूं। आप समझ रहे हो क्या? तब से कितने बैचेस मैंने स्टार्ट किए रहेंगे सोचो।
बराबर है। वो revision batches, booster batches, comprehensive, उसकी तो कोई गिनती नहीं है। बट ये एक चीज नहीं बदली कि डे नंबर वन जो स्टूडेंट तुम्हारी तरफ देखता है ऐसे, एंड जो कॉन्फिडेंस उसका रहता है, एंड जो उसके एंग्जाइटी रहती है, जो उसके एक्सप्रेशंस रहते हैं, करेंगे, यस, मतलब करेंगे क्या बच्चों, रोज दो घंटे पढ़ाई है कि नहीं? जबरदस्त स्टूडेंट का चेहरा रहता है, डिटरमिन्ड, फुल्ली डिटरमिन्ड। दूसरे दिन उसी डेट, तीन चार दिन हो गए, आके यहां पे पूछता है सर कल आप कुछ इंपॉर्टेंट पढ़ाने वाले हो क्या? मुझे बताओ कल इंपॉर्टेंट अगर नहीं है तो यहां पे आके हजार स्टूडेंट, टीचर, इतना तामझाम, क्या गोटे खेलेंगे क्या अपन? हाँ गोटे खेलेंगे यहां पे आके? इंपॉर्टेंट ही रहेगा ना कुछ तो यार, यहां पे आके टाइम पास कैसे करूंगा मैं, है या नहीं? कल इंपॉर्टेंट पढ़ाने वाले हो क्या सर? मैं चार दिन थोड़ा ये कर लूं क्या सर? एक बार वो चालू हो गया ना बच्चों, फिर तुम्हारा करियर ही खत्म करके छोड़ता है वो। समझता है क्या? एक दिन मिस कर दिया, दो दिन मिस कर दिए, आज आया ही नहीं, कल कुछ तो हो गया, आप समझ रहे हो क्या? तो ये मत करना मेरे भाई, आप समझ रहे हो क्या बच्चों? तो पहले से, पहले से सिंसियर रहो, समझ रहे हैं? मैं सीरियस बोला क्या आपको? क्या बोला? सीरियस। ये देखो, ये why consistency and sincerity is more important than mere seriousness. नहीं तो क्या होता है बच्चे आजकल सीए के सीरियसली सो जाते, उसको कोई बोलता है भाई पापा का फोन आया, इसको हेलो, हाँ पापा, हाँ पढ़ रहा हूँ पापा, बहुत थक गए पापा, सीरियसली सो गए। अच्छा वो मुझे बताओ जिंदगी में कम सीरियस है क्या? दुनिया का सीरियस है। उसको बोलो चल भाई मूवी देखने जाते, सीए है कि नहीं? चल भाई आज कहीं तो जाते, इधर केपी में घूम के आएंगे, जरा कोरेगांव पार्क देखेंगे, बहुत सुना है, पुणे, बचपन से सुना है, पुणे में आ गए तो देख के आते, शनिवार वाड़ा तो देखते कम से कम, बराबर है कि नहीं? सीए कोर्स एंड कर क्या रहा है भाई ये सब सैक्रिफाइसेस करके? रील देखेगा तीन घंटे से, सीरियस ही है, सीरियस वाले रील देख रहा है कि सीए कैसा है, बराबर है कि नहीं? सीए कितना टफ है, क्या फायदा हुआ? क्या इंपॉर्टेंट है? क्या इंपॉर्टेंट है? सीरियसनेस। सीरियसनेस इंपॉर्टेंट है क्या? क्या इंपॉर्टेंट है? सिंसेरिटी। अरे जाओ एक दिन घूमने जाना है जाओ, कोई फर्क नहीं पड़ता, समझता है क्या? कोई बोलेगा नहीं सर आज मैं एक काम करूंगा सर, संडे को मैं, अ, इधर सिंहगढ़ जाके आऊंगा, आ जाओ, लोनावाला जाके आ जाऊंगा सर, मैं राइट, अ, संडे को इधर जाता हूँ, मंडे को मैं पहला लेक्चर ऑनलाइन करूंगा सर, आगे सब फेस टू फेस रहेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फालतू का सीरियसनेस नहीं चाहिए, समझ रहा है? क्या चाहिए? सिंसियरिटी। क्या चाहिए? सर मैं ये एक लेक्चर मिस नहीं करता सर, मैं ये एक लेक्चर मिस कर दिया क्योंकि ये काम था, मंडे से मैं वापस रेगुलर हूं, सब सारे नोटबुक कंप्लीट है, सब कुछ कंप्लीट है सर, सब पढ़ाई ऑन है, सारे होम एक्सरसाइज हो चुके हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं मेरे भाई। समझ आया क्या? ये मतलब जो अपन अपने को लोगों ने बताया ना कि सब कुछ छोड़ छोड़ के पढ़ते हैं ऐसा वैसा, वो झूठ बोलते हैं भाई। आप समझ रहे हो क्या? मेरा मुंह देखो और आपको बता, मुझे मेरा मुंह देख के लगता है कि आपको इस इंसान ने सुबह से लेकर रात को बारह बजे तक पढ़ा रहेगा। अच्छा किसका मुंह देख के लगा आपको बताओ? ऐसा नहीं होता है। वो अगर वो ऐसा देख के लग रहा है तो वो आप गलत इंटरप्रेट कर रहे हो या वो गलत बॉडी लैंग्वेज आपके सामने प्रेजेंटेड है, ऐसा होता नहीं है। समझ रहे क्या बच्चों? Are you getting this? तो जितना आपको, आपको आपने सुना है हाँ सर भाई ये लाइफ है, है कि नहीं? CA is just a part of life, not the life, but उसको एक इंपॉर्टेंट पार्ट बना के रखो ना फिर। यस और नो? पूरी जिंदगी नहीं है ये मैं जानता हूं, बट एक इंपॉर्टेंट हिस्सा है कि नहीं अपनी जिंदगी का, है कि नहीं? इसको सिंसेरिटी के साथ डील करते हैं। एंड मैं आपको एक चीज बता दूं बच्चों, आपका ऑलमोस्ट मैं लास्ट बैच तक क्या बोलता था CA inter वाले बच्चों को कि ऑलमोस्ट सीए फाइनल में तो सारे वर्चुअल क्लासेस ही होते हैं, ऑनलाइन ही होते, बराबर है ना? सीए फाइनल का फेस टू फेस क्लास ऐसे बहुत कम बचा है इंडिया में, आप ये जानते हो, किसी भी सीनियर को पूछो आपको यही बताएगा। Most of the students prefer that GD PD live stream mode and all, क्योंकि आर्टिकलशिप होता था, तीन साल का आर्टिकलशिप होता था ना। बट तुम वो स्टूडेंट हो कि तुम्हारे लिए फाइनल में भी फेस टू फेस हो सकता है, फाइनल में भी फेस टू फेस हो सकता है। कैसे? मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया है या नहीं? क्योंकि आपका आर्टिकलशिप के बाद में आपके पास टाइम है ना बच्चों, है या नहीं? एंड वो आर्टिकलशिप जब तक दो साल का होता है तब तक आपके पास वो सेल्फ पेस्ड मॉड्यूल बोल के है जो आपको कंप्लीट करना रहता है। इलेक्टिव पेपर का प्रिपरेशन आप कर सकते हो। तो ये पांच सब्जेक्ट का maybe you can prepare in that leave also जो आपको आर्टिकलशिप के बाद मिलने वाला है। And you can fully focus on your articleship, you can fully focus on your articleship की भाई मुझे कुछ भी सोचना नहीं है पढ़ाई के बारे में, मैं सिर्फ आर्टिकलशिप पे फोकस करूंगा, क्योंकि कहीं ना कहीं तुम्हारे करियर में तुम कितना अच्छे से आर्टिकलशिप में ट्रेन होते हो वो मैटर करेगा कि नहीं। एंड एक बंदा है जो बोल रहा है भाई मुझे, मैं चौबीस घंटे फ्री हूं, क्या काम देना देते है नहीं, मुझे पढ़ना बढ़ना जो भी कुछ है वो जो भी है एंड में, समझ रहा है कि नहीं? आप वो कर सकते हो बच्चों, अभी तुम्हारे लिए वो पॉसिबल है। अब इसके पहले वो पॉसिबल नहीं था क्योंकि वो लास्ट के छह महीने में आर्टिकलशिप में ही सीए फाइनल का एग्जाम आता था, आर्टिकलशिप के ड्यूरिंग ही लास्ट के छह महीने में एग्जाम आता था। तुम्हारे लिए वो भी पॉसिबल है, इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग पॉसिबल, बहुत सारे मल्टीपल अपॉर्चुनिटीज तुम्हारे सामने है बच्चों, बट उसके लिए अपने को सिंसियर होके शॉर्ट टर्म टारगेट कंप्लीट करना पड़ेगा कि नहीं? बहुत ज्यादा स्कोप है अपने सामने, बट अब आपको सिंसियर होके करना पड़ेगा कि नहीं? तो आज के बाद में अभी मेरे सामने यहां पे डिटरमाइंड हो जाओ, कसम खाओ, राइट, कि सर हम हर लेक्चर अटेंड करेंगे। करेंगे क्या?
करेंगे क्या भाई? सर हम रोज हर लेक्चर अटेंड करेंगे एंड एक भी सब्जेक्ट का होमवर्क एक्सरसाइज मिस नहीं करेंगे। ओके, एंड संडे को हम आराम करेंगे। संडे को हो गया दो घंटे तीन घंटे पढ़ाई, बहुत अच्छा है। नहीं हुआ सर कोई प्रॉब्लम नहीं है, समझ रहा है कि आप मंडे से अच्छे से अटेंड करने का। एंड कोई बोलेगा नहीं कि सर ये बैकअप लेक्चर कहाँ है, ये क्या रुका मैं उतना कर लेता हूं, आज कैसे तो भी हो रहा था घर पे, ये हो रहा था वो हो रहा था, राइट। देखो विद ड्यू रिस्पेक्ट, देखो ये कितने सारे स्टूडेंट्स इसको ऑनलाइन अटेंड करने वाले, हंड्रेड्स ऑफ थाउजेंड्स ऑफ बाद में ऑनलाइन करने वाले, जीडीपीडी के मोड के थ्रू कर रहा हूं। बट फिर भी मैं आपको बता दूं बच्चों, बहुत डेयरिंग से बता रहा हूं कि फेस टू फेस का कोई चैलेंज नहीं है, फेस टू फेस क्लासेस का कोई चैलेंज नहीं है, क्योंकि यहां पे सुनो बच्चों, यहां पे आप जो सिंसेरिटी से कर सकते हो उतना सिंसेरिटी से आप ढाई घंटा लेक्चर देख पाओगे क्या? आपको क्या लगता है, क्या लगता है? आपने इसके पहले कभी आ, थिएटर में मूवी आधे में छोड़ के आए क्या आप? बहुत एक आधा रहेगा बट बहुत रेयर, यस और नो। बट मुझे बताओ, ईमानदारी से बताना, ओटीटी पे मूवी देख रहे हो, कितने परसेंट मूवी आपने वन स्ट्रोक कंप्लीट कर दिया या कितने सीरीज कंप्लीट कर दिया? ईमान, तुम अपने आप को आंसर देना, सबका आंसर अलग अलग मैं जानता हूं, है या नहीं? क्यों ऐसे हुआ बच्चों? वो ओटीटी वाला मूवी खराब था क्या? फिर तुम्हारे पास ऑप्शन था, बंद कर दे, पॉज कर दे, लिया आपने वो चॉइस। सेम आपको लगेगा नहीं सर, बट क्या फर्क पड़ता है सर लेक्चर में भी ऐसा किया तो? मेरे भाई रोज दस घंटे ऐड होने वाला है, तीन दिन से कोई लेक्चर नहीं किया, आप बताओ वो थर्टी आवर्स कब कवर करेगा वो? एंड थर्टी आवर्स कवर जब कर रहा है तो नए टेन ऐड हो ही रहे ना उस दिन के, उस दिन के टेन ऐड हो ही रहे ना, करेक्ट और नॉट? इतना आपको लगेगा सर ये इतना ज्यादा से, मेरे भाई हम लोग, आपको लगेगा सर इतना वास्ट है क्या, हम लोग दो सौ घंटे इसका ड्यूरेशन क्यों करके रखे? क्योंकि हम लोग पूरा स्क्रैच से लेके एडवांस क्वेश्चन तक सॉल्व करते, समझ रहा है क्या? व्हाट इज कॉस्ट से स्टार्ट करते, बट एंड वहां पे करते क्या? एंड वहां पे करते जहां पे आप एग्जाम क्वेश्चन सॉल्व कर पाओगे। आपके पास जो बुक है ये वॉल्यूम थ्री, उसमें मैंने सारे एग्जाम क्वेश्चंस, सारे एग्जाम पेपर्स दिए हुए हैं, इंक्लूडिंग ओके मई ट्वेंटी थ्री का पेपर। आपको देखना है मई ट्वेंटी थ्री का पेपर, आपको लगेगा कि मई ट्वेंटी एग्जाम में आता है कि नहीं, इसलिए डायरेक्ट मैंने आईसीआई का जो पेपर आता है वही प्रिंट किया है, वो टाइप करके नहीं प्रिंट किया है। क्या किया है? आईसीआई का जो पेपर रहता है वो पेपर है, मेरे नोट्स तो ब्लैक एंड व्हाइट है, मुझे तो कोई टेंशन नहीं है, समझ रहे हो क्या? बट हम इसको पढ़ पढ़ के कलर करेंगे, समझा कि मैं क्या बोल रहा हूं? लिख लिख के कलर करेंगे हम लोग इसको। इसमें जो थ्योरी दिया है उसको हाईलाइट कर करके आप बोलोगे भाई सर आपने भले ही ब्लैक एंड व्हाइट दिया है, हमने इसको कलर किया है, ऑलरेडी कलर की क्या जरूरत थी, समझा क्या? आपने हर पॉइंट, हर जगह का हर पॉइंट पढ़ेंगे और इसको कलर हम करेंगे अपने पूरे बैच में। देखो बच्चों, मैं आपके साथ सिर्फ अभी कितने समय से बात कर रहा हूं, करीबन एक घंटा, एक सवा घंटा हुआ है अभी। हम लोग दो सौ घंटा स्पेंड करने वाले साथ में, कितना?
200 घंटा साथ में स्पेंड करने वाले। इमेजिन करो 200 घंटे में हम क्या क्या पढ़ेंगे costing का, इस सब्जेक्ट का, ये पूरे, ये सब्जेक्ट का पूरा पोस्टमार्टम कर देंगे अपन। आप समझ रहे हो क्या? पूरा कहीं का कोई कोना नहीं छोड़ेंगे, बट आपको यहां पे पार्टिसिपेटिव रहना पड़ेगा। एंड ये फेस टू फेस बैच है, क्लास का कोने कोने तक बच्चा मैं यहां पे देख सकता हूं बच्चों। आप समझ रहे हो क्या, कौन कैसे देख रहा है, किधर देख रहा है, मुझे सब यहां से दिखता है। तो आपको भी पार्टिसिपेशन दिखाना है यहाँ पे। ओके, एक क्वेश्चन है कि सर इतना बड़ा बैच है सर, हजार बच्चे करीबन, तो हम डाउट कैसे पूछेंगे? ओके, मैं आप थोड़ा तो मुझ पर ट्रस्ट करते हो क्या? मैं आपको वो मौका ही नहीं आने दूंगा कि आपका कुछ डाउट रहेगा, आपको लगा फिर भी आप डे नंबर वन को ये बोलना थोड़ा डिफिकल्ट है या स्टूडेंट एक्सेप्ट करेगा नहीं, ऐसा हो से, हो सकता है। बट भाई मैं पिछले 20 साल से जो भी डाउट सुन रहा हूं ये सब मैं जानता हूं ना। आपको लगता है कि अब मैं इस बैच में वो डाउट जो आपके दिमाग में आए थे इसके पहले बाकी लोगों के, उसका आंसर नहीं दूंगा मैं? तो बाय डिफॉल्ट उसका आंसर दूंगा ना मैं कि भाई तुम ऐसा सोच रहे हो तो ऐसा नहीं है, ये ऐसा है, ऐसा अगर तुम्हारे मन में चल रहा है तो ये ऐसा है, वो तो सब मैं बता ही रहा हूं ना। तो आपको कोई तो ऐसा डाउट लाना पड़ेगा जो 20 साल पिछले किसी, किसी के दिमाग में नहीं आया एंड तुम्हारे दिमाग में आ रहा है, जिसका चांस बहुत कम है, बहुत कम है, निग्लिजिबल से भी कम है। आप समझ रहे हो क्या? तो सब कुछ क्लास में कवर होगा। एंड अगर आपको फिर भी लगता है कि सर हमें डाउट रहेंगे, तो मुझे बताओ बच्चों, आज के जमाने में जितना कम्युनिकेशन फास्ट है उतना तो इसके पहले कभी नहीं था। यस और नो? आज की डेट में किसी को कांटेक्ट करना है मुझे एंड वो कांटेक्ट नहीं हो रहा है, ये तो इम्पॉसिबल है। यस और नो? आप Telegram पे भेज सकते हो मैसेज, हम Telegram ग्रुप बनाएंगे, व्हाट्सएप पे ग्रुप, बहुत जल्द व्हाट्सएप का ग्रुप बनेगा, समझा गया? 2-3 जो भी है ग्रुप बनेगा, समझ रहा है कि आपको सब कुछ वहां पे रहेगा, आप वहां पे पूछ सकते हो जो भी कुछ है। इनफैक्ट किसी का एक का डाउट कोई दूसरा आंसर दे सकता है उस पर, समझ रहा है? उसको लग सकता है यहाँ पे कि भाई ये ऐसा ऐसा है, सब मैं वहां पे हूं ही। एंड यहाँ पे आपको एग्जाम हॉल में घुसने तक मैं साथ में हूं मेरे भाई। ओके, ये बैच खत्म होने तक नहीं, ये बैच के अंदर हम टेस्ट भी लेंगे। कितने टेस्ट लेंगे? 10 टेस्ट लेंगे। कितने? कब? लेकिन ये बैच के ड्यूरिंग या बैच खत्म होने के बाद भी? बैच के ड्यूरिंग आपका ये बैच खत्म होके और भी 2 महीने तुम इधर ही हो ना? नहीं समझा आपको मैं क्या बोल रहा हूं। आप इधर 2 महीने टैक्स तो आपने ज्वाइन कर लिया, मतलब आप जनवरी एंड तक तो इधर ही हो गए ना, करेक्ट और नॉट? तो अगले 2 महीने में भी मैं आपको छोड़ूंगा नहीं, तब भी टेस्ट लूंगा मैं आपको, समझा क्या? तो इसके टेस्ट, जैसे कि अभी लास्ट बैच के बच्चों को पूछो आप, उनके अभी तक टेस्ट चल रहे थे, टेस्ट नंबर 10 अभी कंप्लीट हुआ है, टेस्ट नंबर 10। तो टेस्ट जो लोग यहाँ पे फेस टू फेस करते हैं उनको मैं पेपर यहाँ पे दे देता हूँ, हर जो भी ड्यूरेशन टाइम अनाउंस करके वो यहाँ पे सॉल्व करते हैं, चेक करके पेपर आपको मिलते हैं, चेक करके आपको पेपर मिल जाते हैं। मैं क्या बोल रहा हूं आपको समझ रहा है क्या? एंड बैच के बाद में भी टेस्ट हो गया, एंड फाइनल जो फॉर्मल टेस्ट सीरीज होता है एंड में वो तो अलग ही। तो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आप रोज का रोज पढ़ाई करो, जो भी आपको टेस्ट बोला गया वो टेस्ट दे दो, भले ही मार्क्स कम आने दो टेस्ट में, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अपने को जो इंस्टीट्यूट का एग्जाम होगा ना वहां पे मार्क्स मैक्सिमाइज करना है। कोई मिस्टेक हुआ तो बहुत अच्छा, इनफैक्ट वो मिस्टेक हुआ क्योंकि वो डायरेक्ट सीए एग्जाम में, हम अपने मेन एग्जाम में मिस्टेक होने से पहले यहां पे कर दिया तो बहुत अच्छा हुआ ना फिर वो।
आप रिपीट नहीं करोगे ना तो it is very important to write the test. Assessment होना भी उतना ही जरूरी है बच्चों। समझ में आ रहा है कि आपको ये? यस और नो? वो असेसमेंट होना उतना ही जरूरी है। तो प्लीज ओके, प्लीज आपको रेगुलर, क्या हुआ, कोई प्रॉब्लम है क्या भाई? नहीं ना? ओके, तो चलो ये मैंने कुछ क्वेश्चंस के आंसर दे रहा था आपको ये। ओके, आपके दिमाग में कुछ क्वेश्चन रहे तो वो भी पूछ सकते हो बच्चों। ओके, ये बैच का एप्लीकेबिलिटी हो गया क्या? ग्रुप वन ग्रुप टू का क्लियरिटी है अभी? क्यों costing पढ़ रहे, क्लियर है? एंड आपको लग रहा है सर फिर costing अभी पढ़ रहे तो एफएमएसएम क्यों नहीं फिर? मेरे भाई एफएमएसएम का वॉल्यूम एंड costing का सिलेबस का वॉल्यूम ये कंपेरेबल नहीं है। आप समझ रहे हो क्या? costing एक वास्ट सब्जेक्ट है, costing एक vast subject, in fact second group का सबसे वास्ट सब्जेक्ट है ये। तो वो अगर आपने एक दिसंबर तक अनटच रहेगा ना, तो दिसंबर में अगर वो व्हाट इज कॉस्ट बोलेगा ना, तो तुम्हारे दिमाग में पहले ही पहले दिन से एक सौ दो डिग्री टेम्परेचर हो जाएगा। समझ रहा है क्या? तो costing is very important to be studied on day number one. ठीक है, तो अच्छा ये costing सीए फाइनल में भी रिलेवेंट है क्या? जैसे कोई अकाउंट्स है, सीए फाइनल में भी है, tax, direct tax CA final में भी है, इनडायरेक्ट टैक्स सीए फाइनल में भी है, ये costing है क्या? costing है क्या? तो costing पहले तो सौ मार्क का पेपर रहता था, बट अब वो जो छह सब्जेक्ट है सीए फाइनल के उसमें costing नहीं है। बट आपको शायद पता रहेगा या मे बी आपने उतना आरएनडी नहीं किया रहेगा। अब सीए फाइनल में आपको छह सब्जेक्ट का एग्जाम लिखना है जैसे इंटर में है, और साथ साथ में एक सेल्फ पेस्ड मॉड्यूल बोल के एग्जाम देना है तो आपको, उसमें costing is compulsory. Only thing is that उसका टेस्ट जैसे इंस्टीट्यूट मई नवंबर में कंडक्ट करता है वैसे नहीं होगा, उसके ऑनलाइन टेस्ट रहेंगे and all those things. But इसके बिना तो आप पास नहीं होगे ना, ये बेसिक नॉलेज के बिना। वहां पे जो भी एडवांस costing रहेगा जो हम आज तक पढ़ाते थे सीए फाइनल में, उसके समझ में आ रहा है क्या? तो ये बेसिक नॉलेज के बिना वो आपको समझने वाला है क्या बच्चों? तो सीए फाइनल में भी costing है, ओनली थिंग इज दैट उसका फॉर्मल पेपर नहीं है। इसका सेल्फ पेस्ड मॉड्यूल बोल के इंस्टीट्यूट ने निकाला है ना, क्या बोला है? सेल्फ पेस्ड मॉड्यूल, उसमें आपको एग्जाम लिखना है, लेकिन तो costing is still there in CA final. Only thing is that जो छह सब्जेक्ट है जिसका इंस्टीट्यूट में नवंबर में एग्जाम लेने वाला है उसमें costing नहीं है, राइट? जैसे लॉ अभी नहीं है तो बट लॉ में, लॉ भी सेल्फ पेस्ड में है ना, लॉ भी किसमें है? सेल्फ पेस्ड में है। आप समझ रहे हो कि आपको लगेगा सर क्यों नहीं है सीए फाइनल में? आज तक तो जब, जब से इंस्टीट्यूट स्टार्ट हुआ है तब से सीए फाइनल में था ये costing, अभी क्यों निकाला है? तो इंस्टीट्यूट ने सोचा है, शायद इंस्टीट्यूट की सोच ये है कि ये जो costing है इसका नॉलेज बहुत इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट के लिए, बट इसके बेसिस पे स्टूडेंट को जज करना ये गलत है। लॉ का नॉलेज इंपॉर्टेंट है बट इसके बेसिस पे स्टूडेंट को जज करना ये जरूरी नहीं है, क्योंकि ये costing is a specialised area of CMA, cost and management accountant. Law is a specialised area for CS, company secretary, yes और नो? तो हम लोग को बिल्कुल उसका नॉलेज नहीं होना चाहिए, ऐसा इंस्टीट्यूट का इंटेंट नहीं है। इंस्टीट्यूट बोल रहा है कि भाई ये तुम्हें पता होना चाहिए, बट इसके बेसिस में हम आपको जज कम करेंगे, हम आपको जज कम करेंगे। मतलब मई नवंबर में जो अपना प्रॉपर एग्जाम होने वाला है वो costing का नहीं होगा, लॉ का नहीं होगा, बट वो सेल्फ पेस है। तुम अपने आप के अपने अपने स्पीड से पढ़ो, जब आपको एग्जाम देना है तब दे दो, ये टाइम है इसमें आपको एग्जाम देना है, आठ महीने नौ महीने दस महीने में जब भी आपको देना है आपके हिसाब से आप एग्जाम दे सकते हो। ये ऐसा प्रोग्राम है सीए फाइनल में। ओके, तो रिलेवेंस फॉर सीए फाइनल हो गया। What is no notebook concept हो गया क्या डिस्कशन है? What is no notebook concept हो गया। तो आज आप नोट्स कलेक्ट करने वाले हो और कल से आप ये नोट ये वॉल्यूम वन लेके आओगे बच्चों। फिर क्या लेके आओगे? वॉल्यूम वन यहां पे लेके आओगे। समझ में आ रहा है आपको? ये मई तेईस एग्जाम तक मैंने क्वेश्चंस यहां पे दिए हुए। अच्छा, आपका जब बैच चलेगा, ओके, ये कब तक चलने वाला है बच्चों? थर्टीएथ नवंबर। अच्छा, थर्टीएथ नवंबर जब तक आपका बैच चलेगा बच्चों, तब तक नवंबर तेईस का एग्जाम भी आएगा क्या? आपका बैच खत्म होने के पहले नवंबर तेईस का एग्जाम खत्म हो जाएगा क्या? खत्म होगा क्या? तो नवंबर तेईस में और एक सीए फाइनल का, ca inter का पेपर आएगा costing का, अपन वो भी क्लास में सॉल्व करेंगे, अपन वो भी क्लास में सॉल्व करेंगे। समझा कि मैं क्या बोल रहा हूं? जैसे ये मई तेईस का पेपर है ना, ये मैंने लास्ट बैच जो खत्म किया ना, उनके बैच में भी कंप्लीट किया था, जो फरवरी तेईस में स्टार्ट हुआ था, जो फरवरी तेईस में स्टार्ट हुआ था बैच, एंड कब एंड हुआ था बैच वो? हाँ बोलो, थर्टीएथ मई को खत्म हुआ था। कब खत्म हुआ था? थर्टी फर्स्ट मई को खत्म हुआ था। तो थर्टी फर्स्ट मई के पहले ये एग्जाम हुआ था ना, फिर मई तेईस वाला, तो ये पेपर मैंने उनके बैच में सॉल्व करके लिया था। समझ में आ रहा है क्या? वैसे ही तुम्हारे बैच में मैं कौन सा पेपर सॉल्व करके लूंगा? नवंबर तेईस का पेपर तुम्हारे बैच में मैं सॉल्व करके लूंगा उस वक्त पे। आप समझ रहे हो क्या बच्चों? इन शॉर्ट सारे एग्जाम क्वेश्चंस हम यहां पे सॉल्व करेंगे। समझ रहे हैं क्या बच्चों? ऊपर से अब देखो मैं क्यों बोल रहा था कि वो टीचर पे ट्रस्ट क्यों इंपॉर्टेंट रहता है। अब क्या होता है स्टूडेंट समझो सर, देखो इसको पॉजिटिवली लेना बच्चों। पहला चैप्टर है, okay, introduction to cost and management accounting. क्या? Introduction to cost and management accounting. अच्छा, ये चैप्टर का एग्जैक्टली क्या स्कोप है और उसमें से कितना पूछते हैं एग्जाम में, क्या आ सकता है, आप मुझे ईमानदारी से बताना बच्चों, तुमसे कितना गुना ज्यादा मैं बेटर जानता रहूंगा, हंड्रेड टाइम्स बेटर और नॉट। अब कोई सेल्फ कर रहा है, कोई बोल रहा है कि नहीं सर मैं किसी की बात सुनूंगा नहीं, मैं अपना अपना, वो क्या करेगा, पंद्रह बीस दिन वही चैप्टर पढ़ता रहता है, बट आज तक कभी चार मार्क के एग्जाम के ऊपर नहीं पढ़ा हो। समझा क्या? तो टीचर को एग्जैक्टली पता है कि क्या करना है, कौन सा ए कैटेगरी है, कौन सा बी कैटेगरी है, कौन सा C category, A B C category समझते हो क्या आप? A category syllabus, B category, किस पे कितना टाइम देना, ये मैटर करता है या नहीं करता है आप बताओ मुझे। सीए स्टूडेंट से ज्यादा कोई बेटर नहीं जानता है, आप मुझे ईमानदारी से बताओ मैटर करता है या नहीं करता है। तो वो डिसीजन आप मुझे लेने दो ना बच्चों, आप सिर्फ मुझे डेली बेसिस पे जज मत करो। It is not students versus teacher, it is a teacher with the students. Why versus with the students? समझ रहा है कि नहीं आपको? ये ओनली थिंग इज आपको कभी कभी लगता है कि अरे यार ये बहुत डांटता है, ये बहुत करता है। भाई तुम्हारे माँ बाप नहीं डांटते क्या आपको? तुम में से कौन है बताओ जो माँ बाप का मार नहीं खाया आज तक?
दो चार लोग मिलेंगे तुम में से, है या नहीं? या सात आठ लोग मिलेंगे बहुत ज्यादा हुआ तो। बाकी हर लोगों ने तो कौन सी कौन सी चीजों से मार खाया पता नहीं, बराबर है या नहीं? तो क्या तुम्हारा दुश्मन है क्या वो? तुम्हारा जिंदगी में सबसे अच्छा कौन चाहता है? माँ बाप तुम्हारे। भाई टीचर यहां पे आपका अच्छा ही चाहता है, समझ रहे हैं क्या? एंड आपको लगता आपको नहीं लगेगा नहीं सर बट ऐसे ऐसे, मेरे भाई तुम्हारे करियर में ही हमारा करियर है, करेक्ट और नॉट? मैं यहां पे आज खड़ा हूं तो क्या मतलब किस बेसिस पे? स्टूडेंट्स रिकमेंड कर रहे हैं एक दूसरे को, नेक्स्ट बैच में आ जाते स्टूडेंट्स, यही हमारा ब्रांड एम्बेसडर्स है ना भाई। तो सोचो तुमको पास करवाने के लिए मैं क्या क्या करूंगा, क्योंकि तुम ही मैं फ्यूचर हो भाई, तुम ही माँ बाप हो, तुम ही फ्यूचर हो। आप समझ रहे हो या नहीं? तो तुमको पास करवाने के लिए हम थोड़ा तो एफर्ट कम क्यों करेंगे भाई, करेक्ट और not? And after teaching for 20 years, वो जो स्टूडेंट पास होने का जो प्लेजर है रैंक में आने के बाद में, पास होने के बाद, एंड देखो हर एक के लिए सक्सेस का डेफिनेशन अलग अलग है, मैं बाद में भी कभी बताऊंगा आपको। रैंक में आना itself is not a success, is not only success, समझ रहा है क्या? कोई बंदा है, समझो कोई गांव से आया हुआ है, मराठी मीडियम में पढ़ा है, बिल्कुल उसको इंग्लिश पढ़ने का प्रॉब्लम है, ये है क्योंकि उसका बैकग्राउंड ये है, उसका पास होना इज अचीवमेंट, जबकि कोई रैंक में आना उससे कम अचीवमेंट है, पॉसिबल है, समझ रहा है नहीं? क्योंकि सबका स्टार्टिंग पॉइंट सेम नहीं है, सबका स्टार्टिंग पॉइंट सेम, एंड हम रेस में भाग रहे भाई, बट स्टार्टिंग पॉइंट सबका अलग अलग है। कौन पहले पहुंचा वो कैसे विनर हुआ, करेक्ट और नॉट? कोई अपनी जिंदगी स्टार्ट कर रहा है 5000 करोड़ से, कोई स्टार्ट कर रहा है माइनस पांच करोड़ से, यस और नो? आकाश अंबानी का करियर और मेरा करियर सेम है क्या? मैं पैदा, मैं यहां पे पूरा प-, जिंदगी भर करियर करके मैं बोला कि भाई मेरे पास 200 करोड़ है, वो बोलेगा कि मैं जब पैदा हुआ था तब 15 लाख करोड़ थे, तो मैं कम हुआ क्या? बिल्कुल नहीं। मैंने, मैं स्टार्ट कहां से किया था, एंड कहां से कहां तक लेके जा रहा हूं, ये मेरा सक्सेस है। हर एक के लिए स्टार्टिंग पॉइंट अलग अलग है। तो तुम में से कोई बोलेगा कि सर मेरा एरिया है, मेरा स्ट्रेंथ है, हाँ, थियरी सब्जेक्ट्स, मुझे costing में 50-55 आया तो बहुत बड़ी अचीवमेंट है। कोई बात नहीं भाई, तुम्हारा वो टारगेट है। ज़्यादा मैंने यहाँ पे जब लिखा था, यहाँ पे थोड़ी दिन पहले मैं जो नोट्स बना रहा था तब यहाँ पे मैंने लिखा था स्पेसिफिकली कि आप देख रहे हो यहाँ पे, तो ये जो पेपर में आपको मिल जाएगा कल, तो ये कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग मई 24, नवंबर 24, टारगेट मार्क्स। आपका टारगेट पहले लिख के रखो आपका, कम से कम मुझे 60 मार्क्स चाहिए, 70 मार्क्स चाहिए, मुझे 80 मार्क्स चाहिए, उसके हिसाब से अपन प्रिपरेशन कर सकते हैं। फिर क्या एग्जाम एग्जैक्टली क्या तुम्हारा टारगेट है costing पेपर में, कितने मार्क्स चाहिए आपको? 60, 70, 80, क्या जनरली आपने सुना तो रहेगा ना लोगों को, कितने मार्क्स आते हैं अप्रॉक्स? को, कौन से स्कोर को अच्छा बोलते, कौन से स्कोर को खराब बोलते? जैसे अभी आप फाउंडेशन पास हो तो आपको मैथ्स में 50 मार्क है और इकोनॉमिक्स में 50 मार्क्स है, तो मैथ्स के 50 को मैं थोड़ा बहुत ठीक ठाक ही बोलूंगा, बट इको के 50 को बहुत खराब बोलूंगा।
Do you agree? Everyone agrees on this? Maths के 50 को मैं ठीक ठाक ही बोलूँगा, है या नहीं? बट इको के 50 अच्छे है या खराब है? खराब है, एक्चुअल में खराब है, है या नहीं? तो पेपर टू पेपर वो चेंज होता है। ऐसे च-, आ-, अपन डायरेक्ट चेक नहीं कर सकते ना भाई कि भाई इको में मुझे 85 मार्क्स है, मैथ्स में 65 है। भाई वो 65 के एफर्ट्स एंड 85 के एफर्ट्स में जमीन आसमान का डिफरेंस रह सकता है। वो मैं इको में, अ, 85 लाने के लिए जितने एफर्ट्स है उसके दुगने एफर्ट्स लगते हैं मैथ्स में 65 लाने के लिए। एफर्ट्स तो अलग-अलग रहते पेपर वाइज। तो costing में आई बिलीव कि एक 70, 75, 80 ये स्कोर बहुत ऑन एन एवरेज पॉसिबल है। 85, 90, 95 ये तक पॉसिबल है, इसके आगे भी पॉसिबल है। ओके, बट बहुत आसानी से तुम 70, 75 मार्क्स ला सकते हो जितना अगर अपन क्लास में कर रहे सिंसेरिटी से। तो मैं आपको देखो डे नंबर मुझ पे क्या कंट्रोल है यहाँ पे, मैं बोलने के लिए तो आपको 100 भी मार्क्स बोल सकता हूँ, बट मुझे वो टेली ब्रांडिंग करना नहीं है यहाँ पे, समझ रहे हैं? जो पॉसिबल है वही क्लेम करना है मुझे, एंड जो मैं बैच में करने वाला हूं वही क्लेम करूंगा। अननेसेसरी मैं आपको पहले 2-3 दिन डेमो में कुछ तो यहाँ पे बहुत अच्छा बहुत अच्छा ये नहीं करूंगा, वो मेरा नेचर भी नहीं है ना मेरी जरूरत है। आप समझ रहे हो क्या बच्चों? ना मुझे उस चीज की जरूरत है। Are you understanding my friends? Right? तो आपको समझ में आ रहा है, आपका टारगेट जो है आपके दिमाग में सेट कर लो। एंड मैं अगर आपको बताऊं कि आपका क्या टारगेट होना चाहिए, तो आपका ऐसा होना चाहिए कि सर बैड लक भी हुआ तो 60 मार्क आना चाहिए। कितना? 60 मार्क्स आना चाहिए। मतलब बहुत लक अच्छा रहा तो एग्जाम्पशन ये नहीं होना चाहिए। आपने बोलना चाहिए सर 60 मार्क्स बैड लक से भी 60 आना चाहिए, सब कुछ ठीक हो गया सर, तो 80, 85, 90 के रेंज में मेरा टारगेट है, उससे ज्यादा आया तो अच्छा ही है। समझ रहा है क्या? बट ये मेरा टारगेट है, बैड लक से 60 मार्क्स आना चाहिए। एंड ये पॉसिबल है बच्चों, ये पॉसिबल है। ओनली थिंग इज दैट क्या होता है, वो अपन एक आधा, आ, कोई तो लोगों का ओपिनियन सुनते हैं, बहुत टफ आया था। जैसे, आ, सीए फाउंडेशन का maths paper is a classic example for this. लोग आते हैं टफ था, हम्म, चल कितने क्वेश्चन टफ थे, 20, 30, 40 है क्या 60 मार्क? 40 क्वेश्चन टफ थे ना, 60 क्वेश्चन तो आपने बुक किए ही थे नंबर बदल बदल के, क्यों नहीं सौ-, 60 सॉल्व हुए? नहीं सर वो 40 क्वेश्चन बहुत टफ थे। अरे 40 क्वेश्चन 40 ही मार्क लेके जाएँगे ना, तो 60 है क्या? नहीं सर निगेटिव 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 वो रहते ना, वो टिपिकल कॉमर्स स्टूडेंट का रोना है कि नहीं? वो मच्छर रहता है ना, उसे काटता भी नहीं जाता भी नहीं, वो अपना गई नहीं गई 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 करता रहता है। भाई काट, एक काम कर काट, तुझे रिक्वायरमेंट 1 मिलीलीटर के लेके जा भाई। नहीं मैं काटूँगा नहीं, हाँ जा फिर, जाऊँगा भी नहीं, क्या करेगा फिर भाई, इरिटेट है कि नहीं? वो है कॉमर्स का स्टूडेंट। कई बार वो जो वो, वो costing वो, वो हाँ क्या भाई costing टफ है? नहीं वो टफ नहीं है भाई, इजी, बट वो, बट वो ऐसा। हाँ क्या भाई टफ इजी है? नहीं इजी नहीं है वो तो।
है कि नहीं? गिंग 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 गिंग, है कि नहीं? पढ़ भाई, इजी हो जाएगा। नहीं कैसे पढ़ू, ऐसे बैठ, चेयर ले, ऐसे बैठ, है कि नहीं? अनपढ़, या तो लाइब्रेरी में जा, या कहीं हॉस्टल पे कुछ रहेगा, कुछ रहेगा, बैठ और पढ़। नहीं बटू कहाँ से स्टार्ट करूं, बुक पेज नंबर वन से स्टार्ट कर, है कि नहीं? वो टिपिकल वो नहीं बनना है अपने को मेरे भाई, समझ रहा है क्या? ऐसा कैसा क्लैरिटी रहती ना इंसान की, भाई मुझे आज इतना करना है, ये करना है, संडे को मैं इधर जा रहा हूँ, मंडे को ये अपना अपना है, ये अपॉइंटमेंट है, ये अब इधर जाना है, मैं फ्राइडे को मूवी देखता हूँ, मैं ये करूंगा, क्लियर भाई, समझ रहा है कि नहीं? कंफ्यूजन नहीं चाहिए जिंदगी में। मैं देखो यहाँ पे भाई सुबह सात से नौ तो एक लेक्चर है, दस से बारह एक लेक्चर है, तुम्हारा एक लेक्चर है, उसके बाद पाँच से सात लेक्चर है, उसके बाद में सैटरडे को मूवी फिक्स है, संडे को इधर उधर घूमना है, मंडे को वापस लेक्चर सात बजे सुबह, समझ रहा है? कोई क्लैरिटी, कोई क्लैरिटी की कमी नहीं है, कुछ नहीं है, बहुत शेड्यूल क्लियर है, समझ रहा है कि नहीं? तुम्हारा एक भी लेक्चर दो सोलह को भी स्टार्ट नहीं होगा, दो पंद्रह को मैं बोलूंगा गुड आफ्टरनून करके। कब? दो पंद्रह को। लास्ट बैच फोर फोर्टी फाइव टू सेवन फिफ्टीन रहता था, ओके। लास्ट बैच में मैंने बच्चों को चैलेंज किया था कि एक दिन भी मैं फोर थर्टी फाइव का फोर थर्टी सिक्स भी हुआ तो आप सबको पार्टी दूंगा। ऑब्वियसली पार्टी तो मिली नहीं, मैंने दे दिया लास्ट बैच देखो, बट वो कोई लेट होने का पार्टी नहीं। फोर थर्टी फाइव के बाद में भी एक दिन भी नहीं आया मैं यहाँ पे। फोर थर्टी फाइव के पहले हर रोज था। आपका एक दिन भी लेक्चर टू सिक्सटीन भी नहीं होगा। कब स्टार्ट होगा? टू फिफ्टीन को स्टार्ट होगा। एंड मैं आपको भी बोलता हूं, एक जिस दिन भी मैं दो पांच टू फाइव से लेट हो जाऊंगा ना, आप बोलना सर आप लेट हो, आज, आज के आज पार्टी दे दो करके, और मैं दे दूंगा। आप समझ रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूं? कब, कितने बजे? दो पांच। एक भी लेक्चर आपका मिस नहीं होगा, अनलेस कुछ ऐसा कुछ भाई समझ रहे हैं ना, मैं आईसीयू में हूं, ये हूं, वो हूं, ठीक है, लेक्चर ऑफ ऑफ कुछ नहीं होगा। आप समझ रहे हो क्या? कितने लेक्चर्स है अपने टोटल? एटी लेक्चर्स, एटी लेक्चर्स, टू हंड्रेड आवर्स है, एटी लेक्चर्स, टू एटी इंटू टू पॉइंट फाइव आवर्स, टू एंड हाफ आवर्स है ना अपना बैच का, तो अराउंड टू हंड्रेड आवर्स, उसमें थोड़ा प्लस माइनस टेन हो सकता है। आप समझ रहे हो क्या? लास्ट जो मैंने बैच रिकॉर्ड किया है वो नाइंटी टू लेक्चर्स का है, बट वो टू आवर्स फिफ्टीन मिनट्स का है, टू आवर्स फिफ्टीन मिनट्स का हर लेक्चर है उसमें, तो अराउंड उतना कवर हो जाता है इसमें, ठीक है। तो ये अपना कुछ मेरे ख्याल से सारे पॉइंट्स हो गए। तो your schedule and hours of study ये डिस्कस हो गया क्या अपना? लास्ट थ्री मंथ्स में अपने को टेस्ट सीरीज और ये डिस्कशन अपन जनवरी में करेंगे। Right way to study costing, okay, मैं बता चुका हूं आपको right way to study costing. सबसे पहले तो आपको यहां पे बिना जजमेंट के आना है। क्या करना है? बिना जजमेंट के आना। देखो एक costing का आपका आपके सीनियर्स को भी पूछोगे तो आपको एक पॉइंट दिखाई देगा, ध्यान दे रहे हो सब लोग, कि एक अकाउंट्स में या फाइनेंशियल मैनेजमेंट में एक सेट पैटर्न होता है मोस्ट ऑफ द टाइम्स कि ये फॉर्मेट में क्वेश्चन सॉल्व होने वाला है, सॉल्व होने वाला है, एडजस्टमेंट डिफर होते हैं question to question, but costing में ऐसा कुछ नहीं होता है। costing में हर क्वेश्चन का फॉर्मेट अलग रह सकता है, वो टेबल बनने वाला है नहीं बनने वाला है ये तक स्टूडेंट को पता नहीं होता है, फॉर्मूला यूज करना है नहीं करना है ये तक पता नहीं होता है। तो इसमें तुम्हारा conceptual clarity matters a lot. बहुत अच्छे से अपने को कंसेप्ट सीखना है बच्चों, समझ रहा है? हर टीचर यही रट लगाता रहेगा आपको, सुबह से कम से कम पच्चीस बार सुना रहेगा आपने, है कि नहीं? Conceptual clarity, conceptual clarity, concept, concept, concept. Concept जो है ना वो डायरेक्ट एक्यूरेसी से लिंक्ड है। किससे?
एक्यूरेसी से लिंक्ड है। आपको लगेगा कि सर मैं बहुत फास्ट सॉल्व करना है मुझे, मेरे दिमाग में आ ही नहीं रहा है। ओके, तो आपका प्रॉब्लम कंसेप्ट का नहीं है, आपका प्रॉब्लम स्पीड का है। And speed has nothing to do with the concept, speed is linked only to practice. समझा क्या मैं क्या बोल रहा हूं? स्पीड इज लिंक्ड टू, अच्छा आप फाउंडेशन से ये थ्योरी सुन रहे हो, क्या दो चीजें इंपॉर्टेंट है पास होने के लिए? एक्यूरेसी, बराबर है ना? एक्यूरेसी, आपका आंसर एक्यूरेट होना चाहिए, एंड स्पीड। एक्यूरेट होके क्या फायदा, पांच घंटे लग रहे तो। एक्यूरेसी एंड स्पीड दोनों इंपॉर्टेंट है। एक्यूरेसी कैसे आएगा? कॉन्सेप्ट से कैसे आएगा? स्पीड कैसे आएगा? प्रैक्टिस से। प्रैक्टिस से एक्यूरेसी नहीं आएगा। गलत चीज प्रैक्टिस करो रोज, गलत ही होगा आंसर। स्पीड बहुत फास्ट है, यस और नो? एक्यूरेसी कहां से आएगा? कॉन्सेप्ट से। समझा क्या? स्पीड कहां से आएगा? प्रैक्टिस से। दोनों इक्वल इंपॉर्टेंट है। तो अपने अपने बैच में अपन क्या करने जा रहे हैं? कंसेप्ट, प्रैक्टिस। समझ में आ रहा है क्या? कंसेप्ट से क्या बिल्ड होगा? एक्यूरेसी। प्रैक्टिस से क्या बिल्ड होगा? स्पीड। समझ रहा है क्या? अपन दोनों करेंगे अपने बैच में। समझ में आ रहा है क्या बच्चों? इट इज नॉट ओनली कि भाई यहां पे मैं कंसेप्ट पढ़ा दिया, तुम्हारे दिमाग में घुसने तक मैं कंसेप्ट पढ़ाऊंगा यहां पे। समझ रहा है क्या? तुम्हारे दिमाग में घुसने तक। आप में से कुछ बच्चे बोलेंगे नहीं सर मुझे तो फाउंडेशन में ही 345 मार्क्स है, 352 मार्क्स है, आप तो मुझे समझने के बाद में आधा घंटा एक्सप्लेन करते हो। क्या फर्क पड़ता है भाई, आपका स्पीड बढ़ेगा ना, है या नहीं? आपको लगेगा थोड़ा यहाँ पे स्लो स्लो पढ़ाता है, बट मेरे सामने एवरेज बंदा बैठ, बहुत सारे, कितने लोग तुम में से सुपर फास्ट कैटेगरी के, तुम अपने आप को क्या कैटेगरी समझते हो? एवरेज, बिलो एवरेज या अबव एवरेज? क्या कैटेगरी समझते हो आपको? एवरेज कैटेगरी समझते रहोगे मोस्ट ऑफ यू। तुम्हें अबव एवरेज भी है बहुत सारे, मैं जानता हूं, है या नहीं? तुम में से कुछ रहेंगे पांच दस परसेंट की भाई उसको बहुत टाइम लगता है, तो मैं कहीं ना कहीं उसके एक्सपेक्टेशन तक जाने की कोशिश कर रहा हूं, समझ रहा है कि नहीं? तो तब तक बाकी का जो जिसको समझ में आया उसको तो प्रैक्टिस होगा ही होगा ना। यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चन मैं आपको चैलेंज के साथ बता सकता हूं बच्चों, चैलेंज के साथ में मेरा स्टडी मटेरियल उठाओ, कंपेयर करो किसी के साथ में भी, इतने नंबर ऑफ प्रॉब्लम कहीं पे भी है तो एक काम करो वापस आना भी मत, उधर ही ज्वाइन कर लेना। आप समझ रहे हो क्या? वापस कंपेयर करने के लिए आना भी मत, उधर ही ज्वाइन कर लेना अगर इससे ज्यादा प्रॉब्लम कहीं पे दिखे तो। एंड ये सारे के सारे क्वेश्चंस मैं क्लास में सॉल्व करके लूंगा। कहां पे? क्लास में सॉल्व करके लूंगा। उसके लिए मुझे बोलने के लिए सिर्फ अस्सी लेक्चर नहीं, एक्चुअल में मैं इतने लेक्चर लूंगा, कोई टाइम पास नहीं करूंगा, कुछ नहीं होगा यहाँ पे। मैं अपनी कहानी नहीं बताऊंगा तो आपको ना मैं नाचूंगा, ना मैं गाऊंगा, ना अपनी लव, लव स्टोरी सुनाऊंगा। समझ रहा है क्या? मैं सिर्फ costing पढ़ाऊंगा, थक गया costing पढ़ा पढ़ा के तो और थोड़ा costing पढ़ाऊंगा, और कुछ भी नहीं होगा। आप समझ रहे हो क्या? ऐसे कोई एक्सपेक्टेशंस है तो टाटा बाय बाय भाई, अपने अपने ये कर लेना, क्योंकि मैं स्टूडेंट के साथ साथ में ना अपने जमीर को भी आंसरेबल हूं। एंड मुझे बहुत इरिटेट होता है ये सब चीजों से, आप समझ रहे हो क्या, बहुत इरिटेट होता है। हाँ, एक आध दिन बहुत कुछ हेवी कॉन्सेप्ट सीखे, थोड़ा बहुत humour, I am not saying कि क्लास को बोरिंग करेंगे, क्लास में बहुत ह्यूमर रखेंगे अपन, मजा आएगा आपको, कभी आपको एक सेकंड भी आपको बोर नहीं होगा। बट वो आपको बोर नहीं होने के लिए मुझे गाने गाने की जरूरत नहीं, मैं costing को ही उतना इंटरेस्टिंग बनाऊंगा, costing को ही उतना इंटरेस्टिंग बनाऊंगा आपको। हाँ, हो सकता है शुरुआत में कभी-कभी लगे आपको एक सेकंड के लिए कि थोड़ा बहुत सर ये कंसेप्ट डाइजेस्ट नहीं हो रहा है, बट आपको तब वेट करना है ना, वहां पे आपको फिर भी ध्यान देना है। मुझे बताओ, आप जब मूवी देखते हो, वेब सीरीज देखते हो, आप को कुछ समझ नहीं रहा है, ऐसा हुआ है क्या कभी? आप देखना चालू किए, आधा घंटा देखे, आपका पूरा ध्यान था, हंड्रेड परसेंट ध्यान था, आपको नहीं समझा कुछ भी, ऐसा हुआ है क्या नहीं बताओ? हुआ है क्या नहीं बताओ? आप क्या किए उस वक्त? वापस नहीं देखे, बट आप क्या सोचे कि भाई कंटिन्यू करते, इन्होंने बनाया मतलब राइट, नो डाउट आगे कुछ तो रहेगा, समझेगा मुझे। ये पहले आधे घंटे में मुझे कैरेक्टर तक नहीं समझ रहे कि क्या है, कौन हीरो है, कौन विलन है, कौन किसका भाई है, बहन है, विलन कौन है, हीरो कौन है, क्या चल रहा है पता नहीं। कंटिन्यू किए कि नहीं आप? क्यों कंटिन्यू किए? आपको बिलीफ था वो डायरेक्टर पे कि भाई इसने बनाया और इतने लोगों ने रिकमेंड किया, मतलब कुछ तो रहेगा इसमें। एंड जब आप हो सकता है कि चार पांच दस एपिसोड देखे, समझो टोटल दस एपिसोड देखे, दसवां एपिसोड देखे, और आपको लगे अरे यार ये जो फर्स्ट एपिसोड में चल रहा था वो तो उसके सपने में था, वो तो फ्लैशबैक में था, है या नहीं, वो तो रियलिटी था ही नहीं। अब आपको दसवें लेक्चर में वन टू टेन की क्लैरिटी आई या सिर्फ टेन की आई? वन टू टेन की। तो मुझे बताओ क्लास में अपना अप्रोच अलग क्यों है फिर? नहीं सर मैं आधा घंटा एक घंटे से ध्यान दे रहा था, मुझे कुछ भी नहीं समझा इसलिए मैं ध्यान नहीं दिया, है कि नहीं अप्रोच? क्योंकि मुझे ध्यान देके भी नहीं समझा था। अच्छा वेब सीरीज भी नहीं समझा था, है कि नहीं? वो भी नहीं समझा था। देखिए ना आप, क्यों? बिलीफ। तो मुझ पे बिलीफ क्यों नहीं है भाई? टीचर पे भरोसा क्यों नहीं है फिर, है या नहीं? टीचर पे भी वो भरोसा होना चाहिए। हम लोग यहां पे इतने सालों से पढ़ा रहे, मेरा अगर खून निकालोगे ना तो एक बूंद costing की आएगी, दूसरी मैथ्स की आएगी, समझ रहा है क्या? तब से हम लोग यहाँ पे costing मैथ्स पढ़ा रहे हैं, तो फिर हम पे भरोसा नहीं है तो किस पे करोगे भाई, है या नहीं? तो सीधी सी बात है, आपको पेशेंस रखना है कि भाई ये मुझे नहीं समझ रहा है, तो सर भी ये जानते हैं कि किसको कितना समझा है, एंड सर फिर भी कंटिन्यू कर रहे हैं, मतलब सर ने कुछ तो सोच के रखा है। एंड मुझे सिर्फ मेरा काम करना है, मुझे सिर्फ ध्यान देना है अभी। This should be your approach. बस मैं ध्यान दे रहा था, मुझे नहीं समझा तो इसलिए गए। भाई तुमको ध्यान अभी इसका मतलब तुमने छोड़ दिया इसलिए समझने वाला है क्या? एंड जब तुम अकेले में बाद में बैठ के वो बुक देखोगे तो मैं यहां पे चिल्ला चिल्ला के सौ बार वो चीज बता रहा हूं तो तुम्हारे दिमाग में नहीं गया, एंड तुम पढ़े और क्लियर हो गया, ऐसा होने वाला है, होने वाला है क्या बाद में फिर? तो ध्यान देना पड़ेगा ना आपको यहाँ पे। नहीं समझ रहा है और ध्यान दो। अच्छा बताओ, वो जो वेब सीरीज में आपको कुछ समझ नहीं रहा था, आप क्या किए? आप ज्यादा ध्यान दिए या कम ध्यान दिए? बाद में ज्यादा ध्यान दिए ना। इनफैक्ट कोई बीच में आया रहेगा बाद में, हट भाई हट, बीच में मत आ, एक सेकंड टीवी पे नजर गई नहीं रहेगी आपकी, है कि नहीं? इधर उधर गई नहीं रहेगी, है या नहीं? हट भाई बीच में मत आ, पहले से कुछ नहीं समझ रहे, अब मुझे और ध्यान देना पड़ेगा। क्लास में ध्यान क्यों दूं मैं, पहले से समझ नहीं रहे कुछ, ऐसा क्यों भाई? अच्छा वो तो आपके करियर से रिलेटेड भी नहीं था, ये तो करियर से रिलेटेड है, है कि नहीं? तो यहां पे आपका ध्यान ज्यादा चाहिए ना, है या नहीं, या कम चाहिए? या एंड आपको समझने तक मैं पढ़ाऊंगा, बट अब कोई तो आपको हेवी कंसेप्ट सिखाना है मुझे, कल जाके सिखाना है स्टैंडर्ड costing में how to calculate material cost variance. मैं सवा दो बजे एक्सप्लेन करना चालू करूंगा, एक्सप्लेन खत्म होगा वो सवा चार बजे। आप बताओ, तुम ढाई बजे ही सोचोगे कि मैं पंद्रह मिनट से ध्यान दे रहा हूं, कुछ नहीं समझा, गायब, क्या फायदा हुआ? सवा चार बजे समझने वाला था वो, गए ना तुम बीच में से, है या नहीं? यस। और अभी कोई हेवी कंसेप्ट मैं आपको क्या दस दो मिनट में बता, हाँ फिर मुझे बार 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 बताना पड़ता है आपको, आपकी तारीफ करना पड़ता है, तुम्हें सब समझाए, फिर आप बोलोगे हाँ मुझे सब समझाए। कैसे समझाए? सर ने बोला ना मुझे समझाए, सर नहीं बोला, दृश्यम है कि नहीं? हाँ वो था, किसने बोला? उसने ही बोला, बराबर है कि नहीं? उसने ही बोला कि वो आया था, है या नहीं? तो ऐसा नहीं होना चाहिए ना भाई, तुमको एक्चुअल में समझना चाहिए, तुमको एक्चुअल में समझना चाहिए, और वो पॉइंट आएगा मेरे भाई। आप सिर्फ trust the process, result will come. समझ रहा है कि नहीं? अगर आप प्रोसेस ही इंजॉय करना चालू करोगे ना, तो आप रिजल्ट के बारे में ज्यादा मत सोचो, ज्यादा मत सोचो, एंड वो रिजल्ट तुम्हारे फेवर में आएगा, है कि नहीं? देखा रहेगा आपने महेंद्र सिंह धोनी का बहुत अच्छा वीडियो है वो, बोला भाई प्रोसेस पे फोकस करो, रिजल्ट पे फोकस मत करो। ट्रॉफी रोज उठ के ट्रॉफी का मत सोचो, बराबर नहीं? रोज क्या सोचो कि भाई अपना मिडिल ऑर्डर कैसे सुधारे, अपन ये बैटिंग स्ट्रेंथ कैसे बढ़ाए, ये बॉलिंग का स्ट्रेंथ कैसे बढ़ाए, अपन ये मिडिल ऑर्डर में चोक नहीं होना है अपने को, इसके लिए क्या करना है, अपना टॉप ऑर्डर कैसे परफॉर्म करेगा, बॉलर का ये मिक्सचर कैसे काम करेगा, है कि नहीं? ये काम करो, ट्रॉफी आएगा। और रोज उठ के ट्रॉफी की सोचोगे तो क्या होगा, बराबर है ना? एक तो वो प्रोसेस को टफ कर रहे हो आप, वो ऊपर से एंजॉय भी नहीं कर रहे हो, है नहीं? एंजॉय द प्रोसेस, क्लास को एंजॉय करो, रिजल्ट ऑटोमेटिक तुम्हारे फेवर में आएगा, रिजल्ट ऑटोमेटिक तुम्हारे फेवर में आएगा। एंड मैं तुम में से जो एवरेज से एवरेज बच्चा बैठा है, राइट, उसको समझने तक पढ़ाऊंगा बच्चों, तो you don't worry at all my friends. Okay, one more question था, व्हाट शुड बी अवॉइडेड। तो व्हाट शुड बी अवॉइडेड, मैंने क्या करना चाहिए ये बताया, तो क्या नहीं करना चाहिए उसी में आ गया। ये छोड़ के आपको जो मैंने बोला दो आवर्स पढ़ाई करना है आपको, बाकी जो आपको एंजॉयमेंट करना है करो, बट वो एंजॉयमेंट मत करो कि जिसकी वजह से आप बाकी चीजों पे डिस्ट्रैक्ट हो जाओगे। समझ रहा है क्या? डिस्ट्रैक्ट नहीं होना है। Social Media जितना कम हो सकता है उतना करो, जितना कम हो सकता है उतना करो बच्चों, अगर पॉसिबल है तो बेटर रहेगा, बहुत अच्छी जिंदगी रहेगी तुम्हारी। 99% of the problems of your life are not the problems, just switch off the mobile, just switch off the mobile. वो प्रॉब्लम ही नहीं है, वो प्रॉब्लम ही नहीं है, सिर्फ तुम्हें लग रहा है कि प्रॉब्लम है। क्यों? क्योंकि तुम्हारा मोबाइल ऑन है।
मोबाइल बंद करो, आपको कल सुबह कोई तो बोलेगा अरे वो कल शाम को ये प्रॉब्लम आया था, सॉल्व भी हुआ, मैं तुझे कोशिश कर रहा था, तू आउट ऑफ कवरेज था और सॉल्व हो गया बोलेगा वो। वो नहीं बोलेगा कि तेरे वजह से कुछ रुक गया। आप समझ रहे हो क्या? वो क्या बोलेगा? सॉल्व हो गया। एंड आप कोई बिजनेसमैन भी नहीं हो कि भाई एक आध फोन कॉल मेरा और यार ये कॉल मिस हो गया, मेरा डेढ़ करोड़ का नुकसान हो गया ना। कोई आपका ऐसा होने वाला है कि मैं स्विच ऑफ किया मोबाइल एंड, uh, ओपन करके देखा बाद में तो मिस कॉल अलर्ट में आ रहा है नरेंद्र मोदी तीन कॉल है कि नहीं, अमित शाह पांच मिस कॉल, ऐसा तो नहीं है। अपने को कौन कॉल कॉल करने वाला है? वही चिंटू पिंटू मंटू है कि नहीं, बराबर है कि नहीं? वही अपने को चार मेस पे आ रहा है क्या रे, खाना खाने चल रहा है क्या रे, वही कॉल आने वाला है अपने को, बराबर है कि नहीं? तो थोड़ा अवॉइड करने का हो सकता है। मोबाइल के इशारे पे नाचना नहीं है अपने को, आप समझ रहे हो ना, बस एक फैसिलिटी टूल है। अच्छा मुझे बताओ, आपके मोबाइल, अ, प-, मम्मी पापा ने आपके पास, हर एक के पास मोबाइल दिया है, उसका रीजन क्या था? क्या सोच के मोबाइल दिए? भाई कुछ इमरजेंसी में मेरे बच्चे को काम में आना चाहिए, कहाँ किसको कॉल करेगा वो? कब आई थी इसकी पहले इमरजेंसी बताओ? हाँ आप बोल रहे हो कि भाई सर मोबाइल की वजह से मैं बच गया सर, नहीं मोबाइल नहीं होता तो क्या होता मेरा। हाँ बताओ कब आई थी इसके पहले? एक आधा किस्सा रहेगा हजार में से कोई तो जो बोलेगा, अदरवाइज बताओ अपना फालतू में टाइम पास ही कर रहे हैं ना अपन उसमें। कोई इमरजेंसी आने नहीं, एंड इमरजेंसी आने वाली है तो आप को कांटेक्ट नहीं कर सकते, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है, समझा या नहीं? अगर समझो मुझे अभी सुशील भंडारी को कांटेक्ट करना है, वो चांद पे भी गया तो मैं कांटेक्ट करूंगा, समझा या नहीं? कैसे भी वो मोबाइल चालू हो ना हो, अगर मुझे सच्ची में काम है ही तो करेक्ट है। मुझे किसी को काम है तो वो कांटेक्ट करेगा, कैसे ना कैसे कांटेक्ट करेगा। एंड अगर वो कांटेक्ट नहीं कर रहा है मतलब वो काम इतना इंपॉर्टेंट नहीं है एंड मेरे बिना भी हो सकता है, है या नहीं? तो अन्य मोबाइल पे इशारे पे मत नाचो। Why CA inter is most important level मैंने बता दिया है। ओके, नंबर ऑफ लेक्चर्स। अच्छा सुनो, एक जो लोग ऑनलाइन कर रहे हैं उनको भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इस बैच में टोटल 80 लेक्चर्स है, उसमें से मिनिमम 10 लेक्चर पहले यूट्यूब पे रहेंगे। कितने? 10 lectures will be on YouTube, उससे ज्यादा है। लास्ट बैच में मैंने 16 लेक्चर्स यूट्यूब पे लिए थे पहले। कितने? 16। आपको लग रहा है क्यों इतने यूट्यूब पे लेक्चर होते हैं? क्योंकि इसमें हजारों जो एडमिशन होते हैं ऑनलाइन, उसको हम लोग ये टाइम में ऐप, ऐप का एक्सेस दे देते हैं और वो कंफर्टेबल होने तक वेट करते हैं। यूट्यूब का एक्सेस तो सबको है, बट ऐप पे देख लेते कि भाई वो बच्चा कंफर्टेबल है क्या, उसको कोई प्रॉब्लम है क्या। कोई बच्चा 4 लेक्चर के बाद में, कोई 5 लेक्चर के बाद में, कोई 10 लेक्चर के बाद में, कोई 8 लेक्चर के बाद में, हम लोग बोलते तेरा काम हो गया ना भाई, तू अभी एक काम कर, यूट्यूब से मत देख, तू अपने अपने ऐप से देख, तो अपने ऐप से देख। तो ये प्रोसेस में हमें कुछ टाइम चाहिए रहता है ना फ्रेम, जिसमें हम ये सब सेटल करें। तो ये सेटल होने तक ये पूरे लेक्चर्स यूट्यूब पे रहेंगे। पहले 10 लेक्चर तो कम से कम यूट्यूब पे रहेंगे, उससे ज्यादा ही बट कम नहीं। आप समझ रहे हो क्या? तो आप में से कोई बोल रहा है कि सर मेरा ये पहले कुछ लेक्चर मिस हो रहे, कुछ हो रहे, कोई चिंता नहीं है। एंड यूट्यूब पे एक बार लेक्चर हुआ तो यूट्यूब पे ही रहता है, वो, वो बाद में थोड़ी डिलीट होता है वहां से, आप समझ रहे हो क्या? तो ca vinod reddy YouTube channel पे या वी स्मार्ट के चैनल पे दोनों जगह पे ये लेक्चर स्ट्रीम हो रहा है अभी, और आप दोनों चैनल को सब्सक्राइब करके रखो एंड ये दोनों चैनल पे ये लेक्चर उधर ही रहेगा। इनफैक्ट प्रॉपर उसका प्लेलिस्ट बनेगा उधर, ca vinod reddy राइट अगस्त 23 बैच टारगेटिंग मई 24 एग्जाम का प्ले लेक्चर 1 2 3 4 5 6 7 8। इसके आगे भी कभी बाई चांस समझो आ, कुछ ऐप में प्रॉब्लम है, कुछ है, तो हम वो लेक्चर यूट्यूब पे ले लेते हैं, वो भी उस प्लेलिस्ट में चला जाता है बच्चों। तो बिल्कुल भी चिंता मत करना जो लोग ऑनलाइन अटेंड कर रहे हैं कि भाई हमारा क्या होगा, तो तुमको जब तक तुम ऐप पे आते नहीं है तब तक ये लेक्चर यूट्यूब पे होगा। डोंट वरी एट ऑल। हमें कोई ऐसी चिंता नहीं कि भाई यूट्यूब के इतने लेक्चर ज्यादा क्यों हो गए, क्या हो गए, कुछ नहीं, हमें उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। आप समझ रहे हो क्या? तो तब तक ये लेक्चर यूट्यूब पे रहेगा। आप में से हो सकता है किसी को कभी लगेगा कि भाई उस समय पे सर मुझे उस समय पे कोई आधा घंटा जो पढ़ाया था आपने वो वापस देखना है, आप देख सकते हो वापस। इनफैक्ट जो फेस टू फेस अटेंड कर रहे हैं उनको भी आपका एक्सेस मिलेगा, आपको भी तो थर्टी परसेंट बैकअप मिलने वाला है। फेस टू फेस में जो उनको कॉम्प्लीमेंट्री वो है ही। आप समझ रहे हो क्या? फेस टू फेस जो अटेंड कर रहा है, बाय चांस मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि ये ऑप्शन कभी यूज मत करो, बट बाय चांस आपको लगता है कि भाई मैं एक दिन सर मैं बहुत ही बुखार आ रहा था, मुझे कुछ प्रॉब्लम था, मैं नहीं आ सकता सर, एक दिन जेन्युइन प्रॉब्लम है, तो आप उस दिन लेक्चर कर लो, आपका सिंगल क्लिक पे लेक्चर चालू हो जाएगा घर पे बैठ के। आप समझ रहे हो क्या? दूसरे दिन वापस फेस टू फेस आ जाओ। समझ रहे हैं क्या? एक आध दिन आपको कोई इशू है, कुछ प्रॉब्लम है, बट मैं क्या सजेस्ट किया आपको, गलती से भी ऑप्शन यूज मत करना। बट कभी हो सकता है कि भाई सर बेड से उठ नहीं सकते सर, तो उसमें यह भी पॉसिबिलिटी कि फिर घर पे बैठ के भी नहीं कर सकता, तो फिर आपके पास बैकअप है। आपके पास क्या है? बैकअप। मतलब देखो बच्चों, हम जब सीए की क्लास करते थे ना, तो सबसे पहले तो आधे सब्जेक्ट का क्लास ही नहीं होता था, थ्योरी प्रैक्टिकल सब्जेक्ट का क्लास होता था, उसमें भी मिस हो गया, मतलब हम लोग सिर्फ नोटबुक इधर उधर करके मैनेज करते थे। तुम्हारे पास कितने ऑप्शन है अभी, आप समझ रहे हो क्या? Face to face batch available है, वही बैच आपके ऐप पे लाइव स्ट्रीम हो रहा है, आप समझ रहे हो क्या? आप घर से भी देख सकते हो बैठ के। अगर वो भी मिस हो गया तो आपके पास बैकअप अवेलेबल है, बैकअप अवेलेबल है। उसके बाद में आपके पास आपके नोट्स कंप्लीट नहीं हुए तो पूरा जो क्लास में कंप्लीट होगा, मैं यहां पे आपको बता दूं नोट्स, यहां पे ये आपको मेरा Telegram दिख रहा है क्या? अभी दिख रहा है क्या आपको Telegram ओपन हुआ दिख रहा है क्या Telegram? ये देखो, ये लास्ट में दिख रहा है क्या? ये CA costing वॉल्यूम 1 दिख रहा है क्या लास्ट में फाइल? ये लास्ट में एक फाइल दिख रही है क्या आपको? ये देखो अभी तक 1200 डाउनलोड भी है उसको, ठीक है, 1.2 के डाउनलोड। तो ये आपके वॉल्यूम 1 नोट्स है, तो बाई चांस किसी को नोट्स नहीं मिला तब तक आप उसके कुछ पहले पेजेस प्रिंट करके ले सकते हो। अच्छा, इसके मैं पिन फाइल्स में जाता हूं, दिख रहा है क्या आपको ये बच्चों? इसमें आपको ये पिन फाइल्स में कुछ फाउंडेशन के लेक्चर्स है, ये दिख रहा है क्या आपको? ये लेट से ये चैप्टर स्टैंडर्ड costing, ये मार्जिनल costing दिखा क्या आपको? ये मार्जिनल costing का लेक्चर्स का फाइल दिख रहा है क्या आपको? ये मार्जिनल costing पीडीएफ ऐसे दिख रहा है क्या? ओके, तो ये देखो मार्जिनल costing का पीडीएफ। ओके, तो ये मैंने लास्ट बैच में जो क्लास में सिखाया हुआ है, ये, ये सब कुछ मैंने फ्री रिसोर्स में डाल के रखा है। देखो ये कितने क्वेश्चन है, 123 पेज है ये सिर्फ एक चैप्टर, ये सब कुछ मैंने क्लास में लिखा हुआ है। आपको दिख रहा है मेरी हैंडराइटिंग है, दिख रहा है या नहीं दिख रहा है? तो ये सारे पेजेस देखो, ये क्वेश्चन नंबर सेवन। अब आपको लगेगा कि सर इस बार, इस बार यही क्वेश्चन सॉल्व करने वाले, बट कहां पे समझा कि आपको? अब ये जो क्वेश्चन है यहाँ पे मैंने क्या लिखा है, दिख रहा है कि आपको ये? Let's say this question, let's say this question, ये क्वेश्चन नंबर 61 पेज 306 दिख रहा है क्या आपको? ये 61 306 दिख रहा है क्या? इसका मतलब मैं प्रीवियस बैच में क्या करता था, चलो बच्चों क्वेश्चन नंबर 61 पढ़ते जो आपके नोट्स में पेज नंबर 306 में। तो बच्चे यहाँ पे पेज नंबर 306 पे क्या करते थे समझा ना, वो क्वेश्चन पढ़ते थे, अपने नोटबुक में आंसर लिखते थे। अब तुम सब क्या करने वाले समझा क्या, वहीं पे नीचे, तो मैंने वहीं पे कुछ, वहां पे, यहां पे कुछ हिंट दिया है क्या? कुछ भी हिंट नहीं दिया, पूरा पेज ब्लैंक छोड़े मैंने, देखो है या नहीं? देखो पूरा ब्लैंक पेज है ये, है ना? आपका नोटबुक का एज गुड एज आपका नोटबुक का पेज है ना ये, है या नहीं? तो इसमें कोई हिंट नहीं है, या इसमें मैं कुछ स्पून फीडिंग नहीं कर रहा हूं आपको, समझ रहा है क्या? तो ये, ये देखो, ये सारे नोट्स Telegram पे दिख रहे हैं क्या आपको? दिख रहे हैं या नहीं दिख रहे? अच्छा, इसके साथ साथ में आपको लगता होगा कि सर टेस्ट वेस्ट ये सब फालतू के क्लेम करते रहते, होते होते कुछ नहीं टेस्ट। ओके, देखो ये टेस्ट आपको दिख रहे हैं क्या यहाँ पे कुछ, आप खुद ही देखो, ये फाउंडेशन के नोट्स भी है बीच बीच में, आपको दिख रहा है क्या कुछ? ये सीए फाउंडेशन के भी नोट्स, ये पिंड फाइल्स में आपको सब, सॉरी ये पिंड फाइल्स है सिर्फ। तो ये देखो आपको यहाँ पे नोट्स साथ साथ में मैं थोड़ा फ्रेंडली हुई आपको दिखता रहेगा। देखो इतनी फोटो है जो स्टूडेंट के साथ में लिए हुए है, तो ये स्टूडेंट मेरे पास में भी आ जाता है, मतलब, मतलब उसको डर नहीं लगता है, है कि नहीं? कुछ कुछ लोग रहते हैं नहीं रे भाई वो बहुत डेंजर खतरनाक आदमी है, है कि नहीं? तो कोई खतरनाक नहीं है भाई, है कि नहीं? मैं भी इंसान हूं। आप समझ रहे हो क्या बच्चों? तो देखो ये टेस्ट टेन जो है भाई, ये टेस्ट टेन का आंसर है। टेस्ट टेन का क्या है आंसर, जो रिसेंट में पोस्टेड फाइल है, देखो ये टेस्ट टेन, ये देखो ये टेस्ट टेन का क्वेश्चन पेपर है। अच्छा मैं डायरेक्ट टेस्ट टेन तो डाला नहीं रहेगा ना, उसके ऊपर रहेगा ना टेस्ट वन टू, है या नहीं? क्या लगता है आपको? नहीं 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 नहीं, आज उसने टेस्ट टेन ही डाला रहेगा डायरेक्टली। ये ऑनलाइन दिखाया मैंने आपको ये ऊपर से, है कि नहीं? तो सब कुछ क्लास में कंप्लीट होता है। ओके, और कुछ प्रूफ चाहिए रहा तो आप मुझे क्लास के बाद मिलो, ठीक है? मैं आपको और अच्छे से बताता हूं, ठीक है? Social Media का मैंने बता दिया कि अगर आप अवॉइड करोगे तो बेटर है, but for free resource purpose Telegram Vinod Reddy channel आप ज्वाइन कर लेना फॉर फ्री रिसोर्स। तो मुझे चाहिए कि आप में से online, offline, face to face जो भी बच्चा बाद में कभी जीडी अगर ये बच्चा बाई चांस देख रहा है गूगल ड्राइव के थ्रू, तो मैं चाहता हूं कि आप अभी इमीडिएटली मेरे इस सेंटेंस के बाद में आप CA Vinod Reddy Telegram channel join कर रहे हो। ओके, जो लोग दो मिनट से फेस टू फेस के लिए थोड़ा सा डिस्ट्रैक्ट करता हूं मैं, ये यहाँ पे डिस्पैच ऑफ नोट्स, जो लोग ऑनलाइन बहुत सारे स्टूडेंट्स ने जहां जहां से एडमिशन लिया हुआ है, ओके, तो आपको बहुत जल्द नोट्स मिल जाएंगे बच्चों। बट स्टूडेंट को क्या आजकल बहुत एंग्जाइटी रहती है कि sir notes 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 notes, तो इसके लिए मैंने क्या किया देखो बच्चों, कोई, कोई छह सौ पेज का पीडीएफ बिना कुछ आपके बोले मैंने यहाँ पे अपलोड करके रखा है।
उसमें से पहला एक चैप्टर का प्रिंट लेने के लिए ब्लैक एंड व्हाइट को आपको दस बीस रुपए लगना नहीं है, तो उसके लिए अननेसेसरी वो प्रोसेस को कॉम्प्लिकेटेड मत करो रोज पूछ के। आपको नोट्स मिल जाएंगे बराबर, सारे प्रिंटेड नोट्स आपको मिलने ही वाले हैं, समझ रहा है। फेस टू फेस का तो कोई सवाल ही नहीं है, आपको तो कभी आज भी मिल सकते हैं यहाँ पे, ओके। बट अब ये वॉल्यूम पे क्वांटम पे हमें प्रिंट करना रहता है, बारह सौ पेज का नोट्स है, ग्यारह सौ के ऊपर पेजेस है, ये सब प्रिंट करने में थोड़ा कभी-कभी टाइम लगता है। तो तब तक आप क्या जो ऑनलाइन है या जो जीडी के मोड पे थ्रू कर रहे हैं, और आपको अभी अब मेल आया हुआ है, ऐप का एक्सेस आया हुआ है बट हार्ड कॉपी नहीं आया है, तो आने तक आप वो नोट्स के थ्रू कर सकते हो। जैसे मैंने बताया डाउट सॉल्विंग के मल्टीपल तरीके हैं, उसमें से कोई भी तरीके से अपन कंटिन्यू कर सकते हैं, बराबर है ना बच्चों। डाउट सॉल्विंग के मल्टीपल तरीके हैं क्या? व्हाट्सएप है, Telegram है, बहुत सारे तरीके हैं। अच्छा, ये, अ, टू एंड हाफ आवर्स का लेक्चर बच्चों बहुत ज्यादा लेंदी हो जाता है क्या? बहुत आपको हो सकता है ना इसके पहले कभी डेढ़ घंटे का ही लेक्चर रहेगा या एक घंटे का ही रहेगा, ये पॉसिबल है टू एंड हाफ आवर्स का, बट आपको ये सिर्फ दो चार दिन लगेगा, ओके। उसके बाद में आप लास्ट बैच के बच्चों को देखो, मैं उनका ऑफिशियली टाइम था four forty five to seven, मैं उनको सात बीस को, सात पच्चीस को छोड़ता था, ओके। आप वो बोलते थे कि वो लास्ट लेक्चर था ना मेरा, इसलिए मेरे पास वो एडवांटेज था। अब, अब वो नहीं है, ठीक है। अब क्योंकि आगे अकाउंट्स का लेक्चर है ना, तो मुझे वो टाइम पे छोड़ना ही पड़ेगा, ठीक है। हम कोई, हम पूरी की पूरी हंड्रेड परसेंट कोशिश करेंगे कि आपके कोई अननेसेसरी एक्स्ट्रा लेक्चर ना होंगे। अगर अपन सिंसियरली करेंगे तो we can take off on every Sunday, we can take off on every Sunday. But by chance, by chance मैं वन परसेंट पॉसिबिलिटी बोल रहा हूं कि कुछ अगर है जिसकी वजह से मान लो अब वेनसडे को लेट्स से गणपति विसर्जन की छुट्टी हो गई, तो फिर हम करस्पॉन्डिंग उसके बाद के संडे को क्यों छुट्टी लेना यार, फिर वो अपन कर सकते हैं, फिर वो संडे भी अपन उसको वर्किंग बना सकते हैं, फिर समझा क्या। या लेट्स से फ्राइडे को कुछ तो छुट्टी है जहां पे मान लो यहाँ पे ट्रैफिक जाम रहता है, उसकी वजह से सबको छुट्टी देना ही पड़ा, कॉर्पोरेशन ने बोला कि भाई क्लास नहीं कंडक्ट हो सकते, तो फिर हम फ्राइडे का और संडे तो छुट्टी होता ही है बोल के नहीं लेंगे ना यार। हम लोग, हम लोग थोड़ी कुछ ऐसे गवर्नमेंट की नौकरी अपने को कि संडे को छुट्टी लेना ही है अपने को, समझ रहे कि नहीं। तो अपन संडे को भी वर्किंग रख सकते हैं फिर, ओके। तो जो भी आपका दिवाली का छुट्टी भी आने वाला है बीच में, जो भी कुछ दिवाली का सात आठ दिन जो एंड जो भी छुट्टी रहेगा वो सारे क्लास का कॉमन ही रहेगा सबका। पुणे में जो भी कुछ होता है शेड्यूल, हम लोग यहाँ पे मेरे ऑफिस में बैठ के हम सारे अकेडमी में मिलकर शेड्यूल बनाया था, तो शेड्यूल में पांच मिनट का भी इधर उधर नहीं आप देख सकते हो सब्जेक्ट वाइज, बराबर है ना। सारे सब्जेक्ट अगर यहाँ पे costing चल रहा है तो सब जगह costing ही चल रहा है उस समय पे, समझ रहा है कि आपको ये? तो आपको बिल्कुल वो टाइमिंग का कन्वीनियंस और इसकी कोई जरूरत नहीं है या कोई आपको चिंता करने की जरूरत है, सब कुछ everything will be as per time table my friends, ठीक है। तो ready, so you can start with the syllabus. बस होगा इंट्रोडक्शन, या और कुछ बताओ मेरे बारे में? नहीं, मेरे बारे में कुछ ऐसे बताना है तो बता दो, कोई एक कहानी क्रिएट करके बताता हूं तो आपकी था कि आपको पहले दिन मजा आ जाए, कुछ ऐसे बताओ क्या, कुछ इमोशनल करूँ क्या आपको थोड़ा, ऐसे कुछ कर सकते, जैसे कि एग्जांपल बोल के कर सकते हो, जनरली क्या कर सकते हैं बताओ क्या थोड़ा, क्या स्टूडेंट को आजकल बहुत मजा आता है उसमें, बहुत पसंद आता है स्टूडेंट को। आ, समझो मैंने बोल दिया कि आ, हम तीन भाई थे, आपको ऐसे आज Vinod Reddy दिख रहा है आपको, आज आपको दिख रहा है कि ये सब कुछ बढ़िया, ऐसा नहीं था पहले। मैंने कहां से स्टार्ट किया है ये मुझे मालूम है। अब आपको जोक लग रहा है क्योंकि मैं वो माहौल बनाया ना पहले वैसे, बट अगर मैं रियली ऐसा बोलूं तो आप बोलोगे है कि नहीं, आप ऐसा करोगे। फिर मैं बोलूंगा एक बार हम तीन भाई थे और हम, मैं एक बार मम्मी को बोला शाम के समय पे, मम्मी भूख लगी है। मम्मी बोली बेटा खाना तो नहीं है। फिर मेरा भाई भी बोला कि मम्मी भूख लगी है। मेरी मम्मी बोली बेटा खाना। फिर मम्मी ने पापा को बोला कि देखो तीनों बच्चे भूखे सो रहे हैं, उनको खाना नहीं है। पापा बोले मैं क्या करूं, मैं दिन रात मेहनत कर रहा हूं, मैं खेत में काम कर रहा हूं, मैं क्या करूं। फिर हम मम्मी को बोले मम्मी मम्मी हमें भूख नहीं है, मम्मी हम सो रहे हैं ऐसे। फिर मम्मी ने हाँ, एक कुछ तो कैसे तो रोटी बनाई और फिर हम लोग तीनों ने थोड़ा थोड़ा खाई, थोड़ा मम्मी ने भी खा लिया, फिर मैंने पापा को भी थोड़ा खिला लिया। एक चपाती में हम पांच लोग खाना खाए और फिर मैं सो गया। एंड सोते वक्त फिर मेरा तो भाई थोड़ा थोड़ी देर से उठा और बोला कि हम लोग तो भूखे सो रहे, बट हमारा फ्यूचर जो जनरेशन आएगा ना वो भूखा नहीं सोएगा, सीए फाउंडेशन है कि नहीं, ऐसा कुछ है कि नहीं। फिर, फिर आपको उस केस में आपको क्या लगेगा, भाई क्या स्ट्रगल किया इस इंसान ने, मजा आ गया, घंटा स्ट्रगल किया, ठीक है नहीं, बोलने के लिए बस, है कि नहीं। जो रियल में किया उतना बस है यार, उसको मसाला लगा के जो बन रहा है ना वो किसी काम का नहीं है। आप समझ रहे हो क्या? मैं एक्चुअल में बताता हूं, हम तीन भाई, हम म-, म-, कोई बड़े कोई, आ, खाने पीने के प्रॉब्लम नहीं थे, बट हम कोई अमीर नहीं थे। गांव में जमीन थी बस, खाने पीने लायक था बस सब कुछ, बट कभी लगा नहीं गरीब है करके, क्योंकि गांव में अपन देखते थे सब अपने जैसे ही थे, है कि नहीं, अपने जैसे अपन गरीब थे तो बाकी भी गरीब है, तो कंपैरिजन ही नहीं है, तो बहुत खुश, अपने पास कर नहीं है तो किसी के पास नहीं है, है कि नहीं, तो कोई कंपैरिजन नहीं है, खुश है अपन, है कि नहीं। मैं यहाँ पे हूँ, सीए 20 साल से सीए बन गया। मेरा बड़ा भाई इमिग्रेशन कंसल्टेंट है, एलएलएम किया स्कॉटलैंड से, अभी मेलबर्न में रहता है। उससे बड़ा मेरा भा-, बड़ा भाई डॉक्टर है और यूएस में रहता है, कैंसस सिटी में। हम तीनों गांव के मराठी मीडियम में पढ़े, गांव के मराठी। बट सुनो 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 सुनो, तालियां मत बजाओ, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, हमने कोई एक्सेप्शनल काम नहीं किया भाई, रोज उठे पढ़ाई किए एंड बाकी कुछ नहीं, नॉर्मल काम किए। आपको लगता है कि हम कोई तीर नहीं मारे, कभी भूखे नहीं सोए, कभी कुछ भी नहीं, समझ रहा है क्या? कॉलेज लाइफ एंजॉय किए, समझ रहा है कि नहीं? एंजॉय कर, समझ में आ रहा है कि लड़की पसंद आई, शादी किया उसके साथ, समझ रहा है क्या? तो, तो ऐसा सुन रहे हो क्या? तो, तो फालतू का स्ट्रगल नहीं किया। वो अन्य से आपको मैं क्या बताऊं कि मैं कैसे किया, कुछ भी नहीं भाई, रूटीन, रूटीन जिंदगी, अपन बस पढ़ो, आओ क्लास करो, 2 घंटे पढ़ाई करो, पास हो जाता है। समझता है क्या? अननेसेसरी मैं भूखा सोया, मैं कुछ तो किया, मैं रात भर पढ़ा, कोई जरूरत नहीं है मेरे भाई, समझ रहा है कि नहीं? सीए फाइनल को 3 साल है आगे, समझ आया क्या? इंटरमीडिएट में तुम्हें यहाँ पे पूरा सब कुछ टीचर काम करवा देता है, तुम्हें सिर्फ रोज 2 घंटे पढ़ना है एंड लास्ट के 3 महीने मर मर पढ़ना है। एंड 3 महीने पढ़ना कौन सी बड़ी बात है यार, है क्या? बस खत्म, result will be in your favour, that's it, है कि नहीं? एंड जिसको करना है, एक अपॉर्चुनिटी है जो दुनिया ने, भगवान ने, आपके माँ बाप ने तुम्हारे सामने दी है, ग्रैब करना है, करो, नहीं तो है ही बाद में booster revision, one day revision है ही ना। 2 दिन में costing पढ़ो, आधे घंटे, कुछ कुछ रहते ना यूट्यूब पे वो आके कमेंट करते कि सर मैंने आज तक कभी मैथ्स नहीं पढ़ा है, परसों एग्जाम है, how, how can I score 85 plus. अच्छा ये जोक लगा कि नहीं आपको? उससे बड़ा जोक उसका आंसर रहता है, देख तू 85 प्लस स्कोर कर सकता है, तुझे सिर्फ ये लेक्चर देखना है। अच्छा ये लेक्चर में 85 तो क्या Regular Batch में झक मारे क्या? <laughs> Regular Batch में क्या किए भाई, बराबर है कि नहीं? अगर एक लेक्चर करना ही 85 आने वाला था तो बराबर है कि नहीं? इधर 200 घंटे क्या करने वाले फिर अपन, बराबर है कि नहीं? मेरे वर्डिंग पे मत जाओ, बट ये सही है कि नहीं बताओ। वर्डिंग छोड़ो यार, मेरा थोड़ा प्रॉब्लम है वो, आप समझ रहे हो क्या थोड़ा, बट समझ सकते हैं। आजकल तो ऐसे ही तुम तो वेब सीरीज वगैरह देखते हो तो अनफिल्टर रहता है सब कुछ, तो वर्डिंग वगैरह तो आजकल चलता है ना उतना, है नहीं? तो चलो बच्चों ये अपन एक्चुअल में सिलेबस स्टार्ट कर देते फिर। ओके, मैं डे नंबर 1, ये जो आप हो सकता है कि आपके पास जिनके पास नोट्स नहीं है वो कहाँ पे लिखेंगे, तो आप कोई भी नोटबुक में लिखो या मत लिखो, उससे भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, बट अगर हो तो ये यूट्यूब लेक्चर देखिए, इतना जितना मैं आज लिख के दूंगा उतना आपको कल कंप्लीट करना रहेगा, या जब भी बाद में भी कंप्लीट किया तो कुछ नहीं, मैं सिलेबस वगैरह लिख के देने वाला हूँ, चैप्टर्स वगैरह, उतना करोगे ना बच्चों, कर सकते कि नहीं उतना? तो मैंने यहाँ पे ऐसे आपके लिए लिखा था कुछ, welcome to CA inter, तो I welcome all of you to officially I welcome to CA inter. अभी तक तो मैं इंट्रोडक्शन दे रहा था फॉर द सिलेबस, ठीक है बच्चों। कुछ डाउट रहा तो आप पूछ सकते हो बच्चों, आप में से किसी को कोई डाउट है? हाँ बेटा, कुछ डाउट वगैरह है? कुछ भी रहा तो पूछ सकते हो। ओके, तो कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग, ये पेपर प्लीज प्लीज बच्चों मेंटेन द साइलेंस। अभी नोट्स में क्या ओपन करना है क्या मैं बताऊंगा ना यार। पेपर का क्या नाम है आपने? Cost and management accounting, but हम उसको कैजुअली बोलते हो costing बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बट एक्चुअल मीनिंग costing का डेफिनेशन अलग है, कॉस्ट अकाउंटिंग का अलग है, मैनेजमेंट अकाउंटिंग का डेफिनेशन अलग है, वो भी हम सीखने वाले हैं। हम उसको कैजुअली क्या बोलते हैं? Costing, बट पेपर का नाम है कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग। पहले CA inter में जब इसको आईपीसीसी हुआ करता था, क्या हुआ करता था? तब इस पेपर का नाम था कॉस्ट अकाउंटिंग। क्या था? कॉस्ट अकाउंटिंग। अब क्या है? कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग। तो उन्होंने सीए फाइनल का कुछ सिलेबस इंटर में पुल कर दिया एंड वो सब्जेक्ट का नाम कॉस्ट अकाउंटिंग से क्या चेंज कर दिया? Cost and management accounting. Cost and management accounting, समझ रहा है? तो ये पेपर का अपने नाम है, बाकी सब ये छोटे मोटे पॉइंट्स मैं डिस्कस कर चुका हूं। तो इसके सिलेबस क्या है, ये costing का सिलेबस क्या है, ये पहला क्वेश्चन। तो कितने चैप्टर्स है costing के सिलेबस में?
देखते चलो यहाँ पे मैं लिखूंगा ये थोड़ी देर के बाद। बट सुनो बच्चों, ऐसे डायरेक्ट चैप्टर 1 2 3 4 5 की जगह पे मैंने सिलेबस को तीन पार्ट में डिवाइड किया। सिलेबस को तीन पार्ट में डिवाइड किया। तो तीन पार्ट है बच्चों। पहले जो है ये आपके, अगर आप वॉल्यूम 1 ओपन कर रहे हो तो ये वॉल्यूम 1 के पेज नंबर 30 के 25 के आसपास है। पेज नंबर 25 पे वॉल्यूम 1 के, वॉल्यूम 1 के पेज नंबर 25 पे आ जाओ। समझ रहे हैं आपको? ये वॉल्यूम 1 का पेज नंबर 25 मिला क्या आपको? जो लोगों के पास हार्ड कॉपी है उनकी बात कर रहा हूं मैं। वॉल्यूम 1 का पेज नंबर 25 मिला? यस, उस पे है। ठीक है, बाई चांस अगर कोई ऑनलाइन अटेंड कर रहा है तो Telegram से नोट्स डाउनलोड करो या आप सॉफ्ट कॉपी रेफर कर सकते हो। पेज नंबर 25 पे है। मैंने सब कुछ यहाँ पे अपने क्लास में कंप्लीट करने के लिए रखा है बच्चों, समझ रहा है? ये बुक अपने को भर भर के ये लिख लिख के कलर करना है, समझता है कि मैं क्या बोल रहा हूं? एंड ये वॉल्यूम 1 2 3 अपन यहाँ पे अगले ये छोड़ के और 79 लेक्चर जो होंगे उसमें कंप्लीट करेंगे। चलेगा बच्चों? तो आपका पूरा कोऑपरेशन रहेगा ना? आप पढ़ोगे ना बच्चों पूरा? अगर बाई चांस मैंने कभी किसी को डांटा तो चलेगा? अरे श्योर? एक काम करता हूं, मैं वीडियो ले रहा हूं। क्या आजकल लोगों को प्रूफ चाहिए रहते हैं ना भाई। तो देखो बच्चों, आ, अपना ये आज क्या डेट है? 16 अगस्त। और इस बैच में मैं फेस टू फेस में आपको पूछ रहा हूं कि बाई चांस ये बैच के ड्यूरिंग मैंने आपको कभी डांटा, कुछ ऐसे कुछ चिल्लाया, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है? कोई प्रॉब्लम नहीं? Are you sure? एक बार जोर से बोलो, कोई प्रॉब्लम नहीं है आपको? Are you sure? तो इतने भी बचे वो जो बाकी दूसरे दो हॉल में बैठे उनका भी कम कंसेंट आ ही गया, ऐसे मैं मान लेता हूं। ठीक है, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने कभी डांटा तो डांटा मतलब मैंने देखो आज तक किसी को पीटा नहीं है, आज तक छुआ तक नहीं है किसी को, समझ रहा है क्या? वो नहीं होगा, बट कभी कभी ऐसा हो सकता है पढ़ाते पढ़ाते। आप अपन क्लास में एंजॉय करेंगे बच्चों, ओके, बट costing एंजॉय करेंगे, मेरी लाइफ का कहानी नहीं। क्या एंजॉय करेंगे अपन? costing को एंजॉय करेंगे, बहुत मजा करेंगे अपन costing में। आपको हर रोज लगेगा कि हाँ भाई आज जैसे कि क्या मजा आया यार, क्या मजा आया, क्या यार ये परचेस प्रोसीजर का थियरी है यार, क्या ये ओवरहेड्स का कंसेप्ट है यार, क्या मार्जिनल costing में लॉजिक है यार, क्या स्टैंडर्ड costing के कंसेप्ट है यार, ये होना चाहिए, क्या सर की कहानी है यार, नहीं चाहिए भाई, समझ रहे हैं नहीं? क्या चाहिए अपने को? क्या costing है, ये चाहिए। ठीक है, तो चलो अपन चैप्टर्स को ना बच्चों तीन पार्ट में डिवाइड किए। तो पहले कुछ चैप्टर जो है वो है बेसिक नॉलेज ओरिएंटेड चैप्टर्स, दूसरा चैप्टर्स का कैटेगरी है मेथड्स ऑफ costing, क्या, एंड तीसरा है टेक्निक्स ऑफ costing. तीसरा क्या है? अभी आपको समझेगा नहीं क्योंकि ये चैप्टर में शुरू भी नहीं किया अभी तक, कुछ भी नहीं स्टार्ट किया। कल इनफैक्ट हम लोग बेसिक नॉलेज से स्टार्ट करेंगे। But methods of costing and techniques of costing में डिफरेंस है कि methods of costing are used for accounting, are used for, and आप में से बैठा हुआ हर बच्चा एग्री करेगा कि अकाउंटिंग अलग एंड डिसीजन मेकिंग अलग।
अकाउंटिंग अलग होता है और डिसीजन मेकिंग अलग होता है। कोई बिजनेस लाइफ में मुझे डिसीजन लेना है, अब बताओ सिर्फ अकाउंटिंग डेटा के बेस पे मैं डिसीजन लेता हूं या और भी कुछ टेक्निक्स रहते हैं? और भी कुछ समझो मैं बिजनेसमैन हूं यहाँ पे, ओके, मुझे एक साउथ इंडिया से किसी ने तो कल कांटेक्ट किया, वो बोला कि सर आपका मैं वर्चुअल का उधर फ्रेंचाइज चलाता हूं, मेरा कमीशन 20% रहेगा, सर मैं आपको बल्क दे ले रहा हूं, चलो 300 सीरियल की दे दो, मैं आपको 18 लाख का पेमेंट कर दूंगा, ये होगा ऐसा होगा, चलेगा क्या सर? हाँ चलो बोलो, वो ऑफर एक्सेप्ट करना चाहिए मैंने या स्टूडेंट वहां के मेरे वेबसाइट से डायरेक्ट बाय कर सकते हैं? करेक्ट और नॉट? उसको मुझे कमीशन देना नहीं पड़ेगा। ये मैं एक्सेप्ट करूं या रिजेक्ट करूं? किसने कैसे डिसीजन लेंगे? रिजेक्ट कैसे करेंगे? वो स्टूडेंट को वो ज्यादा अप्रोच कर सकता है ना वहां पे, उसका कमीशन गया तो मेरा सेल ज्यादा होगा, कमीशन गया तो गया क्या, बट सेल ज्यादा करेगा ना वो। अच्छा मुझे बताओ ये डिसीजन आप ऐसे टॉस करके लेंगे क्या? वो डेटा हम कुछ ना कुछ तो डेटा रेफर करके डिसीजन लेंगे ना फिर हम, तो वो डेटा प्रोवाइड करने का काम करता है अकाउंटिंग, बट डिसीजन मेकिंग का काम तो मैनेजमेंट को करना पड़ेगा ना। किसको करना पड़ेगा? मैनेजमेंट को करना पड़ेगा। आर यू अंडरस्टैंडिंग दिस? तो मेथड्स ऑफ costing का मेन पर्पस होता है अकाउंटिंग। क्या होता है? Accounting. But accounting is different and decision making is different. तो डिसीजन मेकिंग जो होता है most of the times that is by using techniques of costing, that is by using बोलो टेक्निक्स ऑफ costing. अच्छा बताओ सिर्फ costing एक ही एरिया ऑफ डिसीजन मेकिंग होता है क्या? नहीं, कॉर्पोरेट लॉस, टैक्सेशन, बजट, समझता है क्या? ये भी डिसीजन मेकिंग एरियाज है ही ना। तो कल जाके बिजनेसमैन को सारे चीजों का नॉलेज होना जरूरी है या नहीं है? Costing is one of the area, costing is बोलो वन ऑफ द एरिया। तो इस costing, हम अपने बैच में costing की बात कर रहे हैं, बट और भी डिसीजन मेकिंग एरियाज होते हैं कि नहीं कंपनी के लिए? तो ये costing का CA Inter का सिलेबस हमने तीन पार्ट्स में डिवाइड किया। पहला पार्ट कौन सा? बेसिक नॉलेज ओरिएंटेड चैप्टर, दूसरा मेथड्स ऑफ costing एंड तीसरा टेक्निक्स ऑफ costing. तो ये जो methods of costing and techniques of costing में कितने चैप्टर्स है, बेसिक नॉलेज ओरिएंटेड कितने चैप्टर्स है, मैं एक एक करके आपको लिख के देता हूं। चलेगा क्या बच्चों? जिसके पास नोट्स है वो लिखो, जिसके पास नहीं है नोटबुक में लिखो, या आप सिर्फ ध्यान दो, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं। वैसे भी आपको ये यूट्यूब का लेक्चर देख के बाद में भी कॉपी कर सकते हो आप, जब आपके पास हार्ड कॉपी आ जाएगा तो बाद में भी कॉपी कर सकते हो ना आप ये। तो बेसिक नॉलेज ओरिएंटेड चैप्टर में पहला चैप्टर है, बेसिक नॉलेज ओरिएंटेड जो चैप्टर है उसमें पहला चैप्टर है introduction to, introduction to cost and management accounting. Introduction to बोलो कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग। तुम चाहो तो इसको Basic Cost Concepts ऐसा भी बोल सकते हो। क्या बोल सकते हो? Basic Cost Concepts. अच्छा सुनो ध्यान से बच्चों, सुन रहे हो क्या मेरे भाई? तो आईसीएआई के हिसाब से ये फर्स्ट चैप्टर है एंड आईसीएआई का एक सिक्स्थ चैप्टर है जिसका नाम है कॉस्ट शीट। क्या नाम है?
मैंने अपने स्टडी मटेरियल में ये Basic Cost Concepts and cost sheet मर्ज करके एक चैप्टर बनाया। समझा क्या? क्योंकि ये दूसरे से एक दूसरे से बहुत स्ट्रांग लिंक्ड है, राइट। बिना कॉस्ट शीट के आप ये जो अगले चैप्टर है आईसीआई के हिसाब से जो सेकंड चैप्टर है मटेरियल कॉस्ट, वो समझ ही नहीं सकते अगर आपको सिक्स चैप्टर का नॉलेज नहीं है तो। तो यहाँ पे तो हमें क्लास में सिखाना है ना भाई, आईसीआई को क्या है सिक्स चैप्टर में देने में क्या जाता है उनका, करेक्ट और नॉट। यहाँ पे तो मुझे लोगों के चेहरे देखना है ना, करेक्ट और नॉट, तो हमें वो पहले ही सीखना पड़ेगा। तो कौन सा चैप्टर है पहला अपना बोलो? Introduction to cost and management accounting and cost sheet. तो इसकी वजह से थोड़ा नंबर ऑफ चैप्टर्स में मिसमैच हो सकता है कि नहीं अपना, क्योंकि यहाँ पे तो आपको लगेगा कि एक चैप्टर खत्म होगा, आईसीआई के हिसाब से दो चैप्टर खत्म हो गए ना फिर, यस और नो। तो पहला चैप्टर कौन सा है? Introduction to cost and management accounting and cost sheet. Second chapter है मटेरियल कॉस्ट्स। क्या है? Material cost is a second chapter. Third chapter है लेबर कॉस्ट, और तुम चाहो तो उसको बोल सकते हो एम्प्लॉय कॉस्ट। क्या है? Employee cost. एंड इसी में और एक छोटा सा पार्ट इंस्टीट्यूट में, इंस्टीट्यूट ने ऐड किया है अभी, और उसका नाम है डायरेक्ट एक्सपेंसेस। क्या है? Direct expenses. तो employee cost and direct expenses, ये हमारा कौन सा कितना, कितना चैप्टर का नंबर क्या है ये? थ्री। बट ये चैप्टर होने के बाद आप ऐसे तो चार चैप्टर हो गए बोल सकते हो ना आप, यस और नो। देन नेक्स्ट चैप्टर है overheads, overheads and absorption costing. Tension आ रहा है क्या नाम सुन के? यार टेंशन आ रहा है क्या? ऐसा कुछ नहीं मेरे भाई, ये सब समझने तक हम क्लास में कंटिन्यू करेंगे। ओवरहेड्स एंड एब्सॉर्प्शन costing, ये फोर्थ चैप्टर है। उसके बाद में है कॉस्ट लेजर अकाउंटिंग। क्या है बोलो? कॉस्ट लेजर अकाउंटिंग, जिसमें दो टाइप का अकाउंटिंग होता है, इंटीग्रेटेड एंड नॉन इंटीग्रेटेड। तो ये अपने बेसिक नॉलेज ओरिएंटेड चैप्टर्स है। वैसे तो नंबर यहाँ पे फाइव तक आ गया, but can I say these are six chapters? Can I say these are six chapters? Okay, these are basic knowledge oriented. आप समझ रहे हो क्या? उसके बाद में हमें सीखना है मेथड्स ऑफ costing. क्या बोलो? मेथड्स। तो मेथड्स ऑफ costing में हम लोग सीखने वाले हैं joint product and by product costing. क्या बोलो? Joint product and by product costing. Next उसके बाद हम सीखने वाले हैं प्रोसेस एंड ऑपरेशन costing. क्या बोलो? Process and operation costing. Next हम सीखने वाले हैं एक छोटा सा चैप्टर है जिसको तीन या चार ही लेक्चर लगते हैं, that is unit and batch costing. कौन सा? Unit and batch costing. Then there is one more very easy chapter जिसका नाम है सर्विस costing. क्या नाम है चैप्टर का?
सर्विस costing. तो unit and batch costing, then service costing. अच्छा, मैंने आपको बोला था पहले कि यूनिट एक चैप्टर है जो पहले रहता था job and contract costing, but अब उसमें से अपने सिलेबस में क्या बचा है? सिर्फ जॉब costing. क्या बचा है सिर्फ? बोलो, job costing. And there is one more chapter जिसका नाम है ABC, that is activity based costing. क्या बोलो? Activity based costing. तुम एक्चुअली चाहो तो इस चैप्टर को बेसिक नॉलेज ओरिएंटेड चैप्टर्स में डाला तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता है। Okay, but let's say it is, यहाँ ये क्लासिफिकेशन तो हम कर रहे हैं ना यार, ये इंस्टीट्यूट ने नहीं किया। इंस्टीट्यूट ने बोला भाई 1 2 3 4 5 6 15 चैप्टर्स है। समझ में आ रहा है कि आपको ये कितने चैप्टर्स हो गए अभी तक? आपने 12 चैप्टर्स हो गए, भले काउंट तक 5 प्लस 6 11 तक ही गया, बट एक्चुअल 12 चैप्टर्स हो गए ना। क्यों? पहला वो कॉस्ट शीट मैंने मर्ज कर दिया ना यहाँ पे। एंड और 3 चैप्टर्स है जो सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर्स है, और वो 3 चैप्टर्स है मार्जिनल costing, कौन सा? मार्जिनल costing. नेक्स्ट है standard costing, marginal costing, standard costing, and है budgets and budgetary control, budgets and budgetary control. तो ये जो 3 है बच्चों, ये है टेक्निक्स ऑफ costing. ये क्या है बोलो? Techniques of costing. Okay, तो marginal costing, standard costing, budgets and budgetary control, these are 3 techniques of costing my friends. Okay, methods of costing में 6 चैप्टर्स है एंड बेसिक नॉलेज ओरिएंटेड 6 चैप्टर्स है, तो 6 plus 6 plus 3, these are 15 chapters I as per ICAI new syllabus, new curriculum. तो पहले भी नंबर ऑफ चैप्टर्स इतने ही थे, 15 ही थे, सिर्फ क्या डिलीट हुआ है आपको समझा रहेगा। फिर क्या डिलीट हुआ है? अब आप में से कुछ लोग बोलेंगे कि सर क्या डिलीट हुआ है, क्यों बता रहे हो, क्या फर्क पड़ता है हमें उससे, छोड़ दो उसको। प्रॉब्लम क्या है, कल जाके आप क्या करोगे, वो मई 2019 का पेपर लेके आओगे और बोलोगे कि सर ये क्वेश्चन है, work certified 50%, work uncertified this this much, right, contracting ने पेमेंट किया है, फाइंड आउट नोशनल प्रॉफिट। कब सिखाया सर आपने? हाँ है ही नहीं सिलेबस में, तो मैं कैसे सिखाऊं भाई? आप बोल रहे सर इधर इंस्टीट्यूट ने दिया, अब मई 2019 में था वो सिलेबस में, इसलिए पूछा एग्जाम में, अब नहीं पूछेंगे ना, यस और नो? तो पास्ट एग्जाम क्वेश्चन आपको उसके, जैसे कि आपकी, आपकी बुक में मैंने यहाँ पे इस बुक में मई 23 का पेपर दिया है ना, उसमें कॉन्ट्रैक्ट costing का क्वेश्चन है, तो सॉल्व करेंगे या नहीं करेंगे हम लोग? नहीं करेंगे ऑब्वियसली, क्योंकि वो सिखाने के लिए मुझे 4 लेक्चर लेना पड़ेगा फिर। आप समझ रहे हो क्या? तो जो अपने सिलेबस में ही नहीं है वो तो नहीं सीखेंगे ना। तो मैं आपको वो डिलीट हुआ ये क्यों बता रहा हूं, समझा क्या आपको ये, ताकि कोई आपको एग्जाम क्वेश्चन मिल गया कि भाई ये भी है तो आपको पैनिक में नहीं जाना है कि राइट ये अपन ने सीखा नहीं है। आपको जो भी आपके सिलेबस में है सब कुछ मैं सिखाने ही वाला हूं, उसमें कोई भी डाउट नहीं है बच्चों। Everything is going to be completed in the class itself. But मुझे थोड़ा तुम पे डाउट आ रहा है कि तुम इतना 2.5 घंटे तक एनर्जी मेंटेन कर पाओगे क्या, कर पाओगे क्या? Particularly immediately after lunch, immediately after lunch थोड़ा मुश्किल हो रहा है क्या बच्चों, या नहीं हो रहा है? ठीक है, थोड़ा मुश्किल लग रहा है क्या आपको? थोड़ा मुश्किल लग भी रहा है तो 2-4 दिन कर लो। तो ये, तो तुम ही करते हो ना वो Social Media पे स्टेटस अपलोड, है कि नहीं? Hard working day and night, है कि नहीं? एंड आप करना पड़ेगा ना कुछ तो, तुम ही सोचो वो बुक के साथ में फोटो वगैरह डाला रहेगा ना कभी तो, ऐसे अभी costing का बुक्स, आज टैक्स के बुक मिले रहेंगे, अकाउंट के बुक, ये इतना तो पक्का बन जाएगा आज का ही। उसके ऊपर आईसीआई स्टडी मटेरियल रख दो, पक्का यहां तक आ जाएगा, बराबर है कि नहीं? तुरंत Instagram पे क्या CA aspirant, proud to be CA student, एक बुक भी नहीं पढ़ा है अभी तक, एक पेज ओपन नहीं किया, बराबर है कि नहीं? बट Social Media पे हवा चालू कर दी। इसका एक फायदा वो भी है कि फेल होने के बाद में भी थोड़ा एक जस्टिफिकेशन रहता है ना, फेल भी हो गए तो हाँ हाँ फेल भी हो गए तो सीए फेल हो गया यार, है कि नहीं? ऐसा कौन सा छोटा मोटा एग्जाम फेल हुआ, बड़ा एग्जाम फेल हुआ है, इसमें तो सब फेल होते हैं, बहुत कुछ फेल होते हैं, अब क्या करेंगे, बहुत फेल होते, क्योंकि भाई इस कोर्स में फ्री एंट्री है। इसमें आईआईटी में फ्री एंट्री है क्या? अच्छा एमबीबीएस में फ्री एंट्री है क्या? आईआईएम में फ्री एंट्री है क्या? यूपीएससी में फ्री एंट्री है क्या? समझा क्या आपको? ये यूपीएससी में तीन लेवल क्लियर करना पड़ता है, उसमें एक इंटरव्यू में जो वापस वापस प्रीलिम से स्टार्ट करना पड़ता है, है या नहीं? तो अपना कोर्स में कंसिस्टेंसी मैटर करता है, अपना रिजल्ट इतना कुछ कम है नहीं, आपको लगता है सिर्फ ऐसा कम है क्योंकि बहुत सारे लोग वो सीरियसली सिंसियरली नहीं लेते। पढ़ने वाला बंदा पास होता ही है। जो लोग सीए बन गए उनका मुंह जाके देखो, आपको आपको लगेगा हाँ भाई नॉर्मल इंसान है, आपको कुछ ऐसा लगेगा नहीं कि वाह उसके चेहरे से ऐसा तेज बाहर आ रहा है, ऐसा कुछ नहीं दिखेगा आपको, है कि नहीं? आपको लगेगा भाई ये मेरे जैसा ये नॉर्मल है, नॉर्मल एफर्ट से सीए बन। हाँ सीए बनने के बाद में अगर सिर्फ जस्ट मनी एंड ये कोई मैटर नहीं करता इंटेलिजेंस वैसे, बट साल के पांच लाख दस लाख कमाने वाला भी सीए है, साल के पचास करोड़ कमाने वाला भी सीए है, पांच सौ करोड़ कमाने वाला भी सीए है। तो वहां पे ये डिफरेंस करेगा नॉलेज। ये डिफरेंस कौन क्रिएट करेगा? नॉलेज, कॉम्पिटेंस, कॉन्फिडेंस, ये सब डिफरेंस क्रिएट करेगा। फिर आपका क्या कॉन्फिडेंट है, कॉन्फिडेंस है आपका, क्या नॉलेज है, कितना परफेक्शन से आपका नॉलेज है, करेक्ट और नॉट, कितना राइट आप कॉन्फिडेंस से आप जो आपका चीज आपका पॉइंट आप रख सकते हो, आप समझ रहे हो क्या, कितने कॉन्फिडेंट, कितने डीप तरीके से आपने ये section, sub section, clause, sub clause, case studies, समझ रहा है क्या, ये सब पढ़े, ये बाद में चेंज होगा बच्चों। बट डिग्री तक लाने तक तो ये सब सेम ही है ना बच्चों। पांच दस लाख साल का पंद्रह लाख कमाने वाला भी सीए है, पचास करोड़ कमाने वाला भी सीए है। Is it right और नॉट? ये डिफरेंस तो नॉलेज ही करेगा ना मेरे भाई, है नहीं? वहां पे क्या डिग्री तो सबके पास है, जब डिग्री सबके पास है तो ये डिफरेंस तो सिर्फ नॉलेज एंड कॉम्पिटेंस की वजह से है ना आगे, तो ये डिफरेंस आगे का है बच्चों। तो इसके लिए अभी फिलहाल आपको करना है सिंसियरली ये सारे सब्जेक्ट्स कंप्लीट, समझ रहा है क्या? अपना पहला टारगेट है कि भाई ये मुझे मेरा छह, राइट, छह अगले अगस्त में टारगेट होना चाहिए कि भाई मैं ये सब कुछ CA inter के दो ग्रुप क्लियर कर चुका हूं and I am doing articleship now. उसके बाद मैं आगे की सोचो। अब तुम बोलोगे नहीं सर मैं अभी से सोच के रखता हूं, तो you are just wasting the time.
हम सोच रहे हैं कि लास्ट के 10 ओवर में क्या करना है, पहला पावर प्ले है भाई, अभी पावर प्ले में खेलो अच्छे से, है या नहीं, काम आसानी होगा ना आगे का। एंड सुनो, मैं आपको 2 घंटे रोज पढ़ने का क्यों बोला, मैं फाउंडेशन के स्टूडेंट को ऑलमोस्ट रोज बोलता था ये कि भाई चौके छक्के नहीं मारना है अपने को, आज रात को 8 घंटे नहीं पढ़ना है अपने को, राइट, वीकेंड पे 15 घंटे नहीं पढ़ना है अपने को, समझ रहा है कि नहीं? अपने को सिर्फ कोई और मेडन नहीं जाने देना है, समझ रहा है कि नहीं? एंड अपने विकेट नहीं जाने देना है, समझ में आ रहा है या नहीं? कोई और, और मेडन नहीं जाने देना है मतलब क्या, कुछ भी नहीं पढ़ा, क्लास भी नहीं किया, समझा क्या? विकेट गिर गए मतलब, समझा क्या? नहीं यार बहुत फ्रस्ट्रेशन आया, बहुत टफ है ये, है कि नहीं? गए आज 10 दिन 15 दिन आउट ऑफ ट्रैक रहोगे, कैसे होगा मेरे भाई? ये क्लासेस रुकेंगे क्या तुम्हारे लिए? तो अभी कुछ देर, तीन दो दिन पहले हमने वो सेकंड ग्रुप के बैचेस फिनिश किए, वो लोग बोल रहे थे कि सर अभी तो थर्टीन अगस्त को उनका बैच कंप्लीट हुआ, थर्टीन, आज सिक्सटीन अगस्त है ना, थर्टीन एंड थर्टीन फेब उनका फर्स्ट डे था। जब मैंने उनको थर्टीन फेब को, वो बोले सर तो अभी याद आता है कि आपका फर्स्ट लेक्चर था, इधर तो सेकंड ग्रुप खत्म करके अभी हम अपने पीएल में जा रहे हैं। ऐसा यूं टाइम निकल जाएगा बच्चों, समझ रहा है कि आपको? यूं आपको ऐसा लगता है डे नंबर वन का, आपको ऐसा समझेगा नहीं बाद में, बाद में आप ये टाइम को मिस करोगे, एंड बाद में ये टाइम को मिस करके क्या फायदा होगा, है कि नहीं? जैसे अपन कुछ, मैं जोक सेंस में कई बार बोलता हूं, जोक की सेंस में, इसको जोक की तरह ही लेना, हम हमेशा एक पैर पास्ट पे रखते। वो टेंथ स्टैंडर्ड के क्या दिन थे यार, वो जमाना था कॉलेज का, दोज वेर द डेज, है कि नहीं? क्या मजा किए ट्वेल्थ में, अब जिंदगी बोर है। अब तुम क्या करने वाले मालूम है क्या? क्या फाउंडेशन के दिन थे यार, बराबर है कि नहीं? अच्छा, एक पैर पास्ट पे, मैं सीए बनूंगा, मैं अमेरिका में घर लूंगा, मैं सिंगापुर जॉब करूंगा, एक दूसरा पैर फ्यूचर पे, तो प्रेजेंट पे क्या हो रहा है? हाँ, प्रेजेंट पे सुसु हो रहा है, बराबर है कि नहीं? एक पैर पास्ट में, दूसरा फ्यूचर। भाई आज, आज का दिन एंजॉय कर लेना, है या नहीं? आज सर मैं 4 लेक्चर किया सर, घर गया सर, सारा सिलेबस एक बार देख लिया सर, एक डेढ़ घंटा 2 घंटा पढ़ लिया सर, कल भी सारे लेक्चर करूंगा सर, मजा आ रहा है सर जिंदगी में, थोड़ा सा जो कुछ एक्स्ट्रा थकान है मैं संडे को थोड़ा आराम करके निकाल दूंगा सर, समझा या नहीं? बाकी मैं रोज लेक्चर करता हूं सर, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट फिर वापस वही कुछ तो, अ, मला कसं तरी झालं, है की नाही, फारच नको वाटलं, क्या करेंगे उसका? दुनिया की सबसे बड़ी बीमारी है वो, मैंने बोला था आपको कई लोगों को, सबसे बड़ी बीमारी है कसं तरी होतंय। काय कसं तरी होतंय, फारच नको वाटतंय, फारच नको वाटतंय, नको नको वाटतंय, सबसे, उसका कोई इलाज नहीं। एक आध बार कैंसर का इलाज मिलेगा, समझा, इसका कोई इलाज नहीं है। कैसे तो भी क्यों नहीं आए भाई क्लास को?
हाँ हाँ बोल बोल, क्या हुआ? ब्रेन ट्यूमर, कैंसर, कुछ बोल। मैं जोक से बोल रहा हूँ बच्चों, ये मुझे, मेरी कोई ऐसी इच्छा नहीं है, बट क्या हुआ था भाई? सर मैं सुबह उठा। हाँ भाई, हाँ सुबह उठा, आगे बोल। सो गए सर, है कि नहीं? दुनिया के 99% लोगों को सुबह 4 बजे उठाए तो लगता है कि वो बीमार है। 99% लोगों को सुबह 4 बजे उठाओ उसको क्या लगता है? वो बीमार है। समझ रहे कि नहीं? एंड रोज सोचते कुछ लोग, है कि नहीं, कल से पढ़ूंगा, कल से पढ़ूंगा। कुछ कुछ लोग तो ऐसा प्लान बनाते हैं भाई, शाम को जाएंगे टाइम पास करेंगे मोबाइल पे, है कि नहीं? या तो 8 बजे 9 बजे डिसाइड करेंगे कि अब मैं थोड़ा टाइम पास करता हूँ, कल सुबह 4 बजे उठ के पढ़ाई करूंगा। अब 4 बजे उठ के पढ़ाई करना तो सो जाना भाई चुपचाप 10 बजे, होता है। अरे एक आध बार 4 बजे उठना पॉसिबल है, बट 10 बजे सोना पॉसिबल नहीं है, है कि नहीं? वो तो अपना पीक टाइम है, है कि नहीं? तेरे वास्ते तुम, है कि नहीं, है कि नहीं? बराबर अपना पीक टाइम है वो, है कि नहीं? उसमें तो अपन ऐसा ऐसा रील्स देखते कि पागल हो जाएंगे अपन एक दिन, बराबर है कि नहीं? इधर माँ बाप सोच रहे भाई मेरे वास्ते भी कुछ कर, है कि नहीं? अपन इधर तेरे वास्ते चांद लाऊंगा, तारे कैसे लाएगा भाई, कहां से लाएगा चांद तारे, है कि नहीं? इंटर तो हो नहीं रहा है, है कि नहीं? चांद लाऊंगा तारे लाऊंगा, दोनों मिलके उधर भीख मांगेगी, है कि नहीं? चांद तारों में मुश्किल है। तो ऐसा कुछ काम मत करना मेरे भाई, अपन पढ़ाई करेंगे, है कि नहीं? अपन पढ़ाई करेंगे, चांद तारे बाद में ला सकते हैं अपन, है कि नहीं? एंड क्लास में क्या, क्लास एक कॉमर्स स्टूडेंट में एक 15 20 25% वो स्टूडेंट रहते हैं जो बहुत फोकस्ड रहते हैं, वो लोग एग्जैक्टली अपना फ्यूचर सिक्योर करके लेते हैं, राइट? बट क्या होता है वो बाकी के उनका स्पेयर टाइम का, किसी का एंटरटेनमेंट तुम मत बनना। समझा कि मैं क्या बोल रहा हूं? किसी का दुनिया में सबसे खराब फीलिंग है ये, किसी का एंटरटेनमेंट है अपन, समझा क्या मैं क्या बोल रहा हूं? किसी का एंटरटेनमेंट अपन है, किसी का एंटरटेनमेंट मत बनना मेरे भाई, क्योंकि मेरे पास तुम में से 4-5 बच्चे भी रैंक आ गए, इधर उधर आ गए ना, मेरा करियर वैसे भी हो जाएगा, या छोड़ो मुझे उसकी चिंता भी नहीं है अभी, मैं वो इधर फोटो वोटो लगा दूंगा, ये रैंक और ये ऐसा वैसा, मैं वैसे भी यार मैं 20 साल से पढ़ा रहा हूं, आपको लगता है कि अभी मैं कोई म-, लगता है कि भाई ये ब-, पढ़ाएगा नहीं तो भूखा ही मरेगा, ऐसा मेरा करियर सेट है ऑलरेडी, समझ रहे हो क्या? मेरे पास 1000 स्टूडेंट्स है जो फेस टू फेस कर रहे हैं, न जाने कितने ऑनलाइन कर रहे हैं, इसमें से बहुत सारे लोग पास होने वाले, मेरा काम हो गया। तुम्हारे माँ बाप के पास वो ऑप्शन नहीं है ना मेरे भाई कि ये 100 में से एक हाथ भी बन गया तो हो गया, है कि नहीं? बराबर है कि नहीं? उनके पास नहीं है ना मेरे भाई, है या नहीं? या उनके पास है? और ये 200 है, 20 तो हो ही जाएंगे, ऐसा है क्या? नहीं है। तुम्हारे माँ बाप के पास वो ऑप्शन नहीं है, तुमको राइट, तुमको पास होना पड़ेगा उनके लिए, करेक्ट और नॉट? कोई और पास होके उनका काम नहीं बनने वाला है, समझा या नहीं? तो तुम किसी और का एंटरटेनमेंट मत बनो। एंड पुणे में आके बच्चों, यहाँ पे पुणे में जो रहता है ना ऐसा कि कुछ भाई आ, कुछ लोग ऐसा क्रेज ले Instagram पे वगैरह देख के पुणे में आए रहेगा कि पुणे के क्लास में बस मस्ती होती है, लड़का नाच रहा है, लड़की नाच रही है, ये नाच रहा है, ऐसा वैसा। वो तुमने point one zero zero one percent देखा है जो Instagram पे। Instagram पे मुझे पता तुम में से किसका Instagram है जो Instagram देख के हम समझ सकते हैं कि ये तुम्हारी जिंदगी है? बताओ, है क्या किसी का एक जिंदगी कि Instagram देखने का पिछले का 2 साल का और Instagram पोस्ट देखने का और बोलने का कि भाई यही इसकी जिंदगी है, है क्या बताओ? झगड़े हो गए, माँ बाप ने गाली दी, ये कर दी, ये हो गया, कहीं तो हो गया, पैसे नहीं है, कहीं तो निकाले, फोटो निकाला, अच्छा कैप्शन डाल के डाल दिया। तुम हो क्या हो? तुम वो हो क्या जो Instagram पे दिख रहा है? तुम हो ही नहीं हो यार, वो तुम एक कुछ तो एक इल्यूजन क्रिएट हो रहा है। तो Social Media इल्यूजन है, समझ रहा है क्या? तो तुमने जो देख के आए ना यहाँ पे ऐसा कुछ, भाई यहाँ पे जो करियर करते ना पुणे में, वो रूथलेस बंदे रहते, दिन रात पढ़ते, समझ रहा है नहीं? प्रिपरेशन लीव में अभी तो आप दिन ये क्लास कर रहे हो एंड 2 घंटे पढ़ रहे हो, इसको मैं डेडिकेशन ही बोलूंगा। ये किसी भी डेडिकेशन किसी और से कम नहीं है। अगर कोई बंदा रोज 10 घंटा क्लास कर रहा है, जो भी है, ब्रेक वेक मिला चुका 11 घंटा क्लास है ना अपना, सुबह आठ साढ़े आठ से साढ़े सात, मतलब 11 घंटा ब्रेक में मिला के 10 घंटे के लेक्चर से अपने एंड 2 घंटा पढ़ाई करता है। मैं बोलता हूँ डेडिकेटेड बंदा ही कर सकता है ये, किसी भी राइट, किसी भी झेंडू की बात नहीं है, आप समझ रहे हो, बस की बात नहीं है। दूसरा वर्ड आ रहा था, कंट्रोल किया मैंने, ठीक है। तो किसी के भी बस की बात नहीं है, समझ रहा है क्या? तो बोला ना मैं, दूसरा वर्ड आ रहा था भाई, बड़ा अभी यूट्यूब है ना, ठीक है। तो समझो बच्चों, ये सिलेबस है अपना फिर, ओके। चलो आज सिर्फ अपन एक 10 मिनट और एक क्वेश्चन डिस्कस करेंगे बस, चलेगा? 10 मिनट बस, 7-8 मिनट बच्चों, चलेगा ना? यस, थैंक यू बच्चों। ओके, पहला क्वेश्चन, व्हाट इज कॉस्ट? चलो बताओ, थोड़ा स्टार्ट करते हैं ना यार डे नंबर 1 को भी। व्हाट इज कॉस्ट, आप बताओ कॉस्ट मतलब क्या? हाँ बोलो, कॉस्ट मतलब सिंपल लैंग्वेज में बताओ, कॉस्ट मतलब क्या? अच्छा, ये बॉटल बना रहेगा या ये माइक बना रहेगा तो इसके मैन्युफैक्चरर ने कुछ कॉस्ट इनकर किया रहेगा, मतलब कुछ एक्सपेंस इनकर किया है, लाइक इसका रॉ मटेरियल का खर्चा रहेगा, इसको बनाने के लिए कुछ एम्प्लॉइज रहेंगे। अच्छा, ये जिस फैक्ट्री में बना उस फैक्ट्री का रेंट रहेगा, ये जिस फैक्ट्री में बना उस फैक्ट्री का इंश्योरेंस क्या रहेगा, ये फैक्ट्री में जो बना उसका सिक्योरिटी का कॉस्ट रहेगा, ये फैक्ट्री जिस फैक्ट्री में बना उसका मेंटेनेंस रहेगा, ये जो फैक्ट्री में बना उसका मशीन रहेगा, उसका डेप्रिसिएशन रहेगा, इस फैक्ट्री में जो फ्लोर रहेगा वो फ्लोर को झाड़ू मारने वाली की सैलरी रहेगी, ये माइक बेचने के लिए कोई ब्रांड एम्बेसडर रहेगा उसको पेमेंट किया रहेगा, ये फैक्ट्री ये माइक का मार्केटिंग होता रहेगा, इसका Social Media पे पोस्ट आते रहेंगे। यस और नो? यस और इसका डीलरशिप, डीलर रहेगा कोई पुणे में, जिस डीलर को कुछ कमीशन मिलता रहेगा, उसके कुछ सेलिंग एक्सपेंसेस रहेंगे, इसको पैक करने के लिए कोई कार्टन यूज होता है उसका कॉस्ट रहेगा। यस और नो? इसको कुछ फैंसी पैकिंग किया जाता है उसका कुछ कॉस्ट रहेगा। दुनिया भर का खर्चा है। जो अपन सोचते हैं वो खर्चा होता है क्या सिर्फ जितना अपने को लगता है? जनरली कहीं पे भी अपने को जाने के बाद लगता है ना अपने को कि फाइव स्टार होटल में गए, अपने को लगता है कि बीस रुपए का पनीर बसम, बटर, बटर, पनीर बटर मसाला था, डेढ़ हजार में बेच दिया। इतना आसान होता है क्या वो? बीस रुपए का है क्या वो? बट बीस रुपए उसका क्या है, जो पनीर का कॉस्ट है उतना शायद रहेगा बीस रुपए, वो उसका प्राइम कॉस्ट है, बट बाकी दुनिया भर के खर्चे है ना। जनरली हमें दूसरे के बिजनेस का ना बच्चों सिर्फ इतना ही दिखता है कि इतना कॉस्ट है इतना। जैसे तुम अभी सोचते रहोगे क्या कमाते यार ये लोग, है कि नहीं? सोचेगे नहीं हो, फिर तो हजार बच्चे तो कम से कम है, बीस हजार, दो crore, face to face, online तो अलग, जीडीपीडी अलग, वो भी एक तीन महीने में, और बूस्टर बैच आने वाला है, कॉम्प्रहेंसिव आने वाला है, फाउंडेशन अलग, क्या कमाते यार ये लोग, है कि नहीं? अच्छा हम कमाते नहीं ऐसे नहीं बोल रहा हूं मैं, पर क्या खर्चा है ही नहीं क्या? सिर्फ इस फ्लोर का लाइट बिल आता है ढाई लाख रुपए महीने का, समझ रहा है क्या? अभी मैं कुछ दिन पहले सिर्फ इस फ्लोर के प्रॉपर्टी टैक्स से साढ़े पांच लाख रुपए। आप समझ रहे हो क्या? स्टाफ का कॉस्ट, मार्केटिंग का कॉस्ट, इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट, मेंटेनेंस। आप मैं मुझे सिंपैथी नहीं चाहिए भाई, इतना शांत मत बैठो, है कि नहीं? इसके बावजूद भी हम पैसा कमाते हैं, no doubt about it, but there is a cost involve और not? There is a cost involve in that और not? Cost of running an academy होता है या नहीं होता है? तो कॉस्ट, बेसिकली कॉस्ट क्या है? Cost is an expenditure incurred in producing goods and oblique और इन रेंडरिंग सर्विसेज। अब यहां पे हम कुछ गुड्स मैन्युफैक्चर नहीं कर रहे, बट सर्विस तो रेंडर कर रहे हैं ना आपको। तो सिंपल वर्ड्स में कॉस्ट क्या है बताओ, बोलो। Cost is the expenditure incurred in producing goods and oblique और इन रेंडरिंग सर्विसेज। तो व्हाट इज कॉस्ट के नीचे लिखना है। अभी जिसके पास बुक है वही सिर्फ लिखेगा, बाकी आराम से देखो। कल तक सिर्फ इतना कंप्लीट करना है, बाद में भी कंप्लीट किया तो चल सकता है, बट आपको नोट्स जल्दी कलेक्ट करना है बच्चों, क्योंकि मैं आपको बहुत दिनों तक एंटरटेन नहीं रख सकता। तीन चार दिन अपने को सिलेबस पढ़ना है, चार दिन भी मैटर, अस्सी में से चार दिन मतलब बैच का पांच परसेंट होता है, बराबर है या नहीं? टाइम पास नहीं कर सकते ना हम लोग, यस और नो? तो व्हाट इज कॉस्ट बोलो इन सिंपल वर्ड्स, इन बोलो in simple words, cost is an expenditure incurred. Cost is the बोलो expenditure incurred in producing goods, in producing goods and oblique और बोलो रेंडरिंग सर्विसेज, रेंडरिंग बोलो सर्विसेज। इन सिंपल वर्ड्स बोलो cost is an expenditure incurred in producing goods and oblique और इन रेंडरिंग सर्विसेज। अच्छा मुझे बताओ बच्चों, ये डेफिनेशन लिखा हमने, सुन रहे हो क्या? अच्छा मुझे सिर्फ इतना बताओ, अभी आपने इनफैक्ट फाउंडेशन में कॉस्ट में वगैरह सीखा रहेगा, और भी टाइप कॉस्ट की बहुत टाइप है, बराबर है ना? Explicit cost, implicit cost, selling distribution cost, fix cost, variable cost, semi variable cost, समझता है कि आपको ये? Product cost, period cost, normal cost, abnormal cost, historical cost, current cost, budgeted cost, समझता है कि आपको ये? और कॉस्ट के बहुत टाइप है, वो तो हम डिटेल में सीखने वाले, अपना सब्जेक्ट का नाम है वो कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग, बराबर है ना? तो कॉस्ट मतलब एक्सपेंडिचर इनकर्ड। अच्छा मुझे इतना बताओ, अभी ये टू एंड हाफ आवर्स का टाइम है मेरा रोज का, ये टाइम मैं आपको नहीं पढ़ाया तो मैं और भी कुछ काम कर सकता हूं क्या? समझो मेरे दोस्त ने मुझे एक ऑफर दिया है जो लेट से, अ, प्रोजेक्ट फाइनेंस का प्रैक्टिस करता है, वो बोल रहा है कि एक काम कर भाई, तू दोपहर में लंच के बाद में सिर्फ मेरे ऑफिस आ जा, ओके, ढाई घंटा यहां पे बैठ, उसके बाद में चला जा अपना अपना काम करने, ओके, तू यहां पे आ जा, तीन महीने यहाँ पे आ जा, मुझे मेरे पास बहुत काम है प्रोजेक्ट फाइनेंस का, एंड मैं जानता हूं कि तू बहुत अच्छा है एक्सेल शीट के, तू सारे फॉर्मूले जानता है, सारे शॉर्टकट जानता है, तू बहुत अच्छे से कर सकता है, एक काम कर भाई, मैं तुझे पचास लाख देता हूं ये तीन महीने के, कितने हैं? पचास लाख। तो आप बताओ क्या ना इसे पचास lakh is the opportunity cost for conducting your batch, क्योंकि मुझे आपका बैच लेना है तो पचास लाख पे फुल्ली मारना पड़ेगा, सेक्रीफाइस है मेरा वो, यस और नो। तो पचास लाख क्या है? अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। अच्छा मुझे बताओ वो एक्सपेंडिचर इनकर्ड है क्या? मैं मेरे जेब से पचास लाख दिया किसी को? नहीं। फिर या उसको, अ, मेरे दोस्त को बोला ये पचास लाख अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है, अरे आपका बैच मैं नहीं लेता तो मैं पचास लाख कमाने वाला था, तो because I have decided to conduct your batch, I have sacrifice that fifty lakhs और नॉट. तो वो फिफ्टी लैक्स क्या है? अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, या उसको बोलते हैं इंप्लिसिट कॉस्ट। क्या बोलते हैं? या उसी को बोलते हैं इंप्यूटेड कॉस्ट। क्या बोलते हैं? या कभी-कभी उसको बोलते हैं नोशनल कॉस्ट या हिडन कॉस्ट। कभी क्या बोलते हैं? नोशनल कॉस्ट या हिडन कॉस्ट। ये सब एक ही है। कौन सा? Opportunity cost, imputed cost, notional. तो आप बताओ is it expenditure incurred then? नहीं। तो ये डेफिनेशन थोड़ा सा अधूरा है, फिर आपको लग रहा है कि आपको ये डेफिनेशन क्या बोल रहा है? Cost is the expenditure incurred. तो ये डेफिनेशन अधूरा है ऐसा लग रहा है क्या? क्योंकि अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी कॉस्ट है, बट ये डेफिनेशन कवर नहीं कर रहा है। तो कॉस्ट का डेफिनेशन हम थोड़ा और बेटर करेंगे। तो कॉस्ट का डेफिनेशन है, सुन रहे हो क्या मेरे भाई? कॉस्ट का डेफिनेशन है कॉस्ट इज द, सुन रहे हो क्या? Cost is the monetary value, cost is the Of all sacrifices made to achieve an objective. And achieve an objective मतलब to produce goods or services. Objective क्या है? To produce the goods और to render the services. तो अब बताओ बच्चों, मेरे पास, मेरे अकाउंट में 5 लाख रुपए थे, लाइट बिल आया 4 लाख रुपए, मैंने सैक्रिफाइस किया कि नहीं 4 लाख रुपए? यस और नो? अच्छा, मुझे 4 लाख नहीं देना था तो क्या करूं, क्या करता मैं? लाइट बंद करके बैठना पड़ता, पॉसिबल था क्या? नहीं, तो 4 लाख मुझे देना ही पड़ेगा। It's a cost, it's a cost because it's expenditure incurred, it is out of pocket cost, it is out of pocket cost. But tell me, opportunity cost out of pocket है क्या? क्यों नहीं है? मैं जेब से स्पेंड कर रहा हूं क्या वो? नहीं, मेरे पास में कुछ पैसा आ रहा था बट मेरे किसी डिसीजन की वजह से नहीं आया, वो भी कॉस्ट है, वो भी कॉस्ट है, करेक्ट। ये classroom is owned by Vinod Reddy. अगर मैं यहां पे मेरा एकेडमी रन नहीं करता तो ये क्लासरूम रेंट पे दे सकता था क्या? मुझे रेंट आता था 5 लाख रुपए महीने का, तो 5 लाख रुपए पर मंथ क्या है? अपॉर्चुनिटी। तो अगर मैं एकेडमी रन कर, कर, करके अगर 60 लाख से कम पैसा कमा रहा हूं तो आप मुझे सजेशन दोगे कि नहीं? सर इससे अच्छा रेंट पे दे दो, खत्म करो, आराम करो। वैसे भी एकेडमी चला के अगर आप 30-40 लाख कमा रहे हो तो यस और नो, 5 लाख रुपए पे रेंट पे दो, खत्म करो कहानी, आराम करो घर पे, और कुछ तो करो, वहां पे कुछ और 4 पैसे कमाओगे। यस और नो, आप सजेशन दोगे कि नहीं मुझे? तो कहना है your suggestion was on the basis of opportunity cost. तो कॉस्ट का एक डेफिनेशन बताओ, आज का लेक्चर खत्म। दूसरा डेफिनेशन, प्रॉपर डेफिनेशन बताओ क्या है। हाँ बोलो, कॉस्ट इज द, हम्म, बोलो बस आज का last minute, cost is the, बोलो, monetary value of all, of all, बोलो, sacrifices made. Cost is the monetary value of all, बोलो, sacrifices made to achieve an objective, to achieve an objective. Achieve an objective का मतलब ही है, बोलो, टू प्रोड्यूस गुड्स, बोलो, एंड ऑब्लिक और, एंड ऑब्लिक और रेंडर सर्विसेज। अगर आपने नई डेफिनेशन लिख के लिया अभी तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं बच्चों, हम क्लास में सब कुछ कंप्लीट करेंगे ही बाद में। वैसे आज आपके पास नोट्स नहीं है तो भी कोई इशू नहीं है, मैंने आज कुछ ऐसा ग्रेट नहीं पढ़ा है आपको, ये भी जानते हो। मैंने सिर्फ इंट्रोडक्शन देके आपको थोड़ा सिलेबस लिख के दिया, एक, उसके बाद एक डेफिनेशन लिख के दिया। मैं पेपर का फॉर्मेट, हाँ, फिर बाद में एमसीक्यू कैसे पूछेंगे, ये सब कुछ अपने बैच के ड्यूरिंग अपन डिस्कस करेंगे बच्चों। सो अगर आपका डेमो वगैरह सब कंप्लीट हो रहेगा तो आप नोट्स के साथ में अगर यहाँ पे आओगे तो बेटर रहेगा बच्चों। So thank you so much my friend, see you tomorrow, bye bye.
Sir we smart में जाके लेना है या फिर आपके ऑफिस में?
ऑफिस का एडमिशन का लिए
एडमिशन भी स्मार्ट से उधर जाके।
उधर आपने जहां पे एडमिशन लिया है वहां पे आपको नोट्स मिलेंगे। आपने वी स्मार्ट में एडमिशन लिया है, वी स्मार्ट से नोट्स मिलेंगे। आपने एक्सपर्ट में एडमिशन लिया, आपको एक्सपर्ट से नोट्स मिलेंगे, ठीक है।